वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, अभी जो सीरीज चल रही है वो Lost in Space की सीरीज है, जहां पे रॉबिन्सन्स फैमिली के साथ में कई ऐसे लोग हैं जिनके ट्वेंटी फोर्थ कॉलोनी अल्फा सेंटोरी नाम के प्लेनेट जाने से पहले ही स्पेस में फंस चुकी थी। इनके सामने कई सारे स्ट्रगल आते जा रहे हैं, जहां बीच में इन्हें एक रोबोट भी मिला और इन सबसे मिलती जुलती सीरीज के अब तक दो सीजन कंप्लीट हो चुके हैं, जो कि ऑलरेडी मैं अपने चैनल पे एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। गाइस, अगर आप कंटिन्यूटी चाहते हैं सीजन की तो आप एक बार पहले वो दोनों सीजन जरूर देखिएगा। सीजन टू के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सारे पेरेंट्स ने मिलकर यही सोचा था कि बच्चों को अल्फा सेंटोरी भेज दिया जाए, जिसके बाद सत्तानवे के काउंट से जुपिटर में सारे बच्चों को अल्फा सेंटोरी के लिए भेज दिया जाता है। लेकिन जिस जगह पे बच्चे टेलीपोर्ट होते हैं उनके सामने एक डिस्ट्रॉय प्लेनेट इन्हें दिखाई देता है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में सीजन थर्ड के एपिसोड फर्स्ट की शुरुआत होती है। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम फॉर्चुना को देखते हैं, जो कि बीस साल पहले ही गायब हो गया था और उसके अंदर ग्रैंड कैली थे, जो कि जूडी के बायोलॉजिकल फादर है। जूडी फॉर्चुना को देखने के लिए सीधा फॉर्चुना के अंदर पहुंच जाती है। शिप के अंदर की हालत काफी ज्यादा खराब थी। शिप के अंदर इस समय कुछ भी ऑन नहीं था, इमरजेंसी एग्जिट ओपन थे और शायद इसी कंडीशन के अंदर कायरो एग्जिट से सभी लोग बाहर चले गए। जूडी शिप को टर्न ऑन करती है और उसके बाद में रडार से सिग्नल भेजने की कोशिश करती है कि फॉर्चुना लैंडर कहाँ पे गया है, लेकिन उसी टाइम पे जूडी के पीछे कोई था। ये लेडी फॉर्चुना की एक क्रू मेंबर थी जो कि यहीं पे मारी गई। जूडी इस डेड बॉडी को देख के बुरी तरीके से डर चुकी थी और ये बात पैनी को जुपिटर के अंदर से पता चल रही थी। जूडी को बस ये पता करना था कि उसके फादर और बाकी के क्रू मेंबर सब कहाँ गए हैं। जुपिटर के अंदर सभी को पता चलता है कि जुपिटर का थ्रस्टर ऑफ हो गया है, इसी कारण फ्यूल लीक हो रहा है। कुछ ऐसे एस्टेरॉयड भी हैं जो कि टूट रहे हैं और सीधा जुपिटर की तरफ आगे बढ़ते ही जा रहे हैं। अगले पांच मिनट के अंदर वो जुपिटर से टकरा सकते हैं। इसी के कारण जूडी को फॉर्चुना से निकल के जुपिटर में आना है। ऑटो पायलट ऑन होने के कारण सेफ्टी लैंडिंग होने वाली थी। जूडी के जुपिटर में आने से पहले जुपिटर अपना ऑटो पायलट स्टार्ट करके सेफ्टी लैंडिंग करने वाला था। जूडी के आने से पहले ही टेथर भी हट चुका था। जूडी के पास कोई ऑप्शन नहीं था जंप करने का, इसी कारण वो जुपिटर को पकड़ने के लिए सीधा जंप करती है और तभी एक बहुत बड़ा मिरेकल होता है, क्योंकि जूडी तो जुपिटर को पकड़ नहीं पाई थी, लेकिन एक हाथ आके जूडी को पकड़ लेता है और सीधा जुपिटर के अंदर ले आता है। ये गाइस और कोई नहीं बल्कि डॉक्टर स्मिथ है, जिसके बारे में हमें पता चला था कि लास्ट सीजन में उसने खुद को सेक्रीफाइस किया है। स्मिथ का ऐसा कोई नेचर नहीं था, उसने बड़ी चालाकी से खुद को जुपिटर के अंदर डाल लिया था और सभी के सामने बताया कि वो मर गई है। इसी के साथ यहाँ पे एक बहुत खास चीज हम लोग देखते हैं, फॉर्चुना के अंदर एक रोबोट भी एंटर करता है, लेकिन ये रिकॉर्डिंग पुरानी रिकॉर्डिंग्स दिखाई गई है, यानी कि पहले के टाइम में रोबोट फॉर्चुना पे भी आके गए थे। इसी के साथ कहानी एक साल आगे शिफ्ट हो जाती है। विल अब अपनी उम्र से ज्यादा बड़ा दिखाई देने लगा था। जूडी जिसे कैप्टन बना के भेजा गया था और पैनी जो कि अभी खुद ही के ख्यालों में रहने लगी थी। जूडी यहाँ पे रिकॉर्ड करना शुरू करती है कि कैसे एक साल इनका इस प्लेनेट पे निकला, जो कि सर्वाइवल के लिए ठीक है। हालांकि यहाँ पे मेटियोर है जो कि हर समय टूटते रहते हैं और इन लोगों ने इमरजेंसी के लिए भी काफी सारे इंतजाम कर रखे हैं। खाने पीने की भी चीजें यहाँ पे उगाई जा रही है। डॉक्टर स्मिथ सभी को फ्रेंच सिखा रही है। सारे बच्चे मिलके यहाँ से बस निकलने के बारे में सोचते हैं। इस सीजन के अंदर बच्चों को मैग्नीशियम ढूंढने के बारे में कहा गया कि मैग्नीशियम के कारण ही ये लोग अपना आगे का काम पूरा कर सकते हैं। इसी कारण शिप के सारे बच्चों को अलग अलग शिफ्ट्स करने पड़ते हैं मैग्नीशियम ढूंढने के लिए। विल का पूरा टाइम इसी एक्सपेरिमेंट को करने में चला जाता है कि वो बस कैसे भी करके हंड्रेड परसेंट का लेवल टच कर सके और फ्यूल को इस तरीके से भर सके कि वो लोग यहाँ से अल्फा सेंटोरी तक पहुंच जाए। इन सिबलिंग्स के बीच में भी कुछ अच्छा रिलेशन नहीं चल रहा था। पैनी अपनी बहन से कम बात किया करती थी। रोबोट इन लोगों की काफी समय से मदद कर रहा है। सीन शिफ्ट होता है जूडी पे, जहां हम देखते हैं कि जूडी एक रॉकेट टेस्ट कर रही है। असल के अंदर वो रडार से सिग्नल को टेस्ट करने की कोशिश कर रही है कि जहाँ पे फॉर्चुना का लैंडर उतरा था वहाँ से कोई सिग्नल उसे मिल जाए, यानी कि उसके फादर जिंदा है या नहीं है। लेकिन हर बार जूडी का ये टेस्ट फेल हो जाता है। इसी के साथ सीन सीधा उस अननोन प्लेनेट पर शिफ्ट होता है जिस समय बच्चों के अल्फा सेंटोरी टेलीपोर्ट होने के साथ में ही बाकी सारे जुपिटर किसी अननोन प्लेनेट पे चले गए थे, यानी कि इन सारे बच्चों के पेरेंट्स ये अभी भी रोबोट से बच ही रहे थे। रेजुलेट के टूटे हुए टुकड़ों को इकट्ठा कर रहे थे और बस अपनी जान बचा रहे थे रोबोट से। हर समय यहाँ पे रोबोट्स घूमते रहते हैं। जॉन अपने दोस्त को नीचे झुकने के बारे में कहता है, लेकिन टॉर्च की लाइट रोबोट देख लेता है और तभी वहाँ पे आके उस आदमी को मार डालता है। पैनी अब विजय के साथ नहीं रहती है, बल्कि उसे एक नया लड़का पसंद आया है जिसका नाम लियम है। विल का काम हर समय मैग्नीशियम का फिल्टरेशन का ही था और साथ ही साथ में क्वांटिटी मेंटेन करने का भी था। उसी समय पे विजय को पता चलता है कि कैसे एक मीटियोर ऊपर से टूटने के बाद जल्द ही यहाँ पे गिरने वाला है। इसी कारण सभी लोग बंकर में जाते हैं। मीटियोर नीचे गिरने से पहले ऊपर टूटता है और ऊपर ही ब्लास्ट हो जाता है, उसका कोई भी टुकड़े नीचे नहीं आते हैं। इमरजेंसी सिचुएशन को रोक दिया जाता है। इसी टाइम पे पैनी लियम के साथ आती है, लेकिन ये बात जूडी को पसंद नहीं आती कि इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर पैनी इस चीज को बहुत नॉर्मल ले रही है। पैनी का कहना था कि रोज यहाँ पे कोई ना कोई एस्ट्रॉइड टूटता है तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो नीचे भी आ जाएगा। जूडी कहती है कि हर बार ये सिचुएशन तुम्हारे सामने नहीं आएगी, तुम पहले से इतनी बदल क्यों गई हो। विजय को भी अच्छा नहीं लगता कि अब पैनी किसी और लड़के के साथ है। इसी के साथ में विजय अपने साथ में जूडी को बुलाता है और दिखाता है स्क्रीन पे कि कैसे यहाँ पे रोज मीटियोर टूट रहे हैं। लेकिन सबसे स्ट्रेंज थिंग ये है कि मीटियोर टूटने के बाद में नीचे आने की बजाय एटमॉस्फेयर में ही गोल घूम रहे हैं। स्पेस में पहुंचने से पहले ही जुपिटर इन मीटियोर से टकरा जाएगा और शायद वो ऑर्बिट को नहीं पार कर पाएगा। तब तक यहाँ विल भी पहुंच चुका था और वो भी सारी चीज समझने लगता है। अब जूडी के पास प्लान था। जूडी यहाँ पे विजय से पूछती है कि जितने भी एस्ट्रॉइड टूट रहे हैं, अगर इनका नंबर ऑफ काउंट बढ़ जाएगा तो जुपिटर निकालने में हमारे पास कितने दिन है। जूडी को आंसर मिलता है चार या पांच दिन मैक्सिमम। अब जूडी को यहाँ पे 72% मैग्नीशियम को 100% मैग्नीशियम में बदलना था। इसी कारण जूडी कहती है कि हमारे सामने एक बहुत बड़ा माउंटेन है जिसके ऊपर हमें मैग्नीशियम मिल सकता है, लेकिन आज तक वो इतनी ज्यादा ऊंची ट्रैकिंग है कि अब तक किसी ने उस पर चढ़ने की कोशिश भी नहीं की है। सिर्फ यही एक चांस है इन लोगों के यहाँ से बाहर निकलने का। रोबोट को डेंजर फील होता है और वो विल को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन विल कहता है इस बार तुम मेरी मदद नहीं कर सकते हो, यहाँ पे मैं अकेला चला जाऊंगा, तुम्हें पीछे से इन सब लोगों का ध्यान रखना है। सीन यहाँ पे जुपिटर पे शिफ्ट होता है। गाइज ये सारे लोग मिलकर रेजुलेट तो नहीं बना पाए, लेकिन जैसे रेजुलेट ने बाकी सारे जुपिटर्स को जोड़ रखा था वैसे ही इन्होंने एक और सिस्टम बनाया जिससे एक साथ काफी सारे जुपिटर जुड़े हुए थे। यहाँ पे हम हर किसी की अलग अलग कंडीशन देखते हैं। जॉन यहाँ पे काफी सारे मैकेनिज्म वाले कामों में लग गया था, जहाँ पे विक्टर अभी भी इन सब लोगों का लीडर ही था और वो एक्सपेक्ट कर रहा था कि शायद मॉरिन भी मीटिंग में आएगी। इन लोगों का भी एक साल निकल चुका है अपने बच्चों के बिना और अभी अपने बच्चों से मिलना चाहते हैं अल्फा सेंटोरी जाके। इसी कारण इन लोगों को भी काफी सारा काम करना था। इसी के साथ हम मॉरिन को देखते हैं। गाइस यहाँ पे मॉरिन अब बाकियों के जैसे लोगों की प्लानिंग को एग्जीक्यूट नहीं करा रही थी, ना ही कोई अपने इंजीनियर वाले आइडिया दे रही थी, बल्कि वो तो एक टेक्नीशियन में बदल गई थी। पार्ट्स की वेल्डिंग करना ये सब मॉरिन ने काम ले लिया था और सारे मैकेनिक्स का लीडर डॉन वेस्ट को बना दिया गया था। आखिर अब ये मॉरिन ने ऐसा क्यों किया, इसका रीजन है कि जब से मॉरिन के बच्चे यहाँ से चले गए तब से मॉरिन ने खुद को बिजी रखने के लिए ये टेक्नीशियन वाला काम ले लिया। मैग्नीशियम को ढूंढने के लिए जूडी, विल, पैनी तो साथ में थे ही, इसी के साथ में विजय और लियम भी थे, जिसके लिए इन्हें कई सारे किलोमीटर तक की ट्रैकिंग करनी पड़ेगी। जूडी के पास ऐसे कई सारे सिस्टम्स थे जिससे कि वो ट्रैकिंग के अंदर सबको हेल्प कर रही थी और लीड भी कर रही थी। रोबोट दूर से खड़ा होकर इन सबको देख रहा था और यहाँ पे जैसा कि स्मिथ का काम है सभी को प्रवोक करना, तब यहाँ पे स्मिथ आके रोबोट को भी प्रवोक करती है और पूछती है कि आखिर जुपिटर का काम कहाँ तक पहुँचा। हर कोई बच्चा मेहनत कर रहा है मैग्नीशियम को कलेक्ट करने में, लेकिन अभी तक भी ऐसी क्या चीज है जो कि विल छुपा रहा है। मुझे जरूर पता है कि ऐसी कोई ना कोई चीज है जो कि विल ने अभी तक नहीं बताई है, क्या तुम मुझे वो बता सकते हो? लेकिन रोबोट स्मिथ की कोई बात नहीं सुनता। सीन यहाँ पे मॉरिन और जॉन पे शिफ्ट होता है। जॉन मॉरिन से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन मॉरिन इस समय पे इतनी ज्यादा डिस्टर्ब थी कि वो जॉन के पास बैठ के उससे बात तक भी नहीं करती, बल्कि सिर्फ और सिर्फ पूरा ध्यान शिफ्ट पे दिया करती थी। ये बच्चे जब ट्रैक कर ही रहे थे तो उसी टाइम पे विजय का पैर फिसल जाता है और वो सीधा जाके नीचे गिरता है। फ्रैक्चर होने के कारण विजय और लियम दोनों को वापस कैंप में भेज दिया जाता है। जूडी अब अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच चुकी थी जहाँ पे उसे मैग्नीशियम मिल सकता था। इसी के साथ उसके हाथ में हर टाइम रडार रहता है ताकि वो सिग्नल्स को कैच कर सके। रात होने पे पैनी जब बैग चेक करती है और उसे बैग के अंदर जब रडार मिलता है तो वो जूडी पे भड़क जाती है कि पहले तुमने हमें हमारे पेरेंट्स से दूर किया और अब इस प्लेनेट पे आके तुम अपनी नई फैमिली ढूंढ रही हो, और अगर ग्रैंड कैली का सिग्नल आ गया तो क्या तुम हमको छोड़ के चली जाओगी। इन्हीं की बातों के बीच में विल को पता चलने लगता है कि इनके टेंट के ऊपर कुछ आवाज आने लगती है। एकदम से कई सारे बीटल कैंप को कवर कर लेते हैं। ये तीनों जब बाहर आते हैं तो इन्हें पता चलता है कि कुछ ऐसे बीटल हैं जो कि पत्थरों को खा रहे हैं। इसी कारण ये जिस ब्रिज के ऊपर थे वो पूरा का पूरा टूटने वाला था। इन लोगों को इमरजेंसी लैंडिंग करनी थी। अगर इन लोगों ने जंप नहीं किया तो ये वैसे भी गिर के मर जाएंगे। पैनी को उसी टाइम आइडिया आता है कि उसने जब एक चीज नीचे फेंकी थी तो वो सीधा उड़ के ऊपर गई थी। तीनों एकदम से काफी करेजली वहां से जंप कर जाते हैं और रिवर्स विंड के कारण सीधा उस जगह पे पहुंचते हैं जहां पे इन लोगों को मैग्नीशियम मिला था। जाने से पहले पैनी को पता था कि उनका ध्यान रखने वाली और कोई नहीं बल्कि जूडी है। इसी कारण उसने जूडी के रडार को अपने पास रख लिया था। पैनी अब खुद कहती है कि हम लोग यहाँ से नीचे चले जाएंगे, तुम अपना काम पूरा करके आओ। विल और पैनी यहाँ पे कैंप में पहुंच चुके थे। जब ये दोनों यहाँ पे नहीं थे तब स्मिथ ने कमरे के अंदर आके विल के सारे पेपर्स को चेक कर लिया था, जिसके अंदर हर एक एंट्री लिखी हुई थी कि मैग्नीशियम कितनी बार आ रहा है और यहाँ से कितनी बार गायब है और अभी तक जितना मैग्नीशियम कलेक्ट हुआ है उससे फ्यूल बन सकता था। ये बात वो विल को बताती है कि आखिर यहाँ पे चोर कौन है? अगर इतनी क्वांटिटी के अंदर तुम्हारे पास पहले से ही सप्लाईज थे तो कब का काम पूरा हो जाता? आखिर तुम झूठ बोल रहे हो या यहाँ पे कोई और चोर है? विल ये सारी बात खुद के ऊपर ले लेता है, लेकिन असल के अंदर ये चोरी विल ने नहीं बल्कि रोबोट ने की थी। तब यहाँ पे विल बात को कवर भी करता है और कहता है कि रोबोट्स इंजन के अलावा मुझे ढूंढ रहे हैं, अगर मैं इस प्लेनेट को छोड़ के चला जाता हूँ तो ये रोबोट जरूर मुझे ढूंढ लेंगे और मार देंगे। स्मिथ ये बात मान जाती है। रात होने पे विल रोबोट के पास जाता है और कहता है कि मुझे पता है कि असली चोर कौन है, तुमने आखिर ऐसा क्यों किया? तब हमें दिखाया जाता है कि रोबोट बस विल की मदद करना चाहता था। रोबोट को भी इवन पता था कि अगर वो इस प्लेनेट को छोड़ के चला गया तो सारे रोबोट्स मिलके विल को मार डालेंगे। इसी कारण वो कभी भी मैग्नीशियम को पूरा ही नहीं होने देना चाहता था और मैग्नीशियम को बीच बीच में फेंक भी देता था। विक्टर ने एक मीटिंग पहले बताया था कि कैसे इन लोगों को जुपिटर के कुछ हिस्सों को खाली करना है, जिसके अंदर जुपिटर टू के किड्स रूम को भी खाली करना था और ये रूम विल का था। ये काम अकेला जॉन नहीं कर पा रहा था, इसी कारण वो मॉरिन को भी बुलाता है। यहाँ पे मॉरिन बहुत ज्यादा इमोशनल हो गई, वो अपने बच्चों से कई टाइम से दूर थी, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था अपने बच्चों के पास जाने का, वो उन्हें बहुत याद करती है। जूडी आखिरकार क्लाइंब करते हुए माउंटेन के ऊपर तक पहुंच जाती है, जहाँ पे उसने सिग्नल्स को कैच कर लिया था। मॉरिन भी अपने बच्चों से मिलने के लिए वापस से नए आइडियाज के साथ में टीम को ज्वाइन करने के लिए तैयार हो चुकी थी। रोबोट भी यहाँ पे घूमते घूमते एक ऐसी जगह पे आया जहाँ पे उसे पहले तो मीटियोर दिखता है, लेकिन इसी के साथ में रोबोट को एक बहुत बड़ी एलियन सिटी दिखाई देती है। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। Lost in Space के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे मॉरिन अब ये बात मानने के लिए तैयार हो गई थी कि उसे अपने बच्चों को ढूंढना है और वो ऐसे ही होप खत्म नहीं कर सकती है। दूसरी तरफ जूडी को फॉर्चुना से सिग्नल मिल रहे थे और इसी के साथ तीसरी तरफ रोबोट के सामने एक बहुत बड़ा एम्पायर उसे दिखाई देता है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेकंड की शुरुआत होती है, जहाँ पे हम जूडी को देखते हैं जिसने अभी तक भी रुकना शुरू नहीं किया था। सारे साइंटिस्ट ने मान लिया था कि फॉर्चुना के अंदर अब कोई भी जिंदा नहीं रहा होगा और वो मिशन अनसक्सेसफुल रहा होगा, लेकिन जूडी ने फॉर्चुना को ढूंढ के निकाल लिया था। अंदर जाने के बाद उसे दो हाइपर स्लीप के कैप्सूल दिखाई देते हैं, जहाँ पे उसके फादर यानी कि ग्रैंड कैली भी थे। अब समय आ गया था जब ग्रैंड कैली को 20 साल की बड़ी नींद से उठाया जाए, लेकिन इस हाइपर स्लीप से उठाने की प्रोसेस के अंदर जूडी से थोड़ी गलती हो जाती है और एकदम से ऑक्सीजन लेवल गिरने लगता है। जूडी एक डॉक्टर थी और मेडिकल की प्रैक्टिस कर रही थी, इसी कारण अपने आसपास जो भी उसे इंस्ट्रूमेंट मिलता है उसी से वो ग्रैंड कैली के नर्व्स के अंदर एक बार शॉक लगाती है, जिससे कि ग्रैंड कैली को ऑक्सीजन आना स्टार्ट हो जाती है। जूडी अपना इंट्रोडक्शन देती है कि वो एक एस्ट्रोनॉट है। जॉन जो कि इस पूरी सीरीज का बहुत ही शानदार कैरेक्टर है और एक बार फिर से वो रॉबिन्सन फैमिली की हेल्प करने के लिए बिना जाने ही मिशन पे उतर गया था। यहाँ पे हमें मॉरिन और इसी के साथ में डॉन वेस्ट दिखाया जाता है, जो कि जॉन के साथ में अननोन प्लेनेट पे जाने वाले थे। अगर इन लोगों को अल्फा सेंटोरी जाना था तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट था कि इनके पास में एक रोबोट हो और इसी के साथ में एक एलियन इंटेलिजेंस का इंजन हो। अब अगर इन्हें इंजन मिले या ना मिले, लेकिन इन्हें रोबोट की जरूरत थी। अगर गाइज आप लोगों ने सेकंड सीजन देखा होगा तो आप लोगों को जरूर याद होगा कि कैसे मॉरिन के सामने ही एक रोबोट को मार के रेत के अंदर फेंक दिया गया था। मॉरिन इसी रोबोट को ढूंढने के लिए निकली थी।
विल काफी हैरान परेशान दिखाई दे रहा था। तभी डॉक्टर स्मिथ आती है और पूछने की कोशिश करती है कि क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकती हूँ, लेकिन विल स्मिथ को कुछ बताना नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी कहता है कि अगर आपने रोबोट को कहीं भी देखा हो तो मुझे जरूर बताइएगा। डॉक्टर स्मिथ को हमेशा कोई ना कोई मौका चाहिए रहता था, इसी कारण वो विल को इन्फ्लुएंस कर देती है कि जरूरी तो नहीं है कि वो हमेशा तुम्हारे पास रहे, इतना बड़ा प्लेनेट है, वो जरूर कहीं चला गया होगा। लेकिन विल को बिलीव था कि वो ज्यादा दूर नहीं गया होगा और लौट के जरूर आएगा। पैनी और लियम भी रोबोट को ढूंढ ही रहे थे, इसी कारण ये काफी दूर जंगलों के अंदर पहुंच गए थे, जहाँ पे लियम चाहता था पैनी के साथ में कुछ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना। जहाँ पे पैनी कहती है कि अगर हम लोग अल्फा सेंटोरी चले भी गए तो ये माहौल वैसा ही रहेगा, क्योंकि एक साल हो चुका है, अब तक भी हम हमारे पेरेंट्स से नहीं मिले हैं, तो अगर कोई भी वहाँ पे नहीं हुआ तो हमारी लाइफ चेंज नहीं होगी। लियम को ऐसा लगता था कि अल्फा सेंटोरी जाने के बाद में सब एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। ये दोनों एक दूसरे से बात कर ही रहे थे कि तभी एक पैनी एक माउंटेन के पास खड़ी थी और वहाँ उसके बाल ऊंचे होने लग जाते हैं। लियम जब यही बात पैनी को दिखाता है तो पैनी डर के मारे वहाँ से बहुत जोर से भागती है। सीन यहाँ कैली पे शिफ्ट होता है, जिसे लगा था कि उसे ढूंढने के लिए अर्थ पे से लोगों ने कुछ एस्ट्रोनॉट को मिशन पे भेजा होगा, लेकिन कैली की ये गलतफहमी जल्द ही दूर हो जाती है जब जूडी बताती है कि यहाँ पे जूडी एक कैप्टन है जो कि 97 बच्चों को लेके एक रेस्क्यू मिशन पे निकली हुई है। असल के अंदर इन लोगों को अल्फा सेंटोरी जाना था, लेकिन इनका जुपिटर कहीं पे भटक गया है। कैली को लगता है कि अब तक दुनिया ने काफी ज्यादा तरक्की कर ली होगी, क्योंकि उसके 20 साल इसी स्लीपर सेल के अंदर बीत गए हैं, तो आखिर ये इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी अर्थ को कहाँ से मिली। तब जूडी बताती है कि इस टेक्नोलॉजी के बारे में आप जानकर थोड़ा स्ट्रेंज फील करेंगे, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी अर्थ के लोगों ने किसी रोबोट की मदद से ली थी, यहाँ पे किसी रोबोट के इंजन से आया गया है। हालांकि ये बात कैली के कुछ समझ में नहीं आती है, लेकिन फिर भी उसे कई सारी नई नई बातों के बारे में पता चल रहा था। पैनी अपने साथ में विल को उसी माउंटेन की तरफ लेकर आती है और बताती है कि ये चीज हमारे साथ तब हुई थी जब एक बार हमारे सामने एलियन इंटेलिजेंस का इंजन था। इसी समय डॉक्टर स्मिथ पीछा करते करते इन्हीं के पास पहुंच गई थी और ये बात इसे भी पता थी क्योंकि फर्स्ट सीजन के अंदर डॉक्टर स्मिथ और मॉरिन भी उसी इंजन के पीछे खड़े थे। इन्हें इस बात का डर भी लगता है कि जिस समय रोबोट गायब हुआ है, इत्तेफाक से ये टनल भी इन्हें आज ही मिली है। हो सकता है कि रोबोट इसी के अंदर हो, लेकिन वो इसके अंदर है या नहीं है ये तो बात इसके अंदर जाने के बाद ही पता चलेगी। पैनी बुरी तरीके से डरी हुई थी कि आखिर जाना भी चाहिए या नहीं जाना चाहिए। यहाँ रॉबिन्सन फैमिली डॉन के साथ में उसी अननोन प्लेनेट पे पहुंच चुकी थी। डॉन को लग रहा था कि अगर वो यहाँ पे मर गया तो मरने के बाद उसका नाम गोल्डन वर्ड्स में लिखाना चाहिए। डॉन का कहना था कि मॉरिन तुम्हें बाहर जाना चाहिए क्योंकि तुम्हें पता है कि वो रोबोट कहाँ पर है। लेकिन तब जॉन कहता है कि अगर मॉरिन भी बाहर आ गई तो बाहर का हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा और मॉरिन ही आगे का रास्ता जानती है। इसी के कारण अब डॉन वेस्ट और जॉन दोनों को ही उस रोबोट के टूटे हुए हिस्सों को लेने के लिए जाना पड़ता है। मॉरिन यहाँ पे आगे से आगे इंस्ट्रक्शन देती जाती है, जहाँ पे रेत का स्ट्रोम इतना ज्यादा था कि कई बार कनेक्टिविटी टूट भी रही थी, लेकिन एक टाइम बाद में कनेक्टिविटी मिल गई और मॉरिन बताती है कि तुम लोग ठीक उसी जगह पे हो जहाँ पे रोबोट को होना चाहिए था। लेकिन डॉन वेस्ट और जॉन जब दोनों ही मिलकर ढूंढते हैं तो इन्हें कोई भी रोबोट नहीं मिलता है। विल और पैनी इस टनल के अंदर अंदर जाते रहते हैं।
बाहर स्मिथ खड़ी थी कि अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वो इन्हें ढूंढने के लिए अंदर पहुंच जाएगी। ये जगह काफी मिस्टीरियस थी, ऐसा लग रहा था कि इस जगह को किसी ने बनाया होगा। पैनी का कहना था कि विल हमें इस जगह से निकल जाना चाहिए क्योंकि इस समय पे यहाँ जूडी भी नहीं है, ऊपर से मॉम डैड भी नहीं है। इन सारे बच्चों को संभालने का काम इन दोनों के कंधों पे था और अगर इन दोनों को भी कुछ हो गया तो बाहर काम कौन संभालेगा। लेकिन विल को तो अंदर जाके देखना ही था और इसी बीच के अंदर पैनी के हाथ से कोई चीज टच हो जाती है और यहाँ टनल के दरवाजे अपने आप ही बंद हो जाते हैं। ना अंदर आने का कोई रास्ता था ना बाहर जाने का कोई रास्ता था। पैनी तो बुरी तरीके से डर गई थी। हम कैली को देखते हैं जो कि जूडी के पूरे क्रू मेंबर से मिलने के लिए तैयार था, लेकिन जाने से पहले वो अपने स्लीपर सेल्स को भी लेके जाना चाहता था। अभी भी उसका एक दोस्त इसी स्लीपर सेल के अंदर था, साथ ही में एक और स्लीपर सेल कि अगर बाय चांस जुपिटर के अंदर प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं हुई तो इस स्लीपर सेल के अंदर एक अडल्ट मेंबर को डाला जा सकता था। कैली यहाँ पे अपनी मॉम के बारे में बताता है कि कैसे जब अर्थ छोड़ने के बाद में अगर वो किसी को सबसे ज्यादा मिस कर रहा है तो एक तो आइसक्रीम थी और दूसरी उसकी मॉम थी। कैली को ये नहीं पता था कि जूडी उसकी बेटी है। ये दोनों ही पुराने से चैरियट के अंदर बैठ के जूडी के कैंप तक पहुंचने के लिए निकलते हैं। दूसरी तरफ रॉबिन्सन और डॉन वेस्ट को जब कुछ भी नहीं मिलता तो इन्हें इस बात की ज्यादा टेंशन होने लगती है कि आखिर रोबोट यहाँ से कहाँ गया होगा। अगर बाकी के रोबोट उसे यहाँ से ले गए होंगे तो क्या वो लोग बच्चों तक तो नहीं पहुंच गए होंगे। पैनी और विल को जमीन पे कुछ निशान दिखाई देते हैं, लेकिन विल जब यहाँ पे अपनी स्टडी करता है तो उसे पता चलता है कि ये निशान है तो रोबोट के जैसे, लेकिन ये मेटालिक नहीं है। हो सकता है कि नए हैं और हो सकता है कि पुराने भी हो। जैसे कि ऑर्गेनिक जॉइंट्स होते हैं वैसे ही जमीन के ऊपर भी ऑर्गेनिक जॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं। काफी देर हो गई थी जब स्मिथ को बच्चों की आवाज नहीं आई थी, इसी कारण स्मिथ बच्चों को ढूंढने के लिए आगे बढ़ती जाती है। पैनी के डर को शांत करने के लिए विल उसे गले से लगाता है कि जो भी होगा हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे, तुम टेंशन मत लो। और अगर रोबोट्स वापस भी आ गए होंगे तो जरूर उन्हें किसी चीज की जरूरत होगी। अब ये जरूरत क्या है गाइस, वो हम सभी लोगों को अच्छे से पता है कि उन सभी लोगों को विल रॉबिन्सन चाहिए। तभी एकदम से दरवाजे पे आवाज आने लगती है। ये डॉक्टर स्मिथ थी जिसने आकर इन दोनों का दरवाजा खोला था और उसी समय दूसरी तरफ से भी दरवाजा खुलता है जहाँ पे विल का रोबोट खड़ा था। कैली यहाँ पे एक अननोन प्लेनेट के ऊपर अपने चैरिट को काफी स्पीड से दौड़ा रहा था और इन्हें कुछ ही सेकंड्स में पता चलता है कि एक बहुत बड़ा सा स्ट्रोम है जो कि इनकी तरफ आगे बढ़ता जा रहा है। उसी समय पॉड टूट जाता है एक हाइपर स्लीप से, इसी कारण पीछे जूडी जाती है, उस पॉड को कनेक्ट करने की कोशिश करती है। कैली उसे बुलाने की कोशिश करता है कि तुम वापस आ जाओ, लेकिन जूडी को पता था कि अगर उसने पॉड कनेक्ट नहीं किया तो वो हाइपर कैप्सूल कहीं पे भी गिर सकता है। उस स्ट्रोम के आने के बावजूद भी जूडी नहीं रुकी और उस स्ट्रोम का सामना करते हुए उस पॉड को कनेक्ट करके वापस ही अपनी जगह पे बैठ जाती है। मॉरिन और जॉन दोनों को ही टेंशन होने लगती है कि अब इनके पास एक आखिरी रास्ता था रोबोट को पकड़ने का, लेकिन वो रास्ता भी कहीं खो गया है क्योंकि इन्हें रोबोट मिल ही नहीं रहा है। तो फिर आखिर ये सारे लोग अल्फा सेंटोरी कैसे पहुंचेंगे? तभी एकदम से इन्हें आवाजें आने लगती है जैसे कि इनके जुपिटर के अंदर कोई और भी है। डॉन वेस्ट को ये भी दिखाई देता है कि इस जुपिटर के अंदर किसी ने स्क्रैचेस लगाए हुए हैं।
जॉन ऊपर की तरफ जाता है और उसे पता चलता है कि कोई दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रहा है और वो दरवाजे पे जिसकी शक्ल दिखाई देती है वो एक रोबोट ही था। दूसरी तरफ सीन विल के ऊपर शिफ्ट होता है जहाँ रोबोट विल को अपने साथ कहीं लेके जाना चाहता था। जब विल, पैनी और डॉक्टर स्मिथ रोबोट के साथ में उस जगह पे जाते हैं तो ये एक बहुत ही बड़ा एम्पायर था, एक ऐसा एम्पायर जहाँ पे रोबोट्स को बनाया गया था और ये जगह उसने बनाई है जिसने रोबोट्स को बनाया है। हालांकि जिसने रोबोट्स को बनाया है वो इस समय यहाँ पे नहीं है, यानी कि वो मारा गया है। विल का कहना था कि अगर वो चीज मारी गई है तो रोबोट्स भी अपने आप के सिस्टम को चेंज कर सकते हैं। हर किसी का एक इनबिल्ट सिस्टम होता है, जैसे कि विल के रोबोट ने अपने आप को चेंज किया है, वैसे ही बाकी रोबोट्स को भी बताना होगा कि जो उनके अंदर इंटरनल सिस्टम डाला गया था कि उन्हें बुरे काम करने हैं तो वो सिस्टम चेंज किया जा सकता है। लेकिन डॉक्टर स्मिथ का कहना था कि हर एक रोबोट ऐसा नहीं हो सकता है, तुम्हारा रोबोट चेंज हो गया है, इसका मतलब ये नहीं है कि हर रोबोट चेंज हो जाएगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जुपिटर के अंदर वो रोबोट आगे बढ़ता जा रहा था। यहाँ पे रॉबिन्सन फैमिली यानी कि मॉरिन, डॉन वेस्ट और जॉन ने मिलकर एक प्लान बनाया था। मॉरिन इस जीते जागते रोबोट को अपने आप से दूर नहीं होने देना चाहती थी क्योंकि इनके पास अब आगे होके रोबोट आया है तो ये इसी रोबोट को पकड़ के अपने साथ लेके जाने वाले थे। दूसरी तरफ विल रॉबिन्सन का रोबोट सबको अपने साथ लेके उस जगह पे पहुंचता है जहाँ से रोबोट इंजन ऑपरेट करते थे। एक तरफ डॉन वेस्ट और जॉन मिलके ये प्लानिंग करते हैं कि आगे आने वाले रोबोट को ये लोग कैसे कैप्चर करेंगे और मॉरिन उस रोबोट को अपनी तरफ बुला के लेकर आएगी। दूसरी तरफ विल वाला रोबोट एक सिस्टम दिखाने की कोशिश करता है। ये वही डेंजर सिस्टम था जिसके अंदर कई सारी गैलेक्सीज थी। विल को एकदम से वही अननोन प्लेनेट दिखाई देता है जिसके आसपास इनके पेरेंट्स भी हो सकते थे। इसी के साथ में वही अननोन प्लेनेट जहाँ पर जुपिटर है। रोबोट बार बार बोलता है कि family and danger, family and danger, तो विल को गुस्सा आने लगता है कि अगर मेरी फैमिली डेंजर के अंदर है तो तुम हमें ये चीजें दिखा ही क्यों रहे हो, हम जब कुछ कर नहीं सकते तो तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, क्या मेरे पेरेंट्स किसी डेंजर में है। दूसरी तरफ जुपिटर के अंदर इन तीनों ने मिलकर रोबोट को पकड़ लिया था और ये लोग मिलकर इस रोबोट को मारने ही वाले थे कि तभी आपस में इन सब की आवाजें कनेक्ट होने लगती है। विल जब जोर जोर से अपना मम्मी और डैडी का नाम ले रहा था तो आवाज कनेक्ट होके वही बात मॉरिन के पास पहुंच गई और इसी के साथ में मॉरिन अब जॉन को रोक देती है कि प्लीज इसे मत मारो, ये असल में सार नहीं बल्कि स्केयरक्रो है जो कि विल के रोबोट का फ्रेंड था। एक साल बाद के अंदर विल, पैनी, जॉन और मॉरिन एक साथ में बात कर रहे थे कि चारों ये लोग जिंदा है, अलग अलग जगह पे है, लेकिन एक दूसरे को बहुत याद करते हैं। ये खतरा रॉबिन्सन फैमिली के लिए नहीं था बल्कि ये खतरा स्केयरक्रो के लिए था क्योंकि रॉबिन्सन फैमिली स्केयरक्रो को मारने वाली थी और ये बात विल के रोबोट को पता चल गई थी। इसी कारण ये रोबोट्स आपस में कनेक्ट भी हो गए और एक दूसरे की बात भी बताने लगे। कुछ ही देर के अंदर इनकी कनेक्टिविटी टूट गई, लेकिन उससे पहले मॉरिन ने विल को ये बता दिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम्हें अपना इंजन बंद करना है, अगर तुम अभी अननोन प्लेनेट पे हो तो जल्द से जल्द अल्फा सेंटोरी पहुंच जाओ और वहां जाते ही इंजन ऑफ करना क्योंकि तुम्हारे पीछे कई एलियन पड़े हुए हैं और अगर उन्हें तुम्हारे इंजन के बारे में पता चला तो वो लोग अल्फा सेंटोरी भी पहुंच जाएंगे। कनेक्शन टूटने के बाद में अब जॉन और मॉरिन इतना तो खुश थे कि उन्हें अपने बच्चों की आवाज सुनाई दी। दूसरी तरफ विल भी खुश था क्योंकि विल के रोबोट ने उसका साथ दिया उसके फैमिली से बात कराने में। यहाँ पे एक बहुत बड़े स्ट्रोम के बाद में अब जूडी और कैली एक साथ में थे। अब तक तो जूडी ने कैली को नहीं बताया था, लेकिन बाय चांस अगर कोई और भी इन लोगों के साथ में बुरा हो जाता तो जूडी शायद कभी नहीं कह पाती। इसी कारण ये इस बार कैली को बता देती है कि कैसे बचपन के अंदर उसने जिस आदमी के ऊपर ऐसे लिखा था वो यही आदमी यानी कि ग्रैंड कैली था और लिखने का रीजन ये था कि वो उसकी खुद की बेटी है। मॉरिन हमेशा से ही ग्रैंड कैली के बारे में बात करती रहती थी और ये लोग कैली के ऊपर बहुत प्राउड भी करते थे। जब कैली को पता चला कि उसकी एक बेटी भी है जो कि ज़िंदा है और आज उसके सामने खड़ी है तो वो भी बहुत खुश होता है। जाने से पहले डॉक्टर स्मिथ भी विल को थोड़ा बहुत डरा देती है कि आज तो रोबोट को उसकी फैमिली नहीं मिली है, लेकिन हो सकता है कल उसको उसकी फैमिली ज़रूर मिल जाए और साथ ही में सारे रोबोट्स मिलके यहाँ भी पहुँच जाए। डॉक्टर स्मिथ के जाने के बाद विल भी रोबोट से एक बार बात करता है। रोबोट हमेशा से ही विल को सिक्योर रखना चाहता था, इसी कारण ये लोग इस प्लेनेट को छोड़ के भी नहीं गए। लेकिन अगर इन्हें अपनी फैमिली को बचाना है तो इन्हें एक बार अल्फ़ा सेंटोरी जाना ही पड़ेगा और उसके बाद में विल और रोबोट दोनों ही सभी को छोड़ के यहाँ से चले जाएँगे। इसी के साथ एपिसोड के आखिरी सीन में हमें दिखाया जाता है कि कैसे कई सारे रोबोट्स के बीच में एक रोबोट है जो कि अभी तक मूव नहीं कर रहा था, लेकिन उसके अंदर के सिस्टम को निकाल के एक दूसरे रोबोट में डाला गया जो कि सार था। सार के एक्टिव होते ही उसका सबसे पहला वर्ड यही था कि, कि विल रॉबिन्सन डेंजर, यानी कि वो विल रॉबिन्सन को मारना चाहता है। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। लॉस्ट इन स्पेस के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे विल को रोबोट्स और एलियन की एक नई सेंचुरी मिली थी जिसे वो और एक्सप्लोर करना चाहता था। साथ ही में हमने एक रोबोट को देखा जिसका नाम सार था और उसे अब विल रॉबिन्सन को मारने के लिए एक्टिव कर दिया गया था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर थर्ड की शुरुआत होती है जहाँ पे हम डॉन वेस्ट को देखते हैं। अब इनके पास में स्केयरक्रो आ गया था, लेकिन स्केयरक्रो के साथ में इन लोगों को एक एलियन इंटेलिजेंस का इंजन भी चाहिए था। डॉन वेस्ट की यहाँ पे कोशिश थी कि वो स्केयरक्रो से जुड़ जाए जैसे कि विल अपने रोबोट से जुड़ा है, लेकिन ये चीजें काम नहीं आ रही थी। मॉरिन और जॉन को नहीं पता कि आखिर ये रोबोट इन्हें कहाँ लेके जा रहा है और क्या ये रोबोट इन लोगों को अल्फा सेंटोरी ले जाने में मदद करेगा या नहीं करेगा। ये लोग एक जगह पे जाके रुकते हैं जहाँ पर एक एलियन स्पेसशिप था और साथ ही में कई सारे रोबोट्स थे। ये रोबोट कुछ ढूंढ रहे थे। मॉरिन जब ध्यान से देखती है तो उसे पता चलता है कि ये रोबोट्स लाशें उठा रहे हैं, यानी कि रोबोट्स के टूटे फूटे पार्ट्स अपने साथ वापस लेके जा रहे हैं। लेकिन इतने सारे रोबोट्स के बीच में से एलियन स्पेसशिप का इंजन ले जाना कोई मामूली बात नहीं थी। इसी कारण ये तीनों स्केयरक्रो को देखते हैं। स्केयरक्रो के पास में एक स्ट्रेटेजी थी। वो कहता है कि दस रोबोट्स को तुम संभालो और दो रोबोट्स को मैं संभालता हूँ। ऐसा स्केयरक्रो ने इसलिए कहा होगा क्योंकि दो रोबोट्स काफी ज्यादा पावरफुल होंगे और दस रोबोट का ये लोग मिलकर ध्यान बटा सकते होंगे। जिसके बाद सीन यहाँ पे कैली और जूडी पे शिफ्ट होता है। कैली और जूडी दोनों मिलके तीन किलोमीटर की खड़ी चढ़ान से नीचे उतर गए थे। पैराशूट की मदद से ये लोग स्लीपिंग चैम्बर को नीचे भी ले आए थे, जो कि इस पूरे ईरा के अंदर अब तक के पहले ऐसे एस्ट्रोनॉट होंगे जिन्होंने इस तरीके के काम को अंजाम दिया था। आखिर बीस साल बाद में कैली और लोगों से मिलने वाला है और अब जाके उसका मिशन पूरा होने वाला है, इसलिए वो एक्साइटेड था। और इतने ही देर के अंदर यहाँ पैनी और बाकी सारे बच्चे मिलने के लिए पहुंच गए थे। जूडी ग्रैंड कैली का इंट्रोडक्शन सारे बच्चों से कराती है। ग्रैंड कैली यहाँ पे कैंप पे पहुंच चुका था, जहाँ पे उसके साथ में दो से तीन स्लीपर चैम्बर भी थे। जूडी इन बच्चों को बताती है कि अब ये भी हमारे साथ ही चलेंगे। जिसके बाद डॉक्टर स्मिथ की एंट्री होती है, जो कि कैली को देख के खुश थी कि चलो एक साल बाद में जाके मैंने किसी अडल्ट को देखा है। कैली बताता है कि हाँ, तुम्हारे बारे में जूडी ने बताया था कि कैसे तुम यहाँ पे रहती हो और और फ्रेंच सिखाती हो। स्मिथ कहती है कि क्या उसने तुम्हें सब कुछ बता दिया, क्योंकि स्मिथ एक चोर थी, एक बहुत बुरी औरत थी, तो उसे लगा था कि जूडी ने उसके बारे में कैली को सब कुछ बता दिया होगा। बाकी चैम्बर्स को जुपिटर के अंदर लोड कराया जाता है। पैनी आके जूडी से बात करती है और अभी की सिचुएशन पूछती है। पैनी अभी के बारे में बताती है कि हमें यहाँ से लॉन्च करने में उन्नीस घंटे हैं, नहीं तो पूरा आसमान एस्ट्रॉइड से भर जाएगा। जूडी विल के बारे में पूछती है कि क्या इंजन को ठीक कर दिया गया है। तब पैनी बताती है कि इंजन को तो ठीक कर दिया गया है, लेकिन विल अभी एलियन सेंचुरी को कैप्चर करने के लिए गया है। जूडी को तो समझ ही नहीं आता कि आखिर विल कौन सी एलियन सेंचुरी को कैप्चर करने गया है। जिसके बाद सीन यहाँ विल के ऊपर शिफ्ट होता है, जो कि उसी बड़ी सी टनल के अंदर गया था और वापस से उसके सामने एलियन सेंचुरी उसे दिखाई दे रही थी। वो हर चीजों को कैप्चर कर रहा था क्योंकि विल अब तक का पहला इंसान होगा जिसने उस चीज को कैप्चर किया है जहाँ पे एलियंस रहा करते थे। एक जगह पे विल बुरी तरीके से डर गया था क्योंकि उसके सामने एक स्केलेटन पड़ा था। इस स्केलेटन के अंदर हड्डियां तो थी, लेकिन ये दिखने के अंदर बिल्कुल रोबोट के जैसा था। इससे पता चलता है कि इन एलियंस ने रोबोट्स को अपने जैसा बनाया है। विल को ये भी लगने लगता है कि ये सारी चीजें इतनी खंडर कैसे हो गई है, इसके पीछे जरूर कोई ना कोई रीजन हो सकता है। सीन यहाँ चैरियट पे शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पे मॉरिन, डॉन वेस्ट और जॉन मिलके चैरियट को दौड़ाने के लिए उसे रेडी कर रहे थे। एक्चुअली इसके अंदर थर्मल पेस्ट डालने की बहुत ज्यादा जरूरत थी क्योंकि चैरियट को डेढ़ सौ की स्पीड पे स्पेस के अंदर दौड़ाना है। इसी कारण चैरियट का इंजन काफी ज्यादा गर्म हो सकता है। डॉन वेस्ट ने अपने पास में सारे थर्मल इम्प्लांट्स रख लिए थे ताकि अगर चैरियट गर्म भी हो तो उस इंजन को ठंडा किया जा सकता था। जॉन को इस चीज की टेंशन थी कि वो मॉरिन को इतने बड़े रोबोट के पास छोड़ के जा रहा है, लेकिन जॉन के पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था क्योंकि वो मॉरिन को इस चैरियट के अंदर बिठा के एलियंस को पीछे भी नहीं दौड़वा सकता था। हम यहाँ पे कैली को देखते हैं जो कि जुपिटर के कंट्रोल रूम में पहुंचा था। यहाँ पे वो पूछने की कोशिश करता है कि बीस सालों के अंदर अब यहाँ पे कितने चेंजेस आए हैं। जूडी इन इंजन के बारे में बताने की कोशिश करती है कि कैसे जुपिटर को कंप्यूटर ने ज्यादा कंट्रोल करके रखा है क्योंकि वो हमसे ज्यादा अच्छे डिसीजन लेते हैं। ग्रैंड कैली का कहना था कि हमारे टाइम के अंदर भी कंप्यूटर काम करते थे, लेकिन वो हर समय हर जगह ठीक नहीं हो सकते थे, इसी कारण हम उन्हें मैनुअली यूज किया करते थे। जूडी का कहना था कि मेरी मॉम इसके अंदर बहुत ज्यादा माहिर है, उन्होंने ही इसके ऑटो पायलट सिस्टम को बनाया है जो कि निन्यानवे परसेंट ठीक रहते हैं। कैली का कहना था कि उस एक परसेंट का क्या जब ऑटो पायलट भी सही ना हो। इसी के साथ हम विजय को देखते हैं जो कि यहाँ पे डॉक्टर स्मिथ का चेकअप कर रहा था। यहाँ पे उसके वाइटल्स और बाकी सारी चीजों को भी चेक किया जाना था, लेकिन डॉक्टर स्मिथ जैसे कि हमेशा से स्मार्ट थी, उसे इस बात का पता चल चुका था कि यहाँ पे उसी का ही चेकअप क्यों किया जा रहा है, क्योंकि ग्रैंड कैली के आने के बाद में अडल्ट्स का काउंट ज्यादा बढ़ गया था और जुपिटर के अंदर इतनी ऑक्सीजन नहीं थी कि वो बाकी अडल्ट्स को भी एक्सेप्ट कर पाए। इसी के कारण स्लीपिंग चैम्बर के अंदर डॉक्टर स्मिथ को सुलाना था। डॉक्टर स्मिथ को ये बात पता थी कि वो बिल्कुल यूजलेस लेडी है और उसी को सबसे पहले स्लीपिंग चैम्बर में सुलाया जाएगा। इसी कारण वो विजय से झगड़ा भी करती है कि तुम्हें झूठ बोलना नहीं आता है, यहाँ पे सिर्फ चेकअप नहीं चल रहा है बल्कि मुझे स्लीपिंग चैम्बर में सुलाए जाने की प्लानिंग चल रही है। सीन विल के ऊपर शिफ्ट होता है जो कि जानना चाहता था कि आखिर इस जगह पे हुआ क्या है। उसे आगे की चीजें नहीं दिख रही थी क्योंकि नीचे काफी ज्यादा डीप था। इसी कारण वो फ्लेयर गन से एक शॉट लगाता है, जिसके बाद जैसे जैसे फ्लेयर गन नीचे जाती जाती है वैसे वैसे ब्रिज के ऊपर हजारों स्केलेटन दिखाई देते हैं। इस बात से साफ पता चल रहा था कि यहाँ पे जो कुछ भी हुआ है बहुत ही भयानक हुआ है और जान करके हुआ है, नहीं तो इतने सारे स्केलेटन सेम जगह पे कैसे मिल सकते थे।
आगे जाने के बाद विल को इस सेंचुरी का कंट्रोल पैनल मिलता है, यानी कि वो एलियन जिसने इन सारे रोबोट्स को बनाया है उन्हें इंस्ट्रक्शन देने के लिए इस पैनल का यूज किया जाता होगा। विल के हाथ रखने पे ये कंट्रोल पैनल काम नहीं कर रहा था, लेकिन ध्यान से देखने पे विल को पता चलता है कि इस पे फिंगरप्रिंट्स हैं, लेकिन फिंगरप्रिंट्स लगाने के लिए उसे किसी का हाथ चाहिए था। इसी कारण विल ऊपर वाले स्केलेटन का हाथ तोड़ के अपने साथ ले आता है। दूसरी तरफ जॉन एक चीज देखता है कि कैसे स्केयरक्रो जुपिटर के उस रूम के अंदर है जहाँ पे कई सारे इन्फॉर्मेशन रखी हुई है। स्केयरक्रो के जाने के बाद में जॉन और मॉरिन दोनों ही अंदर आके देखते हैं कि आखिर स्केयरक्रो यहाँ पे क्या कर रहा था, जहाँ पे स्क्रीन पे बेन एडलर के बारे में सब कुछ लिखा हुआ था। मॉरिन को तो लगता है कि हो सकता है स्केयरक्रो बेन एडलर को याद कर रहा हो और साथ ही में उस जगह के भी बारे में लिखा था जहाँ पर इन सबके बच्चों ने अभी स्टे ले रखा था। जॉन को सबसे पहले यही डाउट होता है कि कहीं स्केयरक्रो बाकी रोबोट्स का जासूस तो नहीं है, कहीं वो हमारे बच्चों तक तो नहीं पहुंच जाएगा। इसी कारण वो रोबोट को इलेक्ट्रिक शॉक देने की एक गन को अपने पास रख लेता है। दूसरी तरफ विल यहाँ पे उन सारे पैनल्स को टेस्ट करना चाहता था कि आखिर इनसे क्या वॉइस निकलती है। जैसे ही विल एक पैनल के ऊपर हाथ रखता है तभी वहाँ से काफी तेज आवाज निकलती है। ये आवाज वैसी ही थी जैसे कि विल ने एक बार एलियन के स्पेसशिप पे सुनी थी। पैनी और जूडी जुपिटर को स्टार्ट करने के बारे में बात कर रहे थे, लेकिन तभी इनका ध्यान जाता है कि विल इस समय यहाँ पे नहीं है और अगर विल जल्द से जल्द यहाँ पे नहीं पहुंचा तो ये लोग जुपिटर को एटमोस्फेयर से निकालने में देरी कर देंगे, जो कि इनके लिए बहुत ज्यादा खतरनाक होगा। पैनी को वो जगह याद नहीं थी, लेकिन तभी पीछे से डॉक्टर स्मिथ आती है जिसे वो जगह याद थी। इसी कारण वो जूडी को अपने साथ चलने के लिए कहती है। जाने से पहले डॉक्टर स्मिथ अपने साथ में एक बड़ा सा औजार लेके जाती है। जॉन और मॉरिन दोनों को ही नहीं पता था कि क्या वो स्केयरक्रो पे बिलीव कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्या इस लाइफ के अंदर वो अपने बच्चों से मिल पाएंगे। जॉन को इन सारी बातों पे डाउट था, लेकिन मॉरिन का कहना था कि शायद इस बार हमें रोबोट पे भरोसा करना ही पड़ेगा, क्योंकि विल ने भी कहा है कि रोबोट अच्छे होते हैं और हमें उन पे बिलीव करना चाहिए। लेकिन जॉन को ये डर था कि जॉन के जाने के बाद मॉरिन के ऊपर कहीं वो रोबोट अटैक ना कर दे। इसी कारण सेफ्टी के लिए मॉरिन अपने साथ में वही इलेक्ट्रिक गन रखे। दूसरी तरफ सीन यहाँ पे पैनी और विजय पे शिफ्ट होता है। इन दोनों के बीच में अब पहले के जैसे बातचीत नहीं होती थी, लेकिन विजय का यहाँ पे पैनी से पूछना था कि जब तुमने अपने मॉम डैड से बात करी थी तो क्या तुमने मेरे मॉम डैड से भी बात करी थी या उनके बारे में पूछा भी था। लेकिन पैनी कहती है कि सॉरी विजय, लेकिन हम लोगों को इतना टाइम नहीं मिला कि हम सबके बारे में पूछ पाए, लेकिन I hope कि तुम्हारे फैमिली वाले बिल्कुल ठीक होंगे। इन्हीं की बात के बीच में कंप्यूटर से एक सिग्नल आने लगता है कि एटमॉस्फेयर के अंदर एस्टेरॉयड बढ़ते ही जा रहे हैं, उनके टूटने से पहले वाले टुकड़ों के काउंट और ज्यादा बढ़ गए हैं और ये लोग अगर अभी के अभी इस एटमॉस्फेयर से नहीं निकले तो हो सकता है कि ये लोग कभी निकल भी ना पाए। इसी के कारण ये लोग ग्रैंड कैली के पास में आते हैं और उससे पूछते हैं कि अब हमें क्या करना चाहिए। कैली कहता है सबसे पहले शांत हो जाओ और ये सारे इंडिकेशंस कौन दे रहा है। तब कैली को पता चलता है कि ऑटो पायलट ही ऐसा बात बता रहा है। इसी कारण कैली सबसे पहले जाके ऑटो पायलट मोड को बंद करता है ताकि अब अगर बच्चे लेट भी हो जाएं तो ये लोग उन्हें रिसीव करके ही इस प्लेनेट से निकले। पैनी का कहना इस टाइम पे ये था कि को पायलट वो है और अब जब जूडी और विलिस जुपिटर पे नहीं है तो वो बाकी बच्चों की जान खतरे में नहीं डाल सकती। इसी के साथ हम डॉक्टर स्मिथ और जूडी को देखते हैं जो कि उसी टनल के अंदर पहुंच चुके थे। डॉक्टर स्मिथ जूडी को कहती है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, मैं अच्छी तरीके से जानती हूँ कि कैसे जुपिटर के अंदर अब ऑक्सीजन लेवल कम होने लगा है, तुम्हें मुझ पे विश्वास करना चाहिए। तुम कैली के ऊपर कैसे बिलीव कर सकती हो? मुझे जुपिटर उड़ाना आता है। इस बात के ऊपर जूडी डॉक्टर स्मिथ से जुपिटर को उड़ाने के बारे में एक दो क्वेश्चंस पूछ लेती है और डॉक्टर स्मिथ उसके बिल्कुल करेक्ट आंसर देती है। वो कहती है कि मैंने सारे मैनुअल्स पढ़े हैं और ग्रैंड कैली से ज्यादा तो मुझ पे बिलीव कर सकती हो। तब जूडी कहती है कि तुम्हें इस चीज की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, तुम हम पे बिलीव कर सकती हो। तब डॉक्टर स्मिथ कहती है कि आखिर मुझे कौन जिंदा करना चाहेगा, वहाँ पे जाते तुम लोग मुझे अरेस्ट करवा दोगे और अगर मैं स्लीपिंग चैम्बर में सोती ही रही तो हो सकता है कि कोई मुझे उठाए भी ना। जूडी बार बार में डॉक्टर स्मिथ को समझाने की कोशिश करती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा और आपको उठा दिया जाएगा, लेकिन डॉक्टर स्मिथ कहती है कि मैं अपने अलावा तो किसी और के ऊपर भी भरोसा नहीं करती। असल के अंदर डॉक्टर स्मिथ जो औजार लेकर आई थी उससे वो जूडी को मारने वाली थी, लेकिन इतनी ही देर के अंदर विल जिस कंट्रोल पैनल का इस्तेमाल कर रहा था उसी से काफी जोर जोर से आवाजें आने लगती है। इस चीज का एहसास रोबोट को भी होने लगा था, लेकिन रोबोट खुद को शांत करता है कि कोई बात नहीं, विल ने कहा था कि सब कुछ ठीक है। यहाँ पे उन आवाजों के कारण इस इतनी बड़ी जगह के अंदर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो गई थी। दीवारें कच्ची थी और वो धीरे धीरे करके टूटने लगी थी। डॉक्टर स्मिथ और जूडी ने विल को देख लिया था जो कि उसे अपनी तरफ बुलाने की कोशिश करते हैं। विल कहता है कि बस आखिरी साउंड है जो कि बस मैं कैप्चर करना चाहता हूँ। उस समय पे स्केलेटन का थंब टूट गया था, लेकिन फिर भी विल कैसे तैसे उसे ठीक करके उस पैनल से निकले हुए साउंड को रिकॉर्ड करके बस वहाँ से भागने ही वाला था कि विल के हाथ से वो रिकॉर्डर दूसरी तरफ गिर जाता है। तभी वहाँ पे डॉक्टर स्मिथ अपने हाथ से उसी औजार को निकालती है और दरवाजे के बीच में डाल देती है। विल अपने हाथ को दूसरी तरफ डाल के बिना अपने हाथ की परवाह किए उस रिकॉर्डर को अपने पास ले लेता है और एक ही सेकंड के अंदर दरवाजा बहुत जोर से बंद होता है। अगर एक भी सेकंड की देरी हो जाती तो शायद विल का हाथ कभी बचता ही नहीं। इसी के साथ सीन यहाँ पे मॉरिन पे शिफ्ट हो जाता है जो कि इस समय स्केयरक्रो के साथ में अकेली खड़ी थी। मॉरिन उस बात को लेकर बहुत टेंशन में थी कि पिछले सीजन के अंदर कई सारे लोगों ने मिलकर इन रोबोट्स को बंदी बनाया था और स्केयरक्रो के ऊपर कई सारे टॉर्चर किए थे। अपनी लॉयल्टी दिखाने के लिए मॉरिन बोलती है कि मैं तुमसे उस चीज के लिए माफी मांगती हूँ, हालांकि मैं उन चीजों को बदल नहीं सकती, लेकिन मैं प्रॉमिस करती हूँ कि अल्फा सेंटोरी में तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं होगा और आज मैं खुद की लॉयल्टी प्रूव करना चाहती हूँ कि तुम हमारे लिए बिल्कुल सेफ हो। मॉरिन अपना बैग खोलती है और उसके अंदर से उस इलेक्ट्रिक मशीन को स्केयरक्रो को देने वाली थी, लेकिन तभी मॉरिन के बैग खोलने के बाद उसे पता चलता है कि उसके अंदर इलेक्ट्रिक मशीन तो है ही नहीं बल्कि कोई दूसरी चीज पड़ी है। और मॉरिन को फिर और ज्यादा डर लगने लगता है कि ये चीज मतलब स्केयरक्रो ने करी है और ये बात उसको पता थी कि मॉरिन उसे मारने के लिए गैजेट भी अपने साथ लेके आई है। जुपिटर ऑलमोस्ट अपनी उड़ान भरने वाला था, सारे बच्चे एक साथ में थे और अब यहाँ पे जूडी विल को लेके वापस लौट चुकी थी। विल रोबोट को आते ही कहता है कि मेरे पास में तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, उस जगह की जहाँ पे तुम बनाए गए हो, शायद हो सकता है इससे हमें मदद मिले। अब जूडी और ग्रैंड कैली एक साथ में थे। यहाँ पे ग्रैंड कैली का कहना था कि ऑटो पायलट बंद हो गया है और अब उसके बाद में हम इसे ऐसे ही लेके जाएंगे। जूडी इस बात के लिए बिल्कुल डिनाई कर देती है कि ऐसा हम नहीं कर सकते, ऑटो पायलट के बिना हम उड़ान नहीं भरेंगे, हमारे साथ में कुछ भी हो सकता है। तब ग्रैंड कैली कहता है कि मैं इस टाइम पे कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ, मैंने अपने लाइफ के 20 साल उस स्लीपिंग चैम्बर में बिताए हैं। ऑटो पायलट एक इतनी बुरी चीज है जिससे कि गलत सिग्नल्स जाते हैं। अगर फॉर्चुना के अंदर ऑटो पायलट ऑन नहीं होता तो तुम्हारा जुपिटर कभी भी उसे कैच नहीं कर पाते और शायद आज तुम लोग अल्फा सेंटोरी होते।
इससे अच्छा है कि ऑटो पायलट बंद ही रहे और इस बार हम लोग मैनुअली जुपिटर को कंट्रोल करके यहाँ से निकाल सकते हैं। इसी के साथ सीन यहाँ पे डॉक्टर स्मिथ पे शिफ्ट होता है, जो कि विल के रूम के अंदर आके उसी रिकॉर्डर को चुरा लेती है और विल को कहती है कि ये एक तरीके से मेरा इंश्योरेंस है, अगर मैं उस स्लीपिंग चैम्बर में जाऊंगी तो इसे साथ लेके जाऊंगी क्योंकि इसकी जरूरत सबसे ज्यादा तुम्हें है, इसे लेने के लिए तुम स्लीपिंग चैम्बर जरूर खोलोगे। तब विल उसे बड़ी ही चालाकी से बोलता है कि ये इंश्योरेंस पॉलिसी तुम्हारे लिए नहीं बल्कि मेरे लिए है। अल्फा सेंटोरी जाने के बाद मुझे और रोबोट को एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करना है, इसके लिए आपको मेरे पेरेंट्स और मेरी बहनों का ध्यान भटकाना है। अगर उनका ध्यान मुझ पे ही रहा तो मैं यहाँ से कभी नहीं निकल पाऊंगा, इसके लिए मुझे आपकी जरूरत रहेगी। तो ये हम दोनों के बीच प्रॉमिस रहा कि अल्फा सेंटोरी जाते ही सबसे पहले आपको मैं उठा दूंगा। अब इसी के साथ में डॉक्टर स्मिथ को स्लीपिंग चैम्बर में डाल दिया जाता है। जुपिटर स्टार्ट होता है, सब लोग अपनी अपनी सीट पे बैठ चुके थे। ग्रैंड कैली बिना ऑटो पायलट के ही जुपिटर को स्टार्ट करना शुरू करते हैं। ऑर्बिट में जाते जाते यहाँ पे कई सारे एस्ट्रॉइड के बीच में से, इतने सारे फॉग के बीच में से जुपिटर को निकालना था। मैनुअली जुपिटर को कंट्रोल करना एक बहुत बड़ी चीज होती है। ऑटो पायलट बंद करने के बावजूद भी जुपिटर कैलकुलेट करके आगे की डायरेक्शंस बता रहा था, लेकिन ग्रैंड कैली उस बात को नहीं मानता। लेकिन जूडी को अपनी मॉम के ऊपर भरोसा था कि इस जुपिटर के ऑटो पायलट को अगर किसी ने सही तरीके से बनाया है तो वो उसकी मॉम ही है। और जूडी गुस्से के अंदर आके उस ऑटो पायलट मोड को एक बार के लिए ऑन कर देती है। तब यहाँ पे ग्रैंड कैली को लगता है कि अब वो इस चीज को उड़ा के भी क्या करेगा, क्योंकि अब तो इस जुपिटर को सिर्फ और सिर्फ ऑटो पायलट ही संभालेगा। लेकिन इस बार ऑटो पायलट इतना ज्यादा करेक्ट था कि एक ही मिनट के अंदर इतने सारे एस्ट्रॉइड के बीच में से वो जुपिटर को बिल्कुल सेफली निकाल देता है। और अब जाके ग्रैंड कैली को विश्वास होता है कि कैसे वो मैनुअली अगर इस जुपिटर को निकालने की कोशिश करता तो ऐसा कभी नहीं हो पाता। ऑटो पायलट ने बिल्कुल सही काम किया है। वो जूडी और पैनी दोनों को कहता है कि तुम्हारी मॉम हमेशा से ही बहुत ज्यादा स्मार्ट रही है, क्लास की आखिर वो टॉपर जो थी। तो जूडी कहती है कि हाँ मॉम आपके साथ में जरूर इंजीनियरिंग में रही होंगी। तब ग्रैंड कैली कहता है कि नहीं, तुम्हारी मॉम तो मेरे साथ में एस्ट्रोनॉट बनने की क्लासेस में थी। जूडी और पैनी के होश उड़ जाते हैं कि उनकी मॉम आखिर साइंटिस्ट क्यों बनी जबकि वो एस्ट्रोनॉट बनने की ट्रेनिंग ले रही थी। सीन इसी के साथ में मॉरिन पे शिफ्ट होता है, जो कि इस समय सिर्फ और सिर्फ स्केयरक्रो का वेट कर रही थी कि कैसे स्केयरक्रो वहां जाकर जैसे ही एलियन इंटेलिजेंस का इंजन उठा लेगा वैसे ही मॉरिन जुपिटर उड़ाएगी, जिसके अंदर डॉन वेस्ट और जॉन अपना चैरिट चढ़ा देंगे और साथ ही साथ स्केयरक्रो भी इंजन लेके आ जाएगा। यहाँ पे डॉन वेस्ट और जॉन एक साथ में चैरिट को चलाना शुरू करते हैं और फुल स्पीड के साथ में इन सारे रोबोट्स का ध्यान भटकाना शुरू करते हैं। ये लोग कई स्पीड के अंदर आगे बढ़ते ही जा रहे थे। दूसरी तरफ मॉरिन को वेट था कि आखिर इतनी देर होने के बावजूद भी अभी तक भी स्केयरक्रो बाहर क्यों नहीं निकला इंजन को लेकर। यहाँ पे जॉन को शक होने लगता है कि आखिर हम आगे आते जा रहे हैं इतनी स्पीड से और स्पीड भी कम है, लेकिन ये रोबोट्स हमारी तरफ आगे क्यों नहीं बढ़ रहे हैं। और तभी जॉन को क्लिक होता है कि इन रोबोट्स को हम नहीं भगा रहे थे बल्कि ये रोबोट्स हमें भगा रहे थे। मॉरिन जब नीचे आके देखती है तो उसे पता चलता है कि कैसे स्केयरक्रो जब उस इंजन को लेके बाहर निकलता है तभी वहां पे बहुत बड़े बड़े से दो तीन रोबोट जो कि मिट्टी के अंदर छुपे हुए थे वो निकल के बाहर आ जाते हैं। असल के अंदर इन सारे रोबोट्स को स्केयरक्रो को पकड़ना था। इन रोबोट्स को पता था कि स्केयरक्रो इंसानों के बीच में गए हैं, यानी कि स्केयरक्रो को विल रॉबिन्सन के बारे में सब कुछ पता होगा। इन सभी की प्लानिंग बिल्कुल खराब हो चुकी थी। ये सारे रोबोट्स मिलकर स्केयरक्रो को पकड़ लेते हैं और वहीं पे उसे मार दिया जाता है। इसी के साथ में उसका सारा डेटा भी ट्रांसफर कर लिया जाता है।
स्केयरक्रो को सारे रोबोट्स अपने साथ अपनी एलियन स्पेसशिप के अंदर लेके चले जाते हैं। जब मॉरिन, डॉन और जॉन यहाँ पे पहुँचते हैं तो मॉरिन तो बहुत ज्यादा इमोशनल हो चुकी थी, क्योंकि स्केयरक्रो ही इनके बच्चों के पास पहुँचने की एक आखिरी उम्मीद थी और ये रोबोट और इंजन दोनों ही चले गए हैं, यानी कि अब ये अपने बच्चों से कभी नहीं मिल पाएंगे। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। Lost in Space के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सारे बच्चों ने ऑर्बिट को पार कर लिया था, जिसके बाद वो लोग अल्फा सेंटोरी जाने वाले थे। वहीं दूसरी तरफ रॉबिन्सन फैमिली की आखिरी होप यानी कि स्केयरक्रो को सार अपने साथ ले गया था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फोर्थ की शुरुआत होती है। जिस प्लेनेट से विल और बाकी बच्चे निकले थे उस प्लेनेट को मुड़ के देखने से लग रहा था कि उस प्लेनेट के ऊपर जरूर किसी बहुत बड़े एस्ट्रॉइड ने हमला किया होगा, नहीं तो ये एस्ट्रॉइड इतनी बुरी तरीके से नहीं टूट सकता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू विल इतना बड़ा कोई एस्ट्रॉइड हो ही नहीं सकता जो कि एक पूरे प्लेनेट से टक्कर दे सके। इसलिए अभी तक भी ये नहीं पता है कि आखिर इस प्लेनेट को इतनी बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय किसने किया होगा। जिसके बाद जूडी आती है और अब वो एक भी मिनट के लिए इस जगह पे नहीं रहना चाहती थी। पैनी को बच्चों को सीट पे बिठाने का काम दिया जाता है और विल को कहा जाता है कि रोबोट को तैयार करो। जूडी कैली से लास्ट टाइम जुपिटर को उड़ाने वाली फाइट से लेकर कुछ बात करना चाहती थी, लेकिन कैली इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता था। वो कहता है कि जो हो चुका है उसे याद नहीं करना चाहिए। पैनी यहाँ पे अब तक सारे बच्चों को देख चुकी थी कि सारे बच्चे एकदम ठीक जगह पे बैठे और इन लोगों को अब सीधा अल्फा सेंटोरी ही जाना है। यहाँ पे विल रोबोट से बात करने के लिए आता है और अब जाके विल को बात करने का टाइम मिला है, जहाँ पे वो रोबोट को वही सारे रिकॉर्डिंग सुनाता है, लेकिन रोबोट इनका कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं करता है। तो विल कहता है कि मुझे याद है कि तुम्हें अपनी पुरानी मेमोरी के बारे में कुछ भी नहीं पता है, लेकिन क्या तुम थोड़ा बहुत याद करने की कोशिश कर सकते हो कि आखिर इन वॉइस का क्या काम हो सकता है? क्या इन वॉइस से दूसरे रोबोट्स को कंट्रोल किया जा सकता है? इतनी ही देर में यहाँ पैनी आती है जो कि विल को कहती है कि हमें जल्द से जल्द काम शुरू करना चाहिए। तब विल यहाँ रोबोट को एलियन इंटेलिजेंस के इंजन के पास ले आता है। रोबोट भी तैयारी करना शुरू करता है, लेकिन एकदम से ही रोबोट स्टक हो जाता है और उसके अंदर से लाइट जलना शुरू होती है। गाइस ये लाइट वैसी ही थी जब विल अपने मॉम डैड से कनेक्ट हुआ था। हालांकि ये दोनों ही अलग अलग प्लेनेट पे थे, फिर भी स्केयरक्रो और रोबोट एक दूसरे से कनेक्ट कर पा रहे थे। असल के अंदर अभी स्केयरक्रो को सार ने कनेक्ट करवाया था ताकि वो रोबोट के थ्रू बाकी बच्चों को बता सके कि कैसे उनके पेरेंट्स अभी खतरे में हैं। स्केयरक्रो को पता था कि इस समय उनके पेरेंट्स कहाँ मिल सकते हैं। दूसरी तरफ से रोबोट ने बच्चों को उस प्लेनेट की जगह दिखाई जहाँ पे इन सभी के पेरेंट्स के जुपिटर थे। विल को पता चल गया था कि ये काम रोबोट या फिर स्केयरक्रो का नहीं है, बल्कि ये काम सार का है। और उसी समय ये थ्रेट देने के बाद कि इन बच्चों के पेरेंट्स खतरे में हैं, स्केयरक्रो को मार दिया जाता है। सेम असर रोबोट पे भी होता है, वो नीचे गिर जाता है। विल उसे संभालता है और रोबोट का मन वहाँ बहुत खराब हो जाता है क्योंकि स्केयरक्रो उसकी फैमिली के जैसा था जो कि अब मारा गया है। इसी के साथ रॉबिन्सन फैमिली और डॉन वेस्ट सनशाइन जुपिटर पे पहुंचते हैं, जहाँ पे वो सभी लोगों को बताते हैं कि कैसे इन लोगों को एक रोबोट मिल गया था और ये लोग एक इंजन को लाने के बहुत करीब भी थे, लेकिन तभी इन लोगों को पता चला कि ये सिर्फ और सिर्फ रोबोट्स की प्लानिंग थी ताकि वो स्केयरक्रो को अपने साथ में ले जाए। अब उन लोगों के पास में हमारा पता है, वो जल्द से जल्द यहाँ पे पहुंच सकते हैं और हमारे थ्रू वो हमारे बच्चों तक भी पहुंच सकते हैं। हम लोग नहीं बच पाएंगे अगर वो हम पे अटैक करेंगे तो हमारे पास ना आर्मी है, ना कोई गैजेट्स हैं और ना ही अब इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी है कि हम उन्हें रोक पाए। अगर आज की डेट में हम अपने आप की कुर्बानी देंगे तब जाके हम अपने बच्चों को बचा सकते हैं।
जॉन ऐसा इसलिए कह रहा था क्योंकि इस जुपिटर के अंदर अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड कई सारी इन्फॉर्मेशन होगी, साथ ही साथ इनके बच्चों से रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन होगी। अगर रोबोट ने आके इनके जुपिटर के अंदर से अल्फा सेंटोरी या फिर बच्चों के बारे में पता लगा लिया तो रोबोट्स वहाँ भी पहुंच जाएंगे। कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चों को रोबोट के हाथ आता हुआ नहीं देख सकते थे। इसी कारण सारे पेरेंट्स ने यही सोचा है कि वो इन सारे जुपिटर्स को खाली कर देंगे जहाँ पे इनके बच्चों से रिलेटेड या फिर अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड कोई भी चीज लिखी हुई हो। बेसमेंट के अंदर जाके ये सभी लोग चैरिट को तैयार करते हैं। सारी hard disk, hard drives, printers, बच्चों की तस्वीरें, अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड बुक्स, जुपिटर्स के नाम, इन सारी चीजों को पूरी तरीके से जला दिया जाता है। जॉन को इस बात का दुख था कि शायद ये अपने बच्चों से कभी नहीं मिल पाएंगे, लेकिन इस बात की खुशी थी कि इन सारे पेरेंट्स के बच्चे एक दिन अल्फा सेंटोरी में जरूर जाएंगे। यहाँ पे जूडी अब बाकी बच्चों के पास में आती है जहाँ पे विल और पैनी भी थे। इनका कहना था कि अभी हमारे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, हमारे पेरेंट्स खतरे में हैं और क्या हम उन्हें बचा नहीं सकते क्या, क्या हम एक बार वहाँ नहीं जा सकते क्या? तब जूडी सभी को समझाती है कि ये सिर्फ और सिर्फ एक ट्रैप है, क्योंकि उन्होंने हमें दिखा दिया है कि हमारे पेरेंट्स इस समय खतरे में हैं, हम जरूर उनकी मदद करने के लिए वहाँ पहुंचेंगे और रोबोट हमें मारने के लिए वहाँ अपनी पूरी आर्मी के साथ में तैयार होंगे। इस समय हमारे पास में भी कोई आर्मी नहीं है, ना ही कुछ ऐसे हथियार जिससे कि हम उनसे लड़ पाए। हम सभी लोगों को अपने अपने पेरेंट्स से मिलना है, लेकिन इसके पीछे ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि मैं 97 बच्चों की जान खतरे में नहीं डाल सकती हूँ, तो हम इस चीज की कोशिश भी नहीं करेंगे। तभी वहाँ पीछे से एक बच्ची खड़ी होती है जिसका कहना था कि हम एक बार कोशिश जरूर करेंगे। देखते ही देखते सारे बच्चे इस थॉट से एग्री करने लगते हैं कि सारे बच्चों को अपने पेरेंट्स के पास में जाना है, चाहे फिर वो जिए या फिर मरे, लेकिन उन्हें एक बार तो अपने पेरेंट्स की मदद करने के लिए जाना ही है। जूडी इतने सारे बच्चों के खिलाफ नहीं जा सकती थी, इसी कारण वो वहाँ से चली जाती है। तब ग्रैंड कैली जूडी से आके मिलता है और उसे समझाता है कि लीडर हर जगह बस एक होता है, मैंने माना कि तुम्हारी बात बिल्कुल सही है, लेकिन लीडर को अपना डिसीजन लेना ही पड़ेगा। तब जूडी यहाँ पे बताती है कि मैं डिसीजन कैसे लूँ, हम सभी को पता है कि रोबोट से लड़ना हमारे बस की बात है ही नहीं, उनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी है, हमारे जुपिटर में इतनी स्पीड भी नहीं है कि हम उनके एलियन शिप को टक्कर दे पाए। अगर हम वहाँ पे पहुंच भी गए तो भी हम अपने पेरेंट्स को कैसे बचा पाएंगे। तब यहाँ पे ग्रैंड कैली कहता है कि हमेशा से मेरी मॉम कहती थी कि अगर तुम सबसे स्ट्रॉन्ग बच्चे नहीं हो तो सबसे स्मार्ट बच्चे बन के दिखाओ। साफ मतलब था कि अगर तुम्हें जीतना है तो या तो तुम्हें एलियंस के जैसा सोचना पड़ेगा या फिर उनसे भी ज्यादा एडवांस बात सोचनी पड़ेगी। जिसके बाद जूडी को आइडिया आ चुका था कि आखिर अब उसे करना क्या है। दूसरी तरफ पैनी यहाँ पे विल के पास में बैठी थी। असल के अंदर विल को ऐसा लग रहा था कि इन सारी चीजों की गड़बड़ उसके कारण हुई है, रोबोट जितनी बार भी अटैक कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ विल रॉबिन्सन के कारण कर रहे हैं। लेकिन पैनी समझाती है कि इन सब की जिम्मेदार तुम नहीं हो। जॉन आखिरी कॉल के लिए आया था कि जिसके पास जो भी सामान है वो अब हमें जलाना ही होगा। मॉरिन कहती है कि इस बुक का मैंने एक एक वर्ड पढ़ा है जहाँ पे अल्फा सेंटोरी से रिलेटेड कुछ भी नहीं लिखा है। इसी कारण बाहर जाके बाकी के जुपिटर से सामान कलेक्ट किया जाना था। डॉन वेस्ट के पास में एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट था जिससे कि हार्ड ड्राइव को क्रैश किया जा सकता था और एक ही मिनट के अंदर उसके अंदर से डेटा हटाया जा सकता था। लेकिन जब वो इंस्ट्रूमेंट काम नहीं करता है तो डॉन वेस्ट सीधा हथौड़ा लेके उसे तोड़ने लग जाता है और वो इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो गया था इन सारी चीजों से कि उसे उसी की कलीग समझाती है कि ये सारी चीजें जल्दी खत्म हो जाएगी, अगर हम लोगों को जीने का मौका नहीं मिला तो उन बच्चों को जीने का मौका मिलेगा। इसी के साथ हम विल को देखते हैं जो कि आखिरी बार एक रिकॉर्डिंग करता है कि ये मेरी लास्ट रिकॉर्डिंग है, शायद इसके बाद मुझे टाइम मिले या ना मिले या फिर मैं जिंदा भी रहूं या ना रहूं। अब विल ऐसा कौन सा बहादुरी का काम करने वाला था, ये तो गाइस हमें आगे पता चलेगा। पेरेंट्स वाले जुपिटर के अंदर सारे डेटा को क्रैश कर दिया गया था, हर एक डेटा को जला दिया गया था, जिसके लिए तीन चैरिट पूरी तरीके से बर्बाद कर दी गई थी। अगले दस मिनट के अंदर अंदर ये एलियन स्पेसशिप इनके जुपिटर्स पे अटैक करने वाली थी। सारे पेरेंट्स एक साथ में खड़े थे और तभी यहाँ पे इन लोगों को क्लिक होता है कि आसपास के अंदर एक और नए स्पेसशिप के इन लोगों को सिग्नल मिल रहे हैं। इन लोगों को समझ नहीं आता कि आखिर ये कौन सी स्पेसशिप है। उस स्पेसशिप के चैनल्स को जब चेक किया जाता है तब इन लोगों को पता चलता है कि ये तो इन बच्चों का ट्रांसपोर्ट जुपिटर है। आखिर इन बच्चों ने इतनी बड़ी बेवकूफी कैसे कर दी? जिस चीज का पेरेंट्स को डर था कि ये बच्चे इन्हें बचाने के लिए कहीं यहाँ ना पहुंच जाए, वही गलती इन बच्चों ने कर दी थी। डॉन वेस्ट उसी टाइम पे बोलता है कि कोई भी अपना जुपिटर लेके यहाँ से उड़ो ताकि एलियन शिप को तुम अपने पीछे लगा सको, कहीं ये एलियन शिप बच्चों वाले जुपिटर पर अटैक ना कर दे। लेकिन तभी वहाँ से जूडी की आवाज आती है और वो कहती है कि आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, जो जैसा चल रहा है बस वैसे ही चलने दीजिए। मॉरिन जब इन सिग्नल्स के बारे में पता करती है तो उसे पता चलता है कि जूडी की फ्रीक्वेंसी जुपिटर से नहीं आ रही है बल्कि किसी और चीज से आ रही है। तो आखिर बच्चे और जूडी सब कहाँ पर है? और इसी टाइम पे एंट्री होती है फॉर्चुना की, यानी कि बीस से पच्चीस साल पुराना स्पेसशिप जिसके बारे में हर किसी ने सोच लिया था कि वो खत्म हो गया है, उसी के अंदर सारे बच्चे बैठ कर आए थे क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी कोई भी कैच नहीं कर पा रहा था। और बाकी बात रही ट्रांसपोर्ट जुपिटर की तो वो खाली था, असल के अंदर उसे ऑटो पायलट पे रख के उड़ाया गया था। फॉर्चुना आके जुपिटर से कनेक्ट हो जाता है, जिसके बाद में दरवाजा खुलता है और सारे बच्चे एक साल बाद में अपने पेरेंट्स से मिलते हैं। इन लोगों को इतनी ज्यादा खुशी थी जितनी की खुशी अब तक इन लोगों को कभी नहीं हुई थी। जब विल के बारे में पूछा जाता है कि आखिर विल कहाँ पर है, तब विल भी बाकी चीजों को मैनेज करके यहाँ पे पहुंच गया था। उस जुपिटर के अंदर विल भी नहीं था। अब इन लोगों के पास में ज्यादा टाइम नहीं था क्योंकि एलियन शिप जल्दी पता कर लेगी कि उस जुपिटर के अंदर कोई भी नहीं है। यहाँ पे डॉन वेस्ट भी जूडी से मिलता है। दोनों को पता चलता है कि दोनों को ही अलग अलग पोस्ट मिल चुकी है। मॉरिन यहाँ पे जूडी से पूछती है कि आखिर तुम लोगों को फॉर्चुना मिला कैसे, ये सब कैसे पॉसिबल हुआ? और तभी मॉरिन के सामने ग्रैंड कैली खड़ा था। मॉरिन को विश्वास नहीं होता कि आखिर ग्रैंड कैली जिंदा कैसे है, बीस साल बाद में वो लोगों के सामने खड़ा है। सभी लोगों को लगा था कि वो मिशन अनसक्सेसफुल रहा है और ग्रैंड कैली जरूर मारा गया है। तब ग्रैंड कैली कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, हम लोग स्लीपर चैम्बर्स में थे और फॉर्चुना बस स्पेस में घूम रहा था। अब ये सारी बातें करने के लिए इन लोगों के पास टाइम नहीं था, इसी कारण सभी अपने अपने जुपिटर्स के अंदर चले जाते हैं क्योंकि अब यहाँ पे एलियन स्पेसशिप का इंजन आ चुका था, रोबोट तो पहले से ही था। इसी कारण विल को कहा जाता है कि जितना जल्दी हो सके अपने रोबोट को कहकर टेलीपोर्टेशन स्टार्ट करवाओ ताकि ये सभी लोग इस बार तो अल्फा सेंटोरी पहुंच ही जाए। लेकिन विल यहाँ पे चोरी छुपे अपने रोबोट के पास पहुंचता है और उसे कहता है कि जब तुम टेलीपोर्ट का रास्ता खोलोगे तो उस समय तुम्हें सारे जुपिटर्स को जाने देना है और जैसे ही सारे जुपिटर चले जाएं तो तुम्हें और मुझे यहीं पे रुक जाना है और पीछे से तुम्हें उस दरवाजे को बंद करना है ताकि कोई भी एलियन स्पेसशिप उस टेलीपोर्टेशन को पार नहीं कर पाए। ऐसा इसलिए था क्योंकि उन सारे रोबोट्स की दुश्मनी विल रॉबिन्सन से थी और साथ ही साथ रोबोट्स को अपना इंजन भी वापस चाहिए था।
अगर एलियंस अल्फा सेंटोरी तक पहुंच जाते तो कोई भी खुशी खुशी नहीं रह पाता, यानी कि वहाँ पे भी हर जगह बर्बादी हो जाती। अब जब रोबोट्स आएंगे तो उन्हें विल रॉबिन्सन और साथ ही में एलियन स्पेसशिप का इंजन भी मिल जाएगा। विल कहता है कि रोबोट और मैं, हम दोनों मिलके एलियंस का सामना कर लेंगे। इसी के साथ में जाते हुए स्लीपिंग चैम्बर में से विल ने डॉक्टर स्मिथ का चैम्बर को रोक लिया था और उसके बाद विल डॉक्टर स्मिथ को उठा के बोलता है कि अब आपका काम आ गया है। डॉक्टर स्मिथ को लगा था कि शायद इस बार उसकी लैंडिंग अल्फा सेंटोरी में ही हुई थी, लेकिन इन्हें नहीं पता था कि यहाँ पे अभी भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। अब जैसा कि डॉक्टर स्मिथ का काम था सबको भटकाने का, तो यही काम वो जाके करती है। स्पेस सूट पहन के वो रॉबिन्सन के जुपिटर में ही थी और पूछती है कि आखिर मेरी जगह कौन सी है। मॉरिन को बिलीव नहीं होता क्योंकि उसने डॉक्टर स्मिथ का हेलमेट टूटा हुआ देखा था और आखिर वो तो इन सब लोगों के सामने मरी थी। तब जूडी बताती है कि ये मरी नहीं थी बल्कि ये बच्चों वाले जुपिटर के अंदर कूद गई थी। स्मिथ अब इन सब लोगों का ध्यान भटकाने लगती है कि अननोन प्लेनेट पे कैसे उसने बच्चों का ध्यान रखा, वो कैसे अब एक अच्छे इंसान में बदल गई है। असल के अंदर ये सब कुछ विल को यहाँ से भगाने का काम चल रहा था। विल कैसे तैसे करके फॉर्चुना के दरवाजे तक पहुंच गया था। ये सिर्फ एक आखिरी जुपिटर था जिसे कि टेलीपोर्ट वाले रास्ते से बस निकलना था, क्योंकि बाकी सारे के सारे जुपिटर यहाँ से निकल गए थे। इतनी ही देर के अंदर दो एलियन स्पेसशिप ने इनके जुपिटर के ऊपर अटैक कर दिया था। उसी समय विल ने जितनी भी आवाजें रिकॉर्ड करी थी वो बार बार में अपने जुपिटर से प्ले करने लगता है ताकि उसके साउंड से कुछ तो इफेक्ट हो, और आखिरकार में एक साउंड ऐसा निकलता है जिससे कि दो एलियन स्पेसशिप एक साथ में भिड़ जाती है। उससे हुए धमाके से सारे के सारे लोग एक साथ में हिल के नीचे गिर जाते हैं, विल भी नीचे गिर जाता है। तब जॉन आता है और विल को वहां से उठा के अपने जुपिटर के अंदर ले जाता है। अब विल को तो दूसरा काम करना था, लेकिन अपने पेरेंट्स से आखिर वो बच के कैसे जा पाता। बस कैसे तैसे करके ये लोग फुल स्पीड से इस जगह से निकलने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन तभी इन्हें पता चलता है कि उस टेलीपोर्ट वाले रास्ते के अंदर से एक एलियन स्पेसशिप इनके पीछे पीछे आ रहा है और अगर गलती से वो अल्फा सेंटोरी तक पहुंच गया तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। जॉन यहाँ पे रोबोट को एक आखिरी इंस्ट्रक्शन देता है कि कुछ भी करके हमें कोई से भी प्लेनेट पे ले जाओ, लेकिन अभी के अभी वो रास्ता बंद करो और हमें यहाँ से किसी दूसरी जगह पे ले जाओ। रोबोट ने ऐसा ही किया, वो टेलीपोर्टेशन को बंद कर देता है और किसी ऐसे प्लेनेट पे चला जाता है जिसके बारे में किसी को नहीं पता। ऊपर से इनके पीछे पीछे एलियन स्पेसशिप भी आ जाता है। जिन बाकी सारे लोगों की जान बची थी अपने अपने बच्चों के साथ में, ये सारे लोग अपने जुपिटर से अल्फा सेंटोरी को बिल्कुल सामने ही देख रहे थे। आखिर में बस इन्हें काउंटिंग करनी थी, लेकिन काउंटिंग के अंदर सिर्फ एक जुपिटर मिस था। जैसे कि रॉबिन्सन फैमिली हर बार फंसती है, वैसे भी एक बार फिर से इन लोगों की जान बचाने के लिए रॉबिन्सन फैमिली फंस गई थी। अब ये लोग जिस प्लेनेट के अंदर घुसे उस प्लेनेट के अंदर ये जुपिटर काम करना बंद कर गया था। काफी सारे इंजन डैमेज हो गए थे और ये लोग बस क्रैश लैंडिंग करने वाले थे। इन सब लोगों को इजेक्ट करना था। सीट पे बैठे हुए काफी सारे लोगों ने एक साथ में इजेक्ट किया, लेकिन मॉरिन और जूडी दोनों ही इजेक्ट नहीं कर पाए और अपनी अपनी चेयर्स पे फंस गए। ना तो ये उठ पा रहे थे, ना ही इजेक्ट कर पा रहे थे और इन लोगों के पास में कोई भी अलग चीज नहीं थी। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। लॉस्ट इन स्पेस के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे सारे जुपिटर अल्फा सेंटोरी के लिए निकल गए थे, लेकिन रॉबिन्सन फैमिली का जुपिटर एक अननोन प्लेनेट पे क्रैश करने वाला था। मॉरिन और जूडी को छोड़ के सभी के सीट ने इजेक्ट कर लिया था, लेकिन वो दोनों जुपिटर में ही अटक गए थे।
इसी के साथ एपिसोड नंबर फिफ्थ की शुरुआत होती है, जहाँ पे एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें छोटी मॉरिन दिखाई जाती है कि कैसे बचपन से ही उसे चांद पे पहुँचना था। आज नहीं तो कल वो बस एस्ट्रोनॉट बनना ही चाहती थी। सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होता है, जहाँ पे जूडी मॉरिन को उठाने की कोशिश करती है और चेक करती है कि कहीं उसे कोई बड़ी चोट तो नहीं लगी है। इसी के साथ हम पैनी और जॉन को देखते हैं, ये दोनों एक साथ में गिरे थे। जॉन अकेला एक तरफ गिरा था और इसी के साथ में विल और डॉक्टर स्मिथ दोनों एक साथ में गिरे थे। विल इस समय पेड़ पे अटका हुआ था और डॉक्टर स्मिथ नीचे थी। इतने बड़े एक्सीडेंट के बाद में डॉक्टर स्मिथ का कहना था कि क्या वो एलियंस भी बचे होंगे हमारे साथ में, और सीधा सीन यहाँ एलियन स्पेस शिफ्ट होता है। इतने बड़े क्रैश लैंडिंग के बाद में एक भी रोबोट मरा नहीं था और वो रोबोट फिर से विल रॉबिन्सन को ढूंढने के लिए निकल गए थे। यहाँ जूडी फ्यूल इंजन को चेक करने के लिए जाती है। यहाँ मॉरिन जब जूडी के साथ में थी तो उसने कहा था कि अच्छा हुआ कि वो जूडी के साथ में फंसी है, क्योंकि जूडी को कई सारी चीजों की अच्छी खासी नॉलेज है और ये दोनों अगर साथ रहेंगे तो यहाँ से जल्द ही बाहर भी निकल जाएंगे। मॉरिन जब सामने देखती है तो उसे पता चलता है कि जो उसके इजेक्शन सीट रॉकेट है वो असल के अंदर आर्म्ड है। मॉरिन की सीट के नीचे प्रोपेलेंट कैनिस्टर था जो कि अभी डैमेज हो चुका था। असल के अंदर ये एक लाइव माइन बन चुका था। अगर मॉरिन अपना वेट उस जगह से हटा लेती है तो वो सीट ब्लास्ट हो जाएगी। और उस समय जूडी इन सारी चीजों को देखते हुए पूछने लगती है कि अभी मुझे क्या करना चाहिए, मैं इसमें से क्या क्या चेक कर सकती हूँ और हम दोनों मिलकर इसका सामना कर लेंगे। जहाँ पे सीन पास्ट में शिफ्ट होता है, हम मॉरिन को देखते हैं जिसके पास में बहुत ही छोटी सी जूडी है। मॉरिन को कुछ समझ नहीं आता कि अभी वो जूडी को कैसे पालेगी। मॉरिन इस समय खुद के मॉम के पास आई थी जो कि बताती है कि कैसे मॉरिन के एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग का फर्स्ट पार्ट था जो कि वो क्लियर नहीं कर पाई है। जूडी के पैदा होने के बाद में शायद वो पजल्ड हो गई है कि आखिर उसे किसे चूज करना चाहिए। तब मॉरिन की माँ उसे समझाती है कि कुछ चीजें ऐसी होती है जो कि तुमसे ज्यादा शायद मैं जानती हूँ। रोते हुए जूडी को मॉरिन की माँ चुप करा देती है और फिर मॉरिन को बताती है कि कैसे स्पेस बहुत बड़ा है, लाइफ में कई सारे मिशन आएंगे, अगर अभी वो जूडी को संभाल ले तो आगे जाके शायद मॉरिन को और कई नई चीजें मिल जाएगी। ये बात मॉरिन को भी समझ में आ जाती है और वो एस्ट्रोनॉट बनने के सपने को वहीं ड्रॉप कर देती है, क्योंकि एस्ट्रोनॉट बनना कोई आम बात नहीं थी। अगर उस समय कोई हादसा हो जाता तो शायद जूडी अनाथ हो जाती। यहाँ अब सभी लोगों ने अपने अपने डिवाइसेस को हटा दिया था। इन कम्युनिकेशन डिवाइसेस को इसलिए हटाया गया था ताकि रोबोट्स इन्हें ट्रैक ना कर पाए। पैनी अपने पास में अपने फादर को देख के बहुत सेफ फील करती है कि अच्छा हुआ कि वो अपने फादर के साथ में है। हम यहाँ डॉन को देखते हैं जो अपनी डेबी के साथ साथ में आगे बढ़ता जा रहा था, लेकिन डेबी एकदम से डॉन को छुड़ा करके आगे भागने लगती है। डेबी का पीछा करते करते डॉन कहीं दूर तक आ गया था। सीन जब मॉरिन और जूडी पर शिफ्ट होता है तो इन्हें पता चलता है कि इजेक्शन स्पेस में से कुछ लिक्विड नीचे गिर रहा है, शायद कुछ लीक हो रहा है। लेकिन जूडी के चेक करने के बाद उसे पता चलता है कि ये तो किसी जानवर का सलाइवा है, यानी कि इन्हें इस प्लेनेट का कोई बहुत बड़ा जानवर निकल रहा है, वो भी जिंदा। इसी के साथ हम विल को देखते हैं जो कि पेड़ पे लटका हुआ था और उसे एक बैग चाहिए था। उस बैग को पाने के लिए विल काफी देर से मेहनत कर रहा था और स्मिथ समझा रही थी कि शायद ये बैग तुम्हारी जिंदगी से ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो हमें यहाँ से निकलना चाहिए। डेबी का पीछा करते करते जॉन एक ऐसी जगह पे पहुंच गया था जिस जगह पे हद से ज्यादा दलदल था। एक जगह तो जॉन का पैर फंस भी गया था दलदल में, लेकिन तभी जॉन के सामने वही रोबोट आ जाता है जो कि एलियन स्पेसशिप से निकला था। वो डॉन को पूरी तरीके से स्कैन करता है। हालांकि वो विल रॉबिन्सन नहीं था, इसी कारण ये रोबोट डॉन को नहीं मारने वाला था, लेकिन उसी समय पे डॉन ने खुद के पॉकेट में से एक नाइफ निकाल लिया था। रोबोट को ये चीज थ्रेटनिंग लगी, इसी कारण रोबोट ने डॉन को काफी दूर फेंक दिया उठा के। यहाँ पे जॉन ने काफी ऊंचाई पे जाके देखा कि इनका जुपिटर 20 किलोमीटर दूर है और उसके पास में फॉर्चुना गिरा है, तो इन लोगों को पहले फॉर्चुना तक जाना चाहिए और शायद रोबोट को ढूंढना चाहिए। इसके बाद ये लोग अलग अलग जगह पे जाके अपने फैमिली मेंबर्स को ढूंढ लेंगे। इन्हें फॉर्चुना मिल चुका था जिसकी इस समय लाइट्स बंद थी और ये सबसे अच्छी बात थी। चाहे कुछ भी हो जाए ये लाइट्स वापस से ऑन नहीं होना चाहिए। अगर ये लाइट्स एक बार भी ऑन हुई तो रोबोट्स इस बात का पता लगा लेंगे और फॉर्चुना को ट्रैक करके सीधा यहाँ आके इन लोगों को मार देंगे। तो पैनी यही कहती है कि चाहे कुछ भी हो जाए बस मुझे ये बात ध्यान रखनी है कि दो जिंदा तारों को हाथ नहीं लगाना है। आगे जाके इन्हें रोबोट मिल जाता है जो कि एक बड़ी सी आगे फंसा हुआ था। रोबोट मदद मांगता है। जॉन और पैनी दोनों मिलके वहाँ से सामान हटाने लगते हैं और रोबोट की ऐसी हालत देख के पैनी रोबोट के पास बैठ जाती है और कहती है कि अच्छा हुआ जो तुम्हें विल मिला था। विल ने भी तुम्हें इसी सिचुएशन से निकाला था। उसने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बताया लेकिन कभी ये नहीं बताया कि आखिर उसने तुम्हें बचाया कैसे। अच्छा हुआ जो उस दिन तुम्हें विल ही मिला, अगर मैं मिलती तो शायद तुम्हें बचा भी नहीं पाती। पैनी रोबोट से कहती है कि क्या तुम मुझे बता सकते हो कि विल ने आखिर तुम्हारी जान कैसे बचाई। रोबोट इस समय काफी ज्यादा इंजर्ड था लेकिन उस समय भी उसने पैनी के बेल्ट पे इशारा किया। पैनी के बेल्ट के अंदर एक ऐसा थ्रेड था जो कि वायर से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। पैनी इस वायर को जॉन को दिखाती है। जॉन जैसे इस वायर को देखता है तो कहता है कि ये चीज मुझे क्यों नहीं याद आई। इसी के साथ हमें पता चलता है कि इस प्लेनेट के अंदर एक ऐसा वॉर्म था जो कि चलता चलता तारों के ऊपर तक पहुंच चुका था। मॉरिन और जूडी मिलके एक और प्लानिंग करते हैं कि क्यों ना ये लोग मिलके फ्यूल चैनल को ओपन कर दे। इससे निकलने वाला धक्का इस क्रीचर को ऐसे लगेगा कि मानो किसी ने पंच मारा है और शायद ये जुपिटर को उगल देगा। जूडी को ये चीज करनी नहीं आती थी। मॉरिन जूडी को समझाने से पहले ही बोलती, काश मैं यहाँ पे फंसी हुई नहीं होती, ये काम बस एक मिनट का था और मैं अब भी कर लेती। लेकिन अब जब मॉरिन ये काम नहीं कर पाती तो वो जूडी को ही समझाती कि उसे कैसे थ्रस्टर ओपन करना है। एक लाइन ओपन कर दी जाती है और उसके बाद में जब दूसरी लाइन ओपन करनी थी तो ये सब जूडी को फील करके करना था, लेकिन उसमें से निकला हुआ पावर इस तरीके से नहीं निकला था जिससे कि इस बड़े से एनिमल को फील हो सके। असल के अंदर सारा फ्यूल लीक हो चुका था जो कि पाइप्स के अंदर था, इसी कारण ये प्रोसीजर वापस से नहीं हो सकता था। मॉरिन एक बार फिर से अपने पास्ट में चली जाती है जो कि इस समय भी अपने सपनों के बारे में सोच रही थी और चांद को देख के उसे लगता है कि क्या वो कभी वहाँ पे पहुंच भी पाएगी या शायद उसका सपना अधूरा रह जाएगा। लेकिन फिर वो जूडी के पास आके उससे ही बातें करने लगती है कि ये बहुत स्पेशल बच्ची है, ये कुछ भी कर सकती है क्योंकि वो मॉरिन की बेटी है, उसने बहुत फाइट करी है। धीरे धीरे करके जुपिटर के अंदर बहुत ज्यादा अंधेरा होने लग गया था। मॉरिन जब जूडी को देखने के लिए भेजती है तो जूडी बताती है कि ऑलमोस्ट वो हाफ जुपिटर निगल चुका है। इसी कारण मॉरिन जूडी को यहाँ से जाने के लिए कहती है और कहती है कि मैं जिंदा बचूं या नहीं बचूं लेकिन तुम्हें यहाँ से निकल जाना चाहिए। सीन यहाँ विल रॉबिन्सन और डॉक्टर स्मिथ पे शिफ्ट होता है जो कि अभी भी उसे बैग को लेने के लिए लटक रहा था। डॉक्टर स्मिथ को पता चल गया था कि उस बैग के अंदर स्कल है जो कि विल रॉबिन्सन अपने पुराने प्लेनेट से अपने साथ ले आया था। डॉक्टर स्मिथ के पूछने पे विल बताता है कि ये उसके आगे बहुत काम आएगा, इसी कारण ये बैग उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर स्मिथ समझाती है कि तुम्हें अपनी जान की बाजी ऐसे ही नहीं लगानी चाहिए, तुम अल्फा सेंटोरी में रहना डिजर्व करते हो। हालांकि मैंने तो बहुत पाप किए हैं लेकिन तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, इवन तुम क्या तुम्हारी पूरी फैमिली डिजर्व करती है।
एक बार के लिए तो विल भी ये सोचता है कि क्या ये बैग उसके लिए अपनी जान से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि कैसे जॉन और पैनी मिलके उस वायर से रोबोट के अंदर लगे हुए रॉड को काट रहे थे और तभी उस वॉर्म ने आके दो लाइव तारों के ऊपर चढ़ने से उन तारों को जोड़ दिया। पूरे फॉर्चुना के अंदर इलेक्ट्रिसिटी रन करने लगी। देखते ही देखते फॉर्चुना ऑन हो गया और इसके बारे में सबसे पहला इंडिकेशन रोबोट्स को पता चला। जॉन काफी तेजी से किसी वायर को तोड़ने की कोशिश करता है कि किसी भी वायर से बस ये इलेक्ट्रिसिटी बंद हो जाए। पैनी भी यहाँ पे कई सारी चीजें देखती है जहाँ उसे सामने वाली स्क्रीन पे काफी पुरानी रिकॉर्डिंग दिखाई देती है, जिसके अंदर उसे रोबोट्स दिखाई देते हैं जो कि फॉर्चुना के अंदर पहले भी आ रखे थे। वो जॉन को बताती है, लेकिन जॉन इस समय बहुत बिजी था, इस कारण वो हार्ड ड्राइव निकाल लेता है और कहता है कि इसे हम बाद में भी देख सकते हैं। पैनी कहती है कि रोबोट्स यहाँ पे कब तक पहुंच जाएंगे। तब जॉन बताता है कि मेरी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग 10 से 15 मिनट के अंदर वो रोबोट यहाँ पे पहुंच जाएंगे। जूडी यहाँ पे इस जानवर के सलाइवा को टेस्ट करती है, जहाँ उसे पता चलता है कि सलाइवा के अंदर हाइड्रोकोनियन की काफी ज्यादा परसेंटेज है। ये जानवर असल के अंदर सांप जैसा है जो कि जुपिटर को जिंदा ही निगल रहा है। इस समय जुपिटर के अंदर प्लेन हाइड्रोपेरोक्साइड बहुत सारा पड़ा था। अगर इसी केमिकल को हाइड्रोकोनियन के अंदर मिक्स कर दिया जाएगा, इस केमिकल को ये जानवर बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और वो बहुत जोर से उल्टी करेगा। इसी के साथ सीन यहाँ पे पास्ट में शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पे जूडी बचपन के अंदर दिखाई जाती है, जिसे कि बचपन से ही काफी सारी चीजें सिखा दी गई थी। पैनी जूडी को छेड़ा करती थी कि वो डॉक्टर बनेगी, लेकिन जूडी को भी साइंटिस्ट ही बनना था। तब मॉरिन आके जूडी से कई सारे क्वेश्चंस करती है, जिसके जवाब जूडी बिल्कुल सही देती है। तब मॉरिन बताती है कि जूडी सिर्फ साइंटिस्ट नहीं बल्कि स्पेस में जाके डॉक्टर भी बन सकती है। इसका मतलब है कि उसके दोनों ही काम पूरे हो जाएंगे। वो जूडी है, वो कुछ भी कर सकती है। यही सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होता है, जहाँ पे जूडी अपने आप को देखती है और खुद के शोल्डर को फील करने पे उसे पता चलता है कि उसे फ्रैक्चर हो चुका है। लेकिन अब जब उसकी मॉम के साथ में उसकी कई सारी एक्सपेक्टेशंस हैं, तो जूडी खुद के फ्रैक्चर को साइड में रख के अपने काम पे फोकस करती है। दूसरी तरफ जॉन की टेंशन बढ़ती ही जा रही थी। इसी कारण पैनी को लगता है कि जॉन का ध्यान हटाना वहाँ से बहुत जरूरी है। पैनी अपने फादर से आलतू फालतू बातें करने लगती है। वो लियम और विजय के बारे में बताती है, उनके नेचर के बारे में बताती है और पूछती है कि मुझे उन दोनों में से किसे चूज करना चाहिए। लेकिन कुछ ही देर के अंदर जॉन को पता चल जाता है कि पैनी उसके साथ में क्या ट्रिक अपना रही है ताकि उसका ध्यान हट जाए और वो दोनों परेशान होने की बजाय रोबोट को जल्दी वहाँ से छुड़ा ले। और इसी के साथ हमें ये भी पता चलता है कि रोबोट भी बड़े इंटरेस्ट के साथ में ये पूरी बात सुन रहा था। उसके लेफ्ट राइट फेस को होते हुए देख के हम कह सकते हैं कि रोबोट इस फैमिली कन्वर्सेशन का हिस्सा था। हालांकि वो ये जरूर कहना चाहता होगा कि भाई तुम लोग अपनी बात बाद में करो, पहले इस रॉड को काटो। और आखिरकार रॉड को काट दिया जाता है। यहाँ पे जूडी एक बहुत बड़े से बॉटल के अंदर और तीखे से भाले के अंदर उस लिक्विड को बना के लेके आई थी, जिसे कि वो इस जानवर की मोटी सी खाल के अंदर डालना चाहती थी। काफी प्रेशर लगाने के बाद में भी जूडी से प्रेशर नहीं लग रहा था और ये बात मॉरिन को समझ आ जाती है। तब जूडी को कहती है कि आखिर तुम्हें क्या हुआ है। तब जूडी रोती हुई बोलती है कि मुझे फ्रैक्चर हुआ है, लेकिन आपको इससे क्या मतलब है, आपको तो हमेशा मैं परफेक्ट चाहिए थी, आप मुझसे बहुत एक्सपेक्टेशन करती हैं, तो मैं आखिर आपको गलत कैसे साबित कर सकती हूँ। आपने मेरे कारण एस्ट्रोनॉट की ट्रेनिंग छोड़ दी और ये बात आपने कभी हमें बताना भी जरूरी नहीं समझी। मैं हमेशा से वही करती थी जो आप कहना चाहती थी, जो आप मुझे बनाना चाहती थी।
जूडी इस बात से भी गुस्सा थी कि मॉरिन ने कभी उसे बताया नहीं कि वो एस्ट्रोनॉट बनना चाहती थी और साथ ही साथ जूडी इस बात से भी परेशान थी कि जैसा जैसा मॉरिन ने उसे कहा है, जूडी को हमेशा वैसा ही करना पड़ा है। आखिर में जूडी हार जाती है और नीचे गिर जाती है और वो कुछ भी नहीं कर पाती। तब जूडी को आइडिया आता है कि अब उसे फाइनल क्या करना है। वो बेसमेंट के अंदर जाके उसी बॉक्स को ढूंढती है जिसके अंदर विल, पैनी और विजय एक बार स्पेस के अंदर ट्रेवल कर रहे थे और डॉन वेस्ट ने आके उन्हें अपने जुपिटर में ले लिया था। यानी कि ये बॉक्स किसी भी बड़े धमाके को या फिर स्पेस में रहने वाले एनवायरनमेंट को भी सह सकता था। मॉरिन को डर तो लगता है, लेकिन फिर भी वो जूडी के ऊपर बिलीव करती है। जूडी मॉरिन की सीट पे थर्मल पेस्ट लगा देती है ताकि एक से दो सेकंड का मॉरिन को भागने का टाइम मिल सके। मॉरिन भाग के सीधा बॉक्स में आ जाती है और तभी वहाँ पे बहुत बड़ा धमाका होता है। उस धमाके के कारण ये जानवर उल्टी कर देता है, जिससे जुपिटर काफी दूर जाके गिरता है। बॉक्स खुलने पे हमें पता चलता है कि इन दोनों को चोट बिल्कुल भी नहीं लगी है, ये दोनों बिल्कुल सेफ हैं। जूडी वापस से अपने काम पे लगने वाली थी, लेकिन इस बार मॉरिन उसे सुला देती है और कहती है कि तुम्हें शायद अब रेस्ट करना चाहिए, आगे का काम मैं देख लूंगी। जिसके बाद सीन यहाँ विल पे शिफ्ट होता है, जो कि ऑलमोस्ट बैग तक पहुंच ही गया था और एक सेकंड के बाद वो बैग गिर जाता है, यानी कि विल की इतनी सारी मेहनत बर्बाद। लेकिन उस बैग को बचाने वाला और कोई नहीं बल्कि रोबोट था। रोबोट ने विल के बैग को गिरने से बचा लिया था और विल और रोबोट दोनों ही बहुत खुश थे। अब ये सभी लोग अपने जुपिटर की तरफ जाने लगते हैं ताकि जितना जल्दी हो सके ये लोग मॉरिन और जूडी तक पहुंच जाएं। जाने से पहले विल अपनी टूटी हुई वॉच को भी अपने साथ ले जाता है, क्योंकि उसे पता था कि उसने उस वॉच के अंदर कई सारी चीजें रिकॉर्ड कर रखी थी जो कि एंड टाइम पे उसके बहुत काम आएगी। लास्ट सीन में हमें डॉन वेस्ट दिखाया जाता है, जिसे कि डेबी ने वापस उठाया था। डॉन वेस्ट मरा नहीं था बल्कि बस इंजर्ड था। साथ ही साथ रोबोट्स अपने मेन रोबोट के पास में जाके वही स्कैनिंग दिखाते हैं जो कि डॉन वेस्ट की करी गई थी। अब डॉन वेस्ट की स्कैनिंग से इन रोबोट्स को क्या पता चलता है ये तो गाइस हमें नेक्स्ट एपिसोड में पता चलेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा। Lost in Space के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे रॉबिन्सन फैमिली जो कि अननोन प्लेनेट पे फंसी हुई है वो सभी अब एक एक करके आपस में मिलने वाले थे। जूडी और मॉरिन को एक बहुत बड़े जानवर ने निकलने के बाद उन्हें जिंदा छोड़ दिया था। इसी के साथ में डॉन वेस्ट को एक रोबोट ने स्कैन किया था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सिक्स की शुरुआत होती है। मॉरिन और जूडी अब इस जुपिटर को रिपेयर करने में लगे हुए थे और तभी इनको आवाज आने लगती है मानो कि इनके जुपिटर के अंदर कोई अटैक करने के लिए आ रहा हो। लेकिन इस समय रोबोट था जिसने कि दरवाजे को काट के अलग कर दिया था, जहाँ से जॉन, पैनी, विल और डॉक्टर स्मिथ निकल के आते हैं। ये सभी लोग एक दूसरे को जिंदा देख के बहुत खुश थे, लेकिन इसी के साथ अब इनको वापस से अल्फा सेंटोरी निकलने के लिए जुपिटर को रिपेयर करना पड़ेगा, जिसके लिए सभी को अलग अलग ड्यूटीज दी जाती है। लेकिन अगर इन्होंने जुपिटर को सही करने से पहले ही उसके इंजन स्टार्ट कर दिए तो रोबोट्स को इनके जुपिटर के बारे में पता चल जाएगा और इन लोगों के जाने से पहले ही वो इन लोगों पे अटैक कर देंगे। पैनी को फिल्टर साफ करने का काम मिला था जिसमें जूडी उसकी हेल्प करती है। मॉरिन स्मिथ को अपने साथ चलने के लिए कहती है। यहाँ पे जॉन को फील हो रहा था कि मानो उसे विल से बात करनी चाहिए। इसी के साथ में रोबोट को रूफ को वापस रिपेयर करने का काम दिया जाता है। मॉरिन और स्मिथ यहाँ पे वेंटिलेशन फिल्टर साफ कर रहे थे ताकि अगर ये लोग वापस से स्पेस में पहुंचे तो वेंटिलेशन में कोई प्रॉब्लम ना हो। असल के अंदर मॉरिन को बस स्मिथ से बात करनी थी क्योंकि एक साल बच्चों के साथ में सिर्फ स्मिथ ही थी, तो आखिर उन सबने ऐसा नया क्या किया या क्या उन लोगों को कभी माँ की जरूरत पड़ी। तब यहाँ पे स्मिथ हर एक बच्चे के बारे में बताती है कि कैसे पैनी एक लव ट्रायंगल के बीच में फंसी थी जो कि विजय और लियम के बीच में था। जूडी हर समय कैप्टन बनने में बिजी थी और जब डॉक्टर स्मिथ यहाँ विल का नाम लेती है तो अपने आप ही चुप हो जाती है, क्योंकि डॉक्टर स्मिथ को विल के बारे में पता था कि आगे जाके वो कोई ना कोई काम जरूर करने वाला है, यानी कि वो इन लोगों को छोड़ के रोबोट से अकेला लड़ने के लिए जाएगा। इसी कारण वो मॉरिन को कुछ नहीं बताती। स्मिथ मॉरिन को कहती है कि विल बस बड़ा हो रहा है और इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए। जॉन अपने साथ में विल को थोड़ा बाहर ले आया था कि चलो डॉन वेस्ट को हमें ढूंढना चाहिए। जॉन अपने साथ में विल को इसलिए बाहर लेकर आया था क्योंकि वो उसे बात करना चाहता था। विल बड़ा खोया खोया सा लग रहा था और ऐसा लगता है कि विल को शायद एक फादर की जरूरत होगी। जॉन कहता है कि तुम्हारा एक साल कैसा बीता, मुझे पता है कि हम काफी समय से ट्रेवल कर रहे हैं और हमारे बीच में डिस्टेंस और गैप बढ़ता ही जा रहा है, लेकिन मेरा तुमसे प्रॉमिस है कि अल्फा सेंटोरी जाने के बाद ये सारा गैप खत्म हो जाएगा, हम दोनों के बीच में वापस से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग स्टार्ट हो जाएगी। वो सारी चीजें जो कि अब तक नहीं हुई है या फिर होनी चाहिए थी वो हम अल्फा सेंटोरी में जाके वापस से स्टार्ट करेंगे। लेकिन मन ही मन विल को पता था कि शायद वो अपने फादर के साथ ऐसे मोमेंट्स जी ही नहीं पाएगा, लेकिन फिर भी वो उन्हें नॉर्मल रखने के लिए बोलता है कि हम वहाँ जाके काफी सारी नई चीजें साथ साथ करेंगे। इन दोनों को डॉन वेस्ट मिल जाता है। यहाँ हमें पता चलता है कि विल रोबोट से मिलने के लिए आता है और उसे कहता है कि मेरी फैमिली को मेरी बहुत ज्यादा जरूरत है, इस टाइम पे हम कोई भी नया प्लान एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, अगर हमें एलियन रोबोट से लड़ना भी हुआ तो हम कभी और सोचेंगे, अगर एक बार अल्फा सेंटोरी हम लोग पहुंच जाएंगे तो इस जंग को शायद खत्म ही कर दे, लेकिन अभी हमारी फैमिली को हम दोनों की ही जरूरत है। मॉरिन यहाँ पे इंजन चेक कर रही थी, जिसे चेक करने के लिए उसे गैजेट की जरूरत लग रही थी और ये प्रोसेस करने में कुछ टाइम लग रहा था। इसी समय यहाँ जॉन पहुंच जाता है जो कि मॉरिन से बात करके बहुत खुश था कि आखिरकार इनकी फैमिली एक बार वापस से साथ में है, कोई भी बच्चा अलग नहीं है और ये लोग अल्फा सेंटोरी बिल्कुल सेफली पहुंच जाएंगे। इसी के साथ में जॉन एक क्लिप दिखाता है मॉरिन को जो कि उन्हें फॉर्चुना से मिली थी। हालांकि स्ट्रेंज बात ये थी कि फॉर्चुना के अंदर किसी भी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन यानी कि navigation, soft drives, pen drives में डेटा, लोकेशंस, कुछ भी चीज इन्हें नहीं मिली थी, यानी कि हर एक चीज डिलीट कर दी थी। अगर सिर्फ बाकी था तो वो कैमरे की क्लिप्स थी जिसकी हार्ड ड्राइव ये अपने साथ ले आए थे। क्लिप देखने के बाद मॉरिन को बिलीव ही नहीं होता कि यहाँ पे एक रोबोट घूम रहा है जिसने ग्रैंड कैली को स्कैन किया है और ये आज से चार से पाँच साल पुरानी क्लिप है, लेकिन आखिर उसने ग्रैंड कैली को कुछ किया भी नहीं और फॉर्चुना से पूरा डेटा भी डिलीट हो गया और ये एकदम एग्जैक्ट वही डेट थी जिसके कुछ दिनों बाद में एलियंस अर्थ पे पहुंचे थे। सीन यहाँ डॉन वेस्ट पे शिफ्ट होता है जो कि अपनी डेबी यानी कि मुर्गी के साथ में एक बार फिर से जुपिटर में पहुंच गया था। सारे बच्चे डॉन वेस्ट से मिलते हैं और डॉन वेस्ट अपनी कहानियां सुनाना शुरू करता है कि कैसे उसका शूज इस प्लेनेट पर रहने वाले दलदल ने खा लिया था और उससे बड़ी बात ये हुई कि एक रोबोट ने डॉन वेस्ट को पूरा स्कैन किया, लेकिन उससे बड़ी बात ये थी कि उस रोबोट ने डॉन वेस्ट को मारा नहीं, बल्कि मानो उसे कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए हो और वो इन्फॉर्मेशन लेके रोबोट वहाँ से चला गया हो। अब यहाँ से मॉरिन और जॉन को हर बात क्लियर होना शुरू होती है कि आज से पाँच साढ़े पाँच साल पहले ही एलियंस ने ह्यूमन से कनेक्ट कर लिया था, यानी कि ह्यूमन से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आज से पाँच साल पहले मिल चुकी थी। स्केयरक्रो बेन एडलर से पहली बार नहीं मिला था, बल्कि सार ग्रैंड कैली से पहली बार मिला था। वहाँ से एलियंस को फॉर्चुना के बारे में पता चला, जैसे कि हम लोगों के लिए एलियन स्पेसशिप एक स्टार के जैसे था, वैसे ही एलियंस के लिए फॉर्चुना एक क्रिसमस स्टार के जैसे था। इसी कारण वो सारे लोग फॉर्चुना पे पहुंचे, वहां से सारा डेटा कलेक्ट किया। ग्रैंड कैली को स्कैन करने के बाद उन्हें अर्थ के बारे में पता चला। आखिर इन सब बातों से डॉन वेस्ट का क्या लेना था? इन सब बातों से डॉन वेस्ट का ये लेना देना था क्योंकि डॉन वेस्ट ही वो पहला आदमी था जो कि अल्फा सेंटोरी पे रेजुलेट का क्रू मेंबर बन के गया था। यानी कि एनवायरमेंट में से कुछ ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो कि आपकी बॉडी पे हमेशा रहते हैं। रोबोट्स इतने एडवांस टेक्नोलॉजी के थे कि उन्होंने डॉन वेस्ट को स्कैन करके अल्फा सेंटोरी के बारे में पता कर लिया है। अब ये सभी लोग सोचते हैं कि आखिर अब इन रोबोट्स का करना क्या है। सब अपना अपना आइडिया देते हैं। सबसे पहले हमें अल्फा सेंटोरी वालों को वार्न करना पड़ेगा कि वहाँ पे रोबोट्स आने वाले हैं। कुछ का कहना था कि हमें उन्हें यहीं रोक देना चाहिए था और कुछ का कहना था कि हम उन्हें अल्फा सेंटोरी में भी रोक सकते हैं, लेकिन अगर एक बार रोबोट्स अल्फा सेंटोरी में आ गए, क्योंकि हम उनका मुकाबला कर ही नहीं सकते, एक रोबोट आने के बाद वो अपनी पूरी आर्मी को अल्फा सेंटोरी बुला लेंगे, जिसके बाद वहाँ भी एक जंग छिड़ जाएगी। लेकिन विल को समझ आ गया था कि अब उसे क्या करना है, अब उसे ये लड़ाई यहीं पे खत्म करनी है। वो बेसमेंट में जाता है, चैरिट शुरू करता है और उसे अपने कुछ पुराने दिन याद आते हैं कि कैसे उसे बिल्कुल शांत तरीके से चैरिट को चलाना है। लेकिन गाड़ी चलाने से पहले उसे रोबोट रोक लेता है। विल बाहर आने के बाद रोबोट को समझाता है कि इस लड़ाई में तुम मेरे साथ नहीं जा सकते हो, हर बार तुम मुझे नहीं बचा पाओगे, इस बार मुझे अकेले जाने दो और ये लड़ाई मैं खत्म करके लौटूंगा। अगर तुम्हें फैमिली की इतनी ही परवाह है तो तुम मेरी फैमिली के साथ रुको, अगर कुछ भी होता है तो तुम्हें उनका ख्याल रखना और उन्हें अल्फा सेंटोरी तक पहुंचाना है। अब यहाँ पे डॉक्टर स्मिथ, जिसने की सबसे लास्ट में अपना आइडिया दिया था जो कि बहुत ही बकवास था, वो कहती है कि अब जब हमारे पास में एलियन इंटेलिजेंस का इंजन है तो हमें यहाँ रुकने की जरूरत ही क्यों है और हम अल्फा सेंटोरी भी क्यों जाए सबको मुसीबत में डालने के लिए। हम किसी ऐसे प्लेनेट पे जा सकते हैं जहाँ पे हम जिंदा रह सके। जिस कारण जॉन को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो स्मिथ को कहता है कि हम पीछे मुड़ के कहीं नहीं जाएंगे, अगर ये रोबोट्स अल्फा सेंटोरी पहुंच गए तो वो हर एक इंसान को मार डालेंगे। जिसके बाद स्मिथ वहां से चली जाती है और पेनी रोबोट को कहती है कि तुम आसपास रहते हो तो हमें बहुत अच्छा लगता है, मानो कि हमें बहुत सेफ फील होता है। डॉक्टर स्मिथ जाके सीधा विल के पास पहुंचती है बात करने के लिए, लेकिन तब तक विल उस कमरे से जा चुका था और स्मिथ यहाँ पे विल की आखिरी रिकॉर्डिंग देखती है कि वो रोबोट से बात करने के लिए गया है। यहाँ पे हम विल के चैरिट में देखते हैं कि कैसे उसने ट्रैकिंग सिस्टम बंद कर दिया है ताकि उसके चैरिट को कोई भी ट्रैक ना कर पाए। रोबोट्स का ध्यान खींचने के लिए विल ने काफी तेज म्यूजिक भी स्टार्ट कर दिया था और अब तक रोबोट का ध्यान विल पे आ चुका था। अब जब सारे लोग जुपिटर के अंदर थे तो डॉन का कहना था कि ये रोबोट्स अल्फा सेंटोरी तक पहुंचे उससे पहले हमें उनसे यही लड़ना पड़ेगा। लेकिन मॉरिन का कहना था कि हमारे पास ना तो इतने अच्छे इंस्ट्रूमेंट है कि हम उनसे लड़ सके और वो कुछ ही देर के अंदर टेक ऑफ करने ही वाले होंगे। लेकिन तभी बात निकल के आती है कि जॉन को आखिर रोबोट्स ने कितनी देर पहले स्कैन किया होगा, एक घंटे पहले, तो अब तक तो एलियन स्पेसशिप को यहाँ से निकल जाना चाहिए था, लेकिन अभी भी वो यहाँ पे रुकी हुई क्यों है। जूडी कहती है कि जैसे हमारा जुपिटर क्रैश हुआ था तो हो सकता है कि कहीं उनकी स्पेसशिप भी डैमेज हुई होगी और वो उसी को ठीक कर रहे होंगे, इसका मतलब है कि वो किसी भी समय लॉन्च कर सकते हैं। तब मॉरिन कहती है कि नहीं, उन्हें ये नहीं चाहिए बल्कि उन्हें कुछ और चाहिए। ये सभी एकदम से विल के बारे में बात करने लगते हैं कि इन रोबोट्स का हमेशा से ही विल से पंगा रहा है और तब इन्हें पता चलता है कि विल जुपिटर में नहीं है। सभी भाग के जब विल के रूम में पहुंचते हैं तो वहाँ स्मिथ पहले से ही बैठी थी जिसके हाथ में कैमरा था और उसमें रिकॉर्डिंग चल रही थी। मॉरिन कहती है कि विल कहाँ है? स्मिथ कहती है कि वो यहाँ पे नहीं है और वो यहाँ से चला गया है। मॉरिन कहती है कि क्या कह रही हो आखिर? जब मॉरिन खुद अपनी आंखों से वीडियो देखती है कि विल रिकॉर्डिंग करके गया है कि वो रोबोट से बात करने के लिए गया है और जो भी है वो खत्म करके ही लौटेगा, तो ये चीज देख के मॉरिन को बहुत गुस्सा आता है और उसे समझ में नहीं आता कि आखिर इस लड़के ने ऐसा क्यों किया। दूसरी तरफ हम विल को देखते हैं जो कि बस रोबोट्स के पास में पहुंचने वाला था। अब यहाँ पे बाकी सारे फैमिली मेंबर विल को ढूंढने के लिए बस भागते हैं, लेकिन मॉरिन जॉन को रोकती है कि चैरिट तो विल ले गया है तो तुम आखिर उड़ के जाओगे या फिर पैदल जाओगे। तब जाके ये लोग फाइनल करते हैं कि ये लोग अब बिल्कुल भी नहीं रुकेंगे रोबोट्स को अपनी तरफ ध्यान खींचने के लिए, ताकि रोबोट्स का ध्यान अगर इनकी तरफ भी आता है तो विल सेफ हो जाएगा। इसी कारण ये पूरे जुपिटर के इंजन स्टार्ट कर देते हैं और उसके बाद में जुपिटर से विल को ढूंढेंगे। यहाँ पे विल उतर चुका था चैरिट से, जिसके आसपास रोबोट्स आ चुके थे। यहाँ पे जुपिटर के अंदर बैठा हुआ हर एक फैमिली मेंबर विल को ढूंढने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ट्रैकिंग सिस्टम ऑफ होने के कारण चैरिट को नहीं ट्रैक किया जा सकता था। इसी के साथ सीन यहाँ फ्लैशबैक में शिफ्ट हो जाता है, जिस समय रोबोट को बंदी बना लिया था सार ने, और सार रोबोट से पूछने की कोशिश करता है कि आखिर तुम हमारे रूल्स क्यों नहीं फॉलो करते हो, जैसे हम प्रोग्राम किए गए हैं तुम्हारा प्रोग्राम भी वैसा क्यों नहीं है, आखिर तुम्हारा प्रोग्राम किसने चेंज किया, विल रॉबिन्सन ने, उसने ऐसा आखिर क्या किया। तब रोबोट बस यही कहता है कि विल रॉबिन्सन ने रोबोट की प्रोग्रामिंग चेंज नहीं करी है। जिसके बाद में रोबोट अपने दिल पे हाथ रख लेता है और सार इसी कारण बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है कि तुम्हारी जिसने प्रोग्रामिंग चेंज करी है उसे मरना पड़ेगा। लेकिन रोबोट का कहना था कि उसने सिर्फ खुद के दिल की बात मानी है, लेकिन सार को लगता है कि विल ने उसकी प्रोग्रामिंग चेंज करी है इसलिए वो एक मास्टर है और मास्टर्स को जिंदा रहने का हक नहीं है। इसी कारण सार विल के रोबोट के ऊपर बहुत बुरी तरीके से अटैक करता है और उसके दिल वाले पार्ट को इंजर्ड करके वहाँ से चला जाता है। यही दुश्मनी सार की विल से थी कि उसको विल को जिंदा रखना ही नहीं था। यहाँ विल अब हीरो बन के सार के सामने चला गया था, जहाँ से सार ने अपने दो रोबोट्स को भेज दिया। अब यहाँ पे विल बोलना शुरू करता है कि देखो हर रोबोट की प्रोग्रामिंग चेंज करी जा सकती है, जिस समय मुझे रोबोट पहली बार मिला था तो वो भी तुम्हारे जैसा ही था, जो उसे अच्छा लगा उसने वही चूज किया। तुम्हें जिसने बनाया होगा ये सुन के तुम्हें बहुत दुख होगा कि वो एलियन मर गया है, लेकिन अगर तुम भी अपने आप के अंदर सही सोचने लगो तो तुम्हारी प्रोग्रामिंग भी चेंज हो जाएगी। विल अपने बैग से वही स्कल निकालता है उस एलियन का जिसने की रोबोट को बनाया था। विल पूछता है कि तुम्हें बुरा लग रहा होगा ना ये जानकर कि तुम्हें जिसने बनाया है वो मर गया होगा। जब सार अपने दिल पे हाथ रखता है तो विल यहाँ पे दिल के बारे में बताना शुरू करता है कि दिल कितना अच्छा होता है, हमें उसकी बात माननी चाहिए। लेकिन ये सार था, विल की बहुत बड़ी गलती ये थी कि वो उसे एक अच्छा रोबोट मान रहा था। सार के हाथ में जो स्कल था उसने उसका चूरा कर दिया और बताया कि उसी ने ही अपने मास्टर को मारा है और वो विल को भी मारना चाहता है क्योंकि विल भी एक मास्टर है, क्योंकि उसने एक रोबोट को पूरी तरीके से चेंज कर दिया है। विल यहाँ समझाने की कोशिश करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, उसने रोबोट की प्रोग्रामिंग नहीं चेंज करी है और सार भी उसे ना मारे, लेकिन सार ये बात बिल्कुल नहीं सुनता और यही डेंजर अब रोबोट ने भी फील कर लिया था। इतनी देर के अंदर जॉन और डॉन ने भी जुपिटर से सार को ढूंढ लिया था। ये लोग जुपिटर रोक के सीधा विल को बचाने के लिए भागते हैं, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी। सार मास्टर को जिंदा नहीं रखना चाहता था, इसी कारण उसने विल को वहीं पे अपने तीखे वेपन से मार डाला था। यानी कि मास्टर खत्म तो उसकी प्रोग्रामिंग भी खत्म। सार को लगा था कि रोबोट बदल जाएगा और अब वो उसकी बात मानेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। यहाँ सारे फैमिली मेंबर विल को बचाने के लिए भागते हैं और रोबोट गुस्से के अंदर आके सार के दो रोबोट्स को वहीं जान से मार देता है। लेकिन इन सब चीजों से ये लोग विल को नहीं बचा पाए।
विल की हालत बहुत ज्यादा खराब थी और बैकग्राउंड के अंदर चल रहा था कि कैसे वो अपने फैमिली मेंबर से बहुत ज्यादा प्यार करता है और एक दिन वो हर चीज ठीक कर देगा। जो गलती उससे हुई है वो गलती विल खुद सुधारेगा। अब तक फैमिली मेंबर विल को उठा के जुपिटर के अंदर ले आए थे। जॉन से ये चीज देखी ही नहीं जा रही थी, इसी कारण वो कमरे से बाहर चला जाता है। यहाँ जूडी को पता चलता है कि पल्स अभी भी चल रही है। जॉन इतने ज्यादा गुस्से में था कि वो रोबोट के ऊपर हाथ उठाता है, लेकिन रोबोट का यहाँ पे क्या होने वाला था कि आखिर रोबोट को विल की जान बचानी चाहिए थी। विल को इस समय ओपन हार्ट सर्जरी की बहुत ज्यादा जरूरत थी, लेकिन जूडी के पास इतने इंस्ट्रूमेंट नहीं थे कि वो ऐसे अननोन प्लेनेट पे विल की ओपन हार्ट सर्जरी कर दे। उसे हॉस्पिटल की जरूरत थी। अब अगर इन्हें स्पेस के अंदर हॉस्पिटल मिल सकता था तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्फा सेंटोरी में मिल सकता था। इनके पास कोई ऑप्शन नहीं था कि ये लोग अल्फा सेंटोरी में जाएं, क्योंकि विल घायल था और इन्हें अल्फा सेंटोरी को रोबोट से अलर्ट भी करना था। विल को स्ट्रेचर पे नहीं लेके जाया जा सकता था क्योंकि उसके हार्ट पे और ज्यादा प्रेशर पड़ेगा स्पेस में जाने के बाद। इसी के कारण उसे कायरो ट्यूब में डाल दिया जाता है, जिससे कि विल का हार्ट इतना बड़ा ट्रेवल एक्सेप्ट कर पाए। इस समय रोबोट काफी ज्यादा दुखी था, इसी कारण वो इंजन को चलाने के बारे में सोच ही नहीं रहा था। तब यहाँ पे स्मिथ आती है और रोबोट को बोलती है कि मुझे पता है कि तुम नाराज हो, बहुत परेशान हो विल के जाने से, लेकिन अभी तुम्हें विल की जान बचानी होगी। ये गुस्सा तुम वहाँ जाके दिखा लेना, लेकिन कुछ भी करके हमें विल की जान बचानी है तो प्लीज हमें बस अल्फा सेंटोरी ले जाओ। रोबोट वापस से अपने काम पे आता है, अपने इंजन को स्टार्ट करता है और बस अल्फा सेंटोरी को सर्च करके ये सब लोग निकलने ही वाले थे कि इतनी देर के अंदर बहुत ही गलत चीज होती है कि जैसे ही टेलीपोर्टेशन स्टार्ट होता है कि तभी वहाँ पे सार का स्पेसशिप सीधा अल्फा सेंटोरी जाने के लिए निकल जाता है और जुपिटर टू पीछे रह जाता है। हालांकि ये भी अल्फा सेंटोरी जाने के लिए निकल तो जाते हैं, लेकिन इन्हें सार के स्पेसशिप से पहले निकलना था। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। Lost in Space के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि विल को सार ने मार दिया है, जिसके बाद विल के रोबोट ने रिफ्ट स्टार्ट किया और रॉबिन्सन फैमिली अल्फा सेंटोरी के लिए निकल गई थी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवन की शुरुआत होती है, जहां पे हमें दिखाया जाता है कि कैसे रॉबिन्सन फैमिली का जुपिटर नंबर टू अब अल्फा सेंटोरी में एंटर कर चुका है। ये ब्यूटीफुल जगह ये सभी लोग डिजर्व करते थे, इन्हें बहुत पहले ही आ जाना चाहिए था, लेकिन कई सारी मुश्किलों के कारण ये बहुत लेट हो चुके थे और इस समय तो इनके पीछे रोबोट थे, ऊपर से विल की भी जान को बहुत खतरा था। फाइनली ये लोग अल्फा सेंटोरी के ऑर्बिट में एंटर करते ही अल्फा सेंटोरी के थ्रू इन्हें मैसेज आने लगता है कि जुपिटर टू आपका वेलकम है, आप घर आ चुके हैं। जूडी विल की स्टेबिलिटी देखती है कि अभी वो कैसा है, साथ ही साथ स्मिथ को भी डर लगता है कि अब स्मिथ का जेल जाना पक्का है। उसने पहले कुछ सीजन्स के अंदर इतने बुरे बुरे काम किए थे कि हमेशा से उसे अल्फा सेंटोरी में आके अरेस्ट होना ही था। बाकी सारे विल को लेके अल्फा सेंटोरी के हॉस्पिटल में जाते हैं, लेकिन जॉन गुस्से में आके रोबोट को वहीं रोक देता है कि अल्फा सेंटोरी में लोगों ने आज तक सिर्फ रोबोट की बात सुनी है, कभी देखा नहीं है, वो तुम्हें देख के डर जाएंगे तो तुम्हें यहीं रहना चाहिए। सारे मेंबर्स विल को लेके हॉस्पिटल में एंटर करते हैं, लेकिन अंदर जाना सिर्फ फैमिली मेंबर्स को अलाउड था, इसी कारण डॉन वेस्ट को बाहर रोक दिया जाता है। डॉन वेस्ट रॉबिन्सन फैमिली के साथ इतना ज्यादा रहा था कि उसके लिए रॉबिन्सन फैमिली ही उसकी असली फैमिली थी। डॉक्टर्स बताते हैं कि तुम लोगों ने विल को स्पेस के अंदर जो ट्रीटमेंट दिया है उससे विल की हालत इतनी ज्यादा ठीक है कि अभी उसके ऑपरेशन के सक्सेसफुल होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है, यानी कि उसे बचाया जा सकता है। जॉन और मॉरिन सबको वार्न करने के लिए जाते हैं कि कैसे एलियन स्पेसशिप भी अल्फा सेंटोरी के अंदर आ चुका है। हम यहाँ स्मिथ को देखते हैं जो कि उसी जनरल के पास पहुंची थी जिसने उसे इंटेरोगेशन के टाइम पे पैरालाइज करवा दिया था।
जो कि अभी भी होश में नहीं आया है। अगर ये जनरल उठा तो सबसे पहले वही स्मिथ को जेल में डालेगा। इसी कारण स्मिथ छुपती छुपाती एक चैरिट के अंदर बैठ जाती है और हाथ स्कैन करते ही उसका नाम जोई स्मिथ बताया जाता है, जो कि असल के अंदर फर्स्ट सीजन के अंदर एक डॉक्टर था जिसे इसने मार दिया था। जॉन और मॉरिन यहाँ पे आके कई सारे मेंबर से मिलते हैं जो कि बताते हैं कि हर बार की तरह तुम इस बार भी लेट हो गए। तब जॉन और मॉरिन बताते हैं कि इनके साथ में कितना बुरा हुआ, सार अल्फा सेंटोरी में आने वाला है और साथ ही साथ इनके बेटे के ऊपर भी बहुत बुरा अटैक हुआ है। पैनी भी यहाँ पे विजय को देखते हुए मिलने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन उससे पहले ही लियम आ जाता है और उसका बुके लेके वेलकम करता है। विजय बेचारा पीछे ही खड़ा रहता है और कुछ बात भी करना चाहता है, लेकिन पैनी लियम से इतना ज्यादा बात करती है कि विजय बात ही नहीं कर पाता। लियम यहाँ पे पैनी को कहता है कि मैं तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड और मुझे तुम्हारे साथ रहना चाहिए था, फिर चाहे तुम किसी भी मुसीबत में हो। पैनी को ये बातें सुनने में अच्छी लग रही थी, लेकिन विजय को नहीं लग रही थी, इसी कारण वो वहाँ से चला जाता है। मॉरिन और जॉन आके गवर्नर से बात करते हैं और उन्हें पूछते हैं कि आपके पास में डिफेंस सिस्टम तो जरूर होगा, लेकिन गवर्नर बताती है कि इस अल्फा सेंटोरी पे आने के बाद डेली यूटिलिटीज पूरी करने में इतने ज्यादा बिजी थे कि इन्होंने ये कभी सोचा ही नहीं कि इन पे एलियन अटैक भी हो सकता है। इसी कारण यहाँ पे कोई डिफेंस सिस्टम नहीं बनाया गया है। हम यहाँ पे बस डेली नीड्स पूरी कर रहे हैं और हमारे पास में शायद इतनी पावर भी नहीं होगी जिससे कि हम एक नया डिफेंस सिस्टम बना सके। लेकिन मॉरिन और जॉन दोनों को ही पता था कि इस डिफेंस सिस्टम की आज नहीं तो कल जरूरत पड़नी ही थी और इसका किसी न किसी ने तो इंतजाम किया ही था। जिसके बाद सीन यहाँ पे पैनी और जूडी पे शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पर ये विल के ऑपरेशन से रिलेटेड बात करते हैं। जूडी बताती है कि कैसे विल को एक न्यू आर्टिफिशियल हार्ट लगाया गया है जिसके कारण वो सर्वाइव कर पाएगा। लेकिन पैनी को इस बात की टेंशन थी कि विल की सबसे बड़ी मजबूती उसका दिल ही था, वो उसी से सारे डिसीजन लेता था। अगर उसका दिल ही चला जाएगा तो क्या फिर वो बदल जाएगा? तो अब जूडी कहती है कि आर्टिफिशियल दिल से किसी का कैरेक्टर नहीं बदला जा सकता है और विल जैसा पहला था वैसा ही रहेगा। जॉन और मॉरिन कंट्रोल सिस्टम में आके टोटल प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी देखते हैं कि यहाँ पर आखिर कितनी जनरेट की जा रही है और इसका यूज कहाँ कहाँ किया जा रहा है। जहाँ इन्हें पता चलता है कि इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी तो प्रोड्यूस की जा रही है, लेकिन उसका सारा इस्तेमाल अल्फा सेंटोरी को चलाने में नहीं किया जा रहा है। ये एनर्जी कहीं ना कहीं और भी जा रही है। वहाँ पे बैठा हुआ ऑपरेटर बताता है कि ये जरूर हमारे आगे आने वाले कुछ मिशन या फिर डेली यूज के लिए ही बनाई गई होगी, लेकिन मॉरिन और जॉन को पता था कि इसका इस्तेमाल डिफेंस सिस्टम के लिए ही किया जाना होगा। इस चीज की इन्फॉर्मेशन उन लोगों को थी जिस ग्रुप को सेकंड सीजन के अंदर पूरी तरीके से खत्म कर दिया गया था, यानी कि वो लोग जो कि इंसानों को अर्थ से अल्फा सेंटोरी तक ले आए थे, जिसके अंदर बैन एडलर और हेस्टिंग था। बैन एडलर सेकंड सीजन के अंदर मारा गया था। तो अब अगर ये लोग डिफेंस सिस्टम के बारे में किसी से बात कर पाते तो सिर्फ और सिर्फ हेस्टिंग से। जॉन और मॉरिन हेस्टिंग से बात करने के लिए जाते हैं कि डिफेंस सिस्टम के लिए तुमने क्या कुछ भी नहीं किया था। तब हेस्टिंग पहले तो झूठ बोलता है कि नहीं, इसका हमसे कुछ लेना देना नहीं था, हमने कभी ऐसा कोई सिस्टम बनाया ही नहीं था। तब मॉरिन बताती है कि इतनी सारी जो इलेक्ट्रिसिटी और एनर्जी प्रोड्यूस की जा रही है वो किसी दूसरी तरफ जा रही है और इसे स्टार्ट करने के लिए तुमने कुछ ना कुछ तो जरूर किया होगा। जब हेस्टिंग कहता है कि अब जरूरत पड़ने पे तुम लोग मेरे पास आए हो तो तुम्हें शायद मेरे पास नहीं आना चाहिए था, इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता। तब यहाँ पे जॉन कहता है कि हम बहुत ज्यादा लेट हो चुके हैं, सार को अल्फा सेंटोरी के बारे में पता चल गया है और वो अपने साथ में अपनी पूरी टीम लेके अल्फा सेंटोरी में आने वाला है। ये आखिरी वक्त है, अगर तुमने हमारी मदद अभी नहीं की तो शायद हम भी इन चीजों से नहीं लड़ पाएंगे। हेस्टिंग यहाँ पे खुद के मतलब की बात करता है कि ठीक है, मैं अगर तुम्हारी मदद भी करता हूँ डिफेंस शील्ड को स्टार्ट भी करवा देता हूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें गवर्नर से मेरे लिए बात करनी पड़ेगी। मेरे ऊपर जितने भी इल्जाम लगे उन सबको हटाना पड़ेगा और ये बताना पड़ेगा कि मैं अल्फा सेंटोरी के लिए कितना प्रोडक्टिव इंसान हूँ। ये बात सुन के जॉन को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि ऐसा जरूर कोई ना कोई आदमी होगा जिसे हम ढूंढ लेंगे, जिसे इस डिफेंस सिस्टम के बारे में सब कुछ पता होगा। तब हेस्टिंग कहता है कि इस बार मैंने कोई गलती नहीं की है, मैंने किसी भी आदमी को इस चीज की इन्फॉर्मेशन दी ही नहीं थी, जिस आदमी को पता था वो मारा गया है, तो अब बचा सिर्फ मैं, अगर तुम्हें मेरी जरूरत है तो तुम्हें ये करना ही होगा। यहाँ हेस्टिंग को उसके सेल से निकाला जाता है कि दूसरी तरफ हम रोबोट को देखते हैं जिसका फेस ब्लू से रेड हो गया था और उसे कुछ डेंजर फील होने लगता है। हेस्टिंग जॉन के साथ में उसी के घर पे आता है। इस समय घर पूरी तरीके से खाली था और हेस्टिंग ने यहीं पे कोई ना कोई क्लू छुपाया था जो कि डिफेंस सिस्टम को एक तरीके से ऑन करने की चाबी थी। जॉन उससे बात करने लगता है और हेस्टिंग भी उसे बातों में फंसा के चुपचाप से उस की को लेने वाला था, लेकिन इतनी ही देर के अंदर जॉन को दरवाजे के बाहर जो जंगल था उसके अंदर एक रेड लाइट यानी कि रोबोट दिखाई देता है। वो हेस्टिंग को कहता है कि थोड़ा ध्यान रखो और मैं अभी आता हूँ, यहाँ से बाहर बिल्कुल मत जाना। हेस्टिंग इतनी देर के अंदर अपने ही एक दीवार के अंदर छुपाए हुए बॉक्स को ओपन करता है और उसमें से एक चिट निकालता है। यहाँ जॉन जंगल में ढूंढने के लिए जाता है कि आखिर उसे रोबोट दिखा था तो वो उसके सामने क्यों नहीं आ रहा है। पीछे से रोबोट हेस्टिंग तक पहुंच जाता है और उसे जान से मार देता है। जॉन जब तक लौट के आता तब तक हेस्टिंग जिंदा नहीं बचा था, लेकिन उसके हाथ में एक पेपर था जिसके अंदर कुछ वर्ड्स लिखे हुए थे जिसके बारे में अभी तो जॉन को कुछ नहीं पता था। यहाँ एक तरफ चैरिट पूछता है कि स्मिथ आपको कहाँ जाना है, आपके घर या ऑफिस? तो स्मिथ अपने घर वाले रास्ते की तरफ निकल जाती है। यहाँ जॉन मॉरिन से आके बात करता है और उसे वही चिट दिखाता है। इन्हें आपस में अब अलग अलग काम बांटने थे। मॉरिन को काम दिया जाता है कि इसे यहीं पे रह के डिफेंस सिस्टम शील्ड को स्टार्ट करना है और वहीं दूसरी तरफ खुलेआम रोबोट घूम रहा है जो कि पागल हो गया है, उसे जॉन रोकने के लिए जाएगा। मॉरिन को भी समझ में नहीं आता कि आखिर ये पेपर किस काम का होगा। इसके अंदर कई सारे छोटे छोटे आइटम लिखे हैं जो कि किसी के घर के ग्रोसरी के आइटम नहीं है और कोई भी इन आइटम को लिख के किसी लॉकर में नहीं रखेगा। इसका मतलब यही कोई ना कोई पासकोड होगा। यहाँ जॉन अपने काम के लिए निकलता है, वहीं मॉरिन को बाकी लोग मिलते हैं जिनसे वो मदद मांगती है और साथ ही में ग्रैंड कैली भी था जिसे मॉरिन अभी की सारी बात बताती है कि कैसे इनकी डिफेंस शील्ड ओपन करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है और साथ ही साथ रोबोट भी यहीं घूम रहा है। अगर इस समय ग्रैंड कैली रहेगा तो उसकी बहुत मदद हो जाएगी। जॉन अपने साथ में विक्टर को लेके जाता है और भी कई सारी चैरिट को लगाया जाता है रोबोट को ढूंढने के लिए। जिस रास्ते में विक्टर को लगता है कि शायद जॉन को अब आराम कर लेना चाहिए, लेकिन जॉन का कहना था कि वो पिछले एक साल से नहीं सोया है और एक रात आखिर जब ये रोबोट खत्म होने वाले हैं, अल्फा सेंटोरी से गायब होने वाले हैं, तो उसके बाद ही वो चैन की सांस लेगा। जूडी और पैनी को पता चल गया था कि उसके फादर रोबोट को ढूंढने के लिए गए हैं और अगर इन लोगों के हाथ रोबोट लग गया तो ये जरूर उसे मार देंगे। अगर इस समय विल होता तो ये रोबोट विल की बात जरूर मानता, लेकिन विल इस कंडीशन में नहीं है कि वो रोबोट को फेस कर सके, इसीलिए इन दोनों को ही अपने फादर से पहले रोबोट को ढूंढना था। ऑपरेशन के बाद में मॉरिन विल से आके मिलती है और उसे बताती है कि हम अल्फा सेंटोरी पहुंच गए हैं। अल्फा सेंटोरी का नाम सुनते ही विल कहता है कि सार को भी पता है कि हम अल्फा सेंटोरी में हैं। तब यहाँ पे मॉरिन विल को बताती है कि कैसे अभी तक तो सब कुछ ठीक है, अगर सार यहाँ पे पहुंच भी गया है तो हम उससे डिफेंस करने के बारे में सब कुछ सोच रहे हैं, आज नहीं तो कल ये सारी चीजें खत्म करनी ही है। तो विल कहता है कि मुझे भी इसमें मदद करनी दीजिए, लेकिन मॉरिन मना कर देती है कि तुम्हें बस अभी रेस्ट करना है। तब विल कहता है कि हाँ मुझे पता है कि अगर मैंने रेस्ट नहीं किया तो ये आर्टिफिशियल हार्ट फेल हो जाएगा, मुझे अपने हार्ट पे ज्यादा स्ट्रेस नहीं देना है। तब मॉरिन हेस्टिंग के बारे में बताती है कि कैसे हेस्टिंग बस बताने ही वाला था कि डिफेंस शील्ड को कैसे स्टार्ट किया जाता है, लेकिन उससे पहले उसे रोबोट ने मार दिया और इसी के साथ में उसके हाथ में कुछ चिट भी मिली थी। यहाँ हम स्मिथ को देखते हैं जो कि एक ऐसी जगह पे पहुंच गई थी जिस जगह पे उसका घर होने वाला था, लेकिन अभी तक वो घर नहीं बना था। इसका मतलब था कि वो इस पे सिर्फ और सिर्फ स्मिथ का था, वो इस जगह पे बिल्कुल सेफ है। वो यहाँ पे शांति से बैठने ही वाली थी कि तभी पीछे से रोबोट आता है, जिसे स्मिथ समझाने की कोशिश करती है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ, मुझसे बात करके देखो। लेकिन ये रोबोट इस समय बहुत गुस्से में था, या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि वो अभी पजेस हो रखा था, मतलब कि सार ने उसे कंट्रोल कर रखा था। इसी कारण वो स्मिथ के भी आगे बढ़ता जा रहा था। वो ऑलमोस्ट स्मिथ को मारने ही वाला था, लेकिन फिर भी उसे छोड़ के आगे बढ़ जाता है। दूसरी तरफ मॉरिन कंट्रोल रूम में आके हर सिस्टम के अंदर इन वर्ड्स को टाइप करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वहाँ से कोई भी रिजल्ट मिल ही नहीं रहा था। उसे समझ नहीं आता कि आखिर इन वर्ड्स का करना क्या है। तब यहाँ पे ग्रैंड कैली बताता है कि ये वॉइस रिकॉर्डर सिस्टम है और उसे मॉरिन से कुछ अकेले में बात करनी है। वो मॉरिन को साइड में लेके जाता है और बताता है कि मैंने तुमसे एक बहुत बड़ी बात छुपाई है। असल के अंदर 20 साल पहले रिफ्ट का ओपन होना और बंद होना देखा जा रहा था। ये बात इंसानों को नहीं बताई गई थी क्योंकि इस बात पे पहले research करना था। फॉर्चुना को अल्फा सेंटोरी को ढूंढने के लिए नहीं बनाया गया था, बल्कि रिफ्ट को ढूंढने के लिए बनाया गया था कि आखिर उसमें से स्पेसशिप अगर जा रही है तो कहाँ जा रही है और उसके पीछे कौन सी दुनिया है। इसी कारण फॉर्चुना के अंदर से सारे डेटाबेस को डिलीट कर दिया गया था। इस डेटाबेस के बारे में किसी को भी ना पता चले, इसी कारण वॉइस से ही हम लोग काम किया करते थे। कुछ ऐसे वॉइस रिकॉर्डर्स जिसके कारण हम उस लोकेशन के बारे में पता कर सकते थे। मॉरिन को इस बात पे बिलीव ही नहीं होता कि आखिर फॉर्चुना को इस चीज के लिए बनाया गया था। और अब जब उसे पता चल गया था कि ये defence shield system voice lock पे बेस्ड है, तो इन्हें पता चलता है कि इसे ओपन करने वाला हेस्टिंग है जो कि मर गया है। तो अब आखिर ये डिफेंस शील्ड को कैसे ओपन करेंगे। यहाँ हम जूडी और पैनी को देखते हैं जिन्होंने जॉन को अपनी मदद करने के लिए बुलाया था, क्योंकि जॉन ही एक ऐसा इंसान है जो कि अल्फा सेंटोरी पे पहले भी आ चुका है और उसे अच्छे से पता होगा कि रोबोट इस समय कहाँ हो सकता है और इन तीनों को मिलकर उसे कहाँ ढूंढना चाहिए। डॉन कहता है कि हाँ, मैं तुम्हारी हर बार मदद करता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम मेरा गलत इस्तेमाल करोगी। अगर किसी को भी ये बात पता चल गई कि हम इलीगल तरीके से रोबोट को ढूंढ रहे हैं और उसकी जान बचा रहे हैं, तो सब लोग आके मेरा गला पकड़ लेंगे। ये आपस में बात कर ही रहे थे कि पीछे से इन्हें किसी की आवाज आती है। ये असल के अंदर विजय था जो कि छुप के सारी बात सुन रहा था। विजय को पैनी से बात करनी थी और एक्सप्रेस करना था कि वो उसकी कितनी टेंशन करता है। विजय बस ये बताना चाहता था कि तुम जिस भी मिशन के अंदर काम कर रहे हो, बस मुझे भी उसके अंदर इन्वॉल्व होना है। अगर तुम रोबोट को ढूंढने जा रहे हो तो मैं भी तुम्हारे साथ ही चलूंगा। अब आखिर इन्हें काम तो करना ही था और रोबोट को रोकना ही था, इसी कारण अब ये चारों टीम बना के यहाँ से निकल जाते हैं। दूसरी तरफ विक्टर यहाँ पे जॉन से पूछता है कि अगर इस बार तुम्हें रोबोट मिल गया तो तुम क्या करोगे, क्या उसे मार दोगे? तो जॉन कहता है कि ये तो मुझे भी नहीं पता कि मैं क्या करूंगा, लेकिन उन्हें रोकना ज्यादा जरूरी है। एक तरफ से डॉन वेस्ट भी सारे बच्चों को लेके अपने साथ रोबोट को ढूंढने के लिए जा रहा था और बीच रास्ते में ये लोग बात करते हैं कि अगर किसी चीज को छुपाने की जरूरत होगी जो कि काफी बड़ी है तो उसे छुपाने के लिए अल्फा सेंटोरी के 30 किलोमीटर के दायरे से इन्हें बाहर जाना पड़ेगा, जिसके बाहर उसे एक बहुत ही अच्छी जगह पता है। अगर इन्हें उस जगह पे जाना है तो दूसरे रास्ते से जाना पड़ेगा, क्योंकि जॉन और विक्टर इनके चैरिट से पहले ही निकल गए थे। डॉन वेस्ट चैरिट से सबको नीचे उतारता है और वहाँ से डैम के बारे में बताता है कि हमें यहाँ से चल के जाना पड़ेगा और हम जल्द ही डैम तक पहुँच जाएंगे।
इसी के साथ सीन यहाँ विल पे शिफ्ट होता है, जो कि बैन एडलर की वाइफ और उसके बच्चों को बुलाता है। वो असल के अंदर इनसे बात करना चाहता था कि कैसे वो बैन एडलर से मिला था। विल को असल में सब इसीलिए जानते थे क्योंकि इसके पास अपना एक रोबोट था, लेकिन ये कोई नहीं जानता कि बैन के पास एक रोबोट था जिसका नाम स्केयर क्रो था। अगर उस समय बैन नहीं होता तो शायद कोई भी अल्फा सेंटोरी तक नहीं पहुंच पाता। बैन एडलर ने और उसके रोबोट ने ही बाकी सारे रोबोट से लड़ने में करी थी। इन बच्चों को अपने फादर पे बहुत प्राउड होना चाहिए। तब यहाँ पे बैन एडलर की वाइफ अपने बच्चों को लेके जाने लगती है और कहती है कि काश अगर आज बैन होता तो बहुत अच्छा होता, क्योंकि इस समय जितने हीरोज हों यहाँ पर उतने हीरोज की जरूरत है। उनके जाने के बाद विल को क्लिक होता है कि शायद बैन भी सिक्योरिटी सिस्टम को बनाने के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन था। इसी कारण वो खुद की मॉम को कॉल करके कहता है कि आपको शायद एक बार बैन की वाइफ से बात करनी चाहिए। यहाँ मॉरिन और ग्रैंड कैली बैन एडलर के घर पे पहुंच जाते हैं और उसकी वाइफ को ये चिट दिखाते हैं, लेकिन इसकी वाइफ को नहीं समझ आता कि आखिर उन्होंने ये वर्ड्स कभी भी बोले हों या किसी के भी सामने रिकॉर्ड किए हों। इसी कारण मॉरिन कहती है कि आपके पास जितने भी वॉइस मेल्स हैं या कोई वीडियो रिकॉर्डिंग्स हैं या फिर कॉल लॉग्स हैं, आप बस मुझे वो सब दे दीजिए, उसके अंदर से ये वर्ड्स हमें मिल जाएंगे। दूसरी तरफ पैनी, जूडी, डॉन वेस्ट और विजय डैम की तरफ जा रहे थे तो आपस में बात कर रहे थे। डॉन वेस्ट को पता था कि विजय पैनी को पसंद करता है, लेकिन उसे वो ये भी समझाता है कि अगर तुम्हें पैनी के साथ ही रहना है तो तुम्हें ये पता करना होगा कि आखिर उसे चाहिए क्या। इसी के साथ हम डैम का एक सीन देखते हैं जहाँ पे रोबोट अपनी लेजर पावर के थ्रू एक बड़े से दरवाजे को तोड़ के उसके अंदर चला जाता है। दूसरी तरफ ये चारों भी डैम के एक ऐसे दरवाजे पे खड़े थे जहाँ पे लॉक लगा था और उसके लॉक का पासवर्ड डॉन वेस्ट को पहले से ही पता था, क्योंकि वो यहाँ पे अपनी स्मगलिंग की वाइन्स रखा करता था। मॉरिन और ग्रैंड कैली बैठ के बैन एडलर के वर्ड्स को कैप्चर करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसके ये वीडियोस देख के इन्हें अपना टाइम याद आ जाता है। तो ग्रैंड कैली मॉरिन से पूछता है कि आखिर तुमने मुझे एक बार भी बताया क्यों नहीं इस बारे में। तो मॉरिन कहती है कि नासा में हमें यही बताया गया था कि अगर मैंने तुम्हें हमारी प्रेगनेंसी या बच्चे के बारे में बता दिया तो ये तुम्हारे साथ में टॉर्चर होता, क्योंकि स्पेस में जाने के बाद तुम्हें भी नहीं पता कि तुम वापस कब आओगे। ग्रैंड कैली को इस बात का सच में दुख था कि वो सिर्फ एक बीस साल का लड़का गया था और उसके बाद बारह साल तक वो सिर्फ और सिर्फ एक कायरो ट्यूब के अंदर था। उसने अपनी लाइफ का कई सारा इंपॉर्टेंट पार्ट मिस कर दिया है। अगर वो उस समय मॉरिन के साथ होता तो उसकी भी एक फैमिली होती। मॉरिन कहती है कि तुम्हारी मॉम ने मेरा बहुत ध्यान रखा था। दूसरी तरफ ये चारों एक लिफ्ट की मदद से ऊपर जाते हैं, लेकिन तभी बीच के अंदर लिफ्ट रुकने लग जाती है। बाहर आके इन्हें पता चलता है कि दीवारों पे बहुत बड़े बड़े से निशान हैं जो कि इनके रोबोट ने तो बिल्कुल भी नहीं किए हैं। ध्यान से सुनने पे इन्हें पता चलता है कि यहाँ पे एक रोबोट नहीं बल्कि और भी ज्यादा रोबोट्स हैं। इसका मतलब है कि ये रोबोट्स अटैक नहीं कर रहे हैं बल्कि यहाँ पे पहुंच के कोई दूसरा ही काम कर रहे हैं। असल के अंदर डिफेंस सिस्टम को जो पावर पहुंचाई जाती है वो डैम की टरबाइन से ही पहुंचाई जाती है। यहाँ पे तीन टरबाइन है जिसके अंदर इतनी ज्यादा पावर्स है कि वो पूरे डिफेंस सिस्टम को स्टार्ट करती है। अगर उन्हें ही डैमेज कर दिया जाए तो पूरा डिफेंस सिस्टम हट जाएगा। जूडी ये बात अपनी मॉम को बताना चाहती थी, लेकिन डैम की दीवार इतनी ज्यादा मोटी थी कि वहां तक ये लोग कॉल करके बात नहीं कर सकते थे। इसी कारण जो करना था इन्हीं सबको करना था, यानी कि रोबोट्स को रोकना था। मॉरिन को कंट्रोल रूम में पता चलता है कि कैसे तीन टरबाइन के अंदर से दो टरबाइन अभी तक डैमेज हो चुकी है। यहाँ पे मॉरिन वापस से कंट्रोल रूम में पहुंच चुकी थी, जहाँ पे आके वो बैन एडलर की वॉइस को स्टार्ट करती है और इसी के साथ में डिफेंस शील्ड स्टार्ट हो जाती है। लेकिन उससे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि एक बहुत ही बड़ी स्पेसशिप है जो कि उतनी ही स्पीड से अल्फा सेंटोरी के ऑर्बिट में पहुंचने वाली थी। अगर ये शील्ड टाइम पे नहीं बनी तो इस शील्ड को पार करके वो स्पेसशिप अल्फा सेंटोरी में पहुंच जाएगी। यहाँ पे हम वापस से चारों को देखते हैं जो कि डैम के अंदर रोबोट्स को ढूंढ रहे थे। ये लोग उस तरफ पहुंच गए थे जहाँ पे एक कमरे के अंदर बड़े बड़े टर्बाइंस को ये रोबोट्स डैमेज कर रहे थे। अब इन्हें रोकने का एक ही तरीका था कि टर्बाइंस पानी के अंदर से कनेक्ट होते हैं। अगर उन्हें अंदर से जाके ब्लास्ट कर दिया जाए तो वो टर्बाइन अपने आप ही यहाँ पे फट जाएंगे और ये रोबोट्स यहीं पे मारे जाएंगे, लेकिन उसे डैमेज करने के लिए पानी के अंदर जाना पड़ेगा। इस काम को करने के लिए डॉन वेस्ट जाने वाला था, लेकिन जूडी मना कर देती है कि सारे टेस्ट मैंने पास किए हैं और पानी के अंदर मैं पहले भी जा चुकी हूँ। और रही बात डॉन वेस्ट की, तो वो एक फैमिली मेंबर जैसा है, इसी के कारण उसकी जान बचनी भी जरूरी है। जूडी यहाँ पे बाहर सबको रोकती है और इस कमरे के अंदर चली जाती है। अब तक यहाँ पे विक्टर और जॉन भी पहुंच चुके थे जो कि आके रोबोट्स के निशान देखते हैं और साथ ही साथ सीसीटीवी कैमरे पे इन्हें ये भी पता चल जाता है कि कैसे इनके बच्चे यहीं पे ही है, जिसमें से जूडी रोबोट्स के पास जाने वाली थी। जॉन विक्टर को कहता है कि ये बात जल्दी मॉरिन को बताओ और वो खुद जूडी को रोकने के लिए जाने वाला था। जूडी चोरी छुपे आगे बढ़ती जा रही थी। मॉरिन को यहाँ पे कॉल किया जाता है, लेकिन मॉरिन को कुछ भी आवाज क्लियर नहीं सुनाई दे रही थी। इधर जूडी पानी के पास पहुंच गई थी, लेकिन तब तक उसे रोबोट ने देख लिया था। रोबोट बाहर निकल के आके जूडी को मारने ही वाला था, तब तक यहाँ पे जॉन पहुंच जाता है और कमरे के अंदर जाके जूडी को बचाने वाला था। और इतनी ही देर के अंदर यहाँ पे विल का रोबोट भी पहुंच जाता है। जॉन फटाफट से जूडी को कहता है कि चलो यहाँ से जल्दी चलो। ये सभी उस कमरे को बंद कर देते हैं। अब एक तरफ विल का रोबोट था और उसके सामने कई सारे दूसरे रोबोट्स थे। विल के रोबोट ने बड़ी ही चालाकी बिना किसी को मारे एक बड़े से कंटेनर के अंदर छेद कर दिया, जिसके कारण तेज स्पीड से निकलता हुआ पानी सबको लेकर डैम के नीचे चला गया। सब लौट के आते हैं और रोबोट को देखते हैं कि रोबोट तो हमेशा पहले के जैसा ही था। यहाँ पे कोई और रोबोट्स भी हैं जो कि सार की बात मान के कंट्रोल होके हेस्टिंग को मार चुके थे और रोबोट आज भी विल और उसकी फैमिली की हमेशा से ही मदद करना चाह रहा था। जॉन पूछता है कि यहाँ पे और भी कोई रोबोट है, तो रोबोट कहता है कि नहीं, यहाँ पे और रोबोट्स नहीं है। अब ये लोग वापस से कंट्रोल सिस्टम की तरफ जा रहे थे, जहाँ पे विजय पैनी से बात करता है और कहता है कि मुझे बस तुम्हें यही बताना था कि अगर तुम्हें रहना ही है तो तुम अकेली भी रह सकती हो। जैसा कि लियम कह रहा है कि वो एक हीरो है तो वो हीरो नहीं है, असल में हीरो तो तुम हो। लेकिन पैनी को लगता है कि आज तक उसने ऐसा कोई काम नहीं किया है कि वो एक हीरो बनने जैसी है और उसे हमेशा से किसी की मदद चाहिए। लेकिन विजय कहता है कि तुम अकेली इतनी ज्यादा सफिशिएंट हो कि आज तक तुमने बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, तुम ये बात कभी ना कभी जरूर समझ जाओगी जब तुम कोई इतना बड़ा काम करोगी और तुम हमेशा ही ऐसे काम करती रहती हो। लेकिन जो कुछ भी हो, इन दोनों की फ्रेंडशिप हमेशा ऐसी ही रहेगी। इसी के साथ सीन डॉक्टर स्मिथ पे शिफ्ट होता है, जो कि अब तक भी इसी चैरिट के अंदर अकेली बैठी थी। इसके दिमाग में कोई ना कोई प्लानिंग चल रही थी और अब स्मिथ अपने चैरिट को ऑफिस की तरफ लेके जाने वाली थी। इस समय स्मिथ के हाथ में एक निडल भी थी, तो आखिर वो क्या करने वाली है? यहाँ पे मॉरिन को पता चलता है कि अब तक दो टरबाइन खराब हो चुके हैं, सिर्फ और सिर्फ एक टरबाइन बचा है, यानी कि डिफेंस सिस्टम को स्टार्ट करना और साथ ही साथ अल्फा सेंटोरी को पावर पहुंचाने के लिए एक टरबाइन काफी नहीं है। अगर इस टरबाइन के अंदर सारी पावर खत्म हो गई तो डिफेंस सिस्टम उसी टाइम पे बंद हो जाएगा और कुछ ही सेकंड्स के अंदर एकदम से सारी लाइट्स बंद हो जाती है, जिससे पता चलता है कि अल्फा सेंटोरी के अंदर तो लाइट्स गई ही गई और साथ ही में डिफेंस शील्ड सिस्टम भी हट गया है। और ये काम इन लोगों ने नहीं बल्कि रोबोट्स ने किया था। अब इन्हें वापस से टरबाइन चाहिए थे जो कि डिफेंस शील्ड सिस्टम को वापस से स्टार्ट कर सके। इस समय बस इमरजेंसी लाइट्स ही स्टार्ट थी।
यहाँ विल को भी समझ में आ गया था इमरजेंसी लाइट से कि जरूर यहाँ पे कुछ ना कुछ तो हुआ है। और मॉरिन एकदम से ब्लैंक थी और पीछे से इन्फॉर्मेशन आती है कि कोई अननोन स्पेसशिप के सिग्नल मिल रहे हैं। इसका मतलब था कि सार अपने बाकी रोबोट्स की टीम को यहाँ पे बुला चुका है। और इसी के साथ गाइज ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। वेलकम एवरीवन, मैं हूँ प्रतीक्षा। गाइज मैंने एक सीरीज स्टार्ट कर रखी थी जिसका नाम लॉस्ट इन स्पेस है। इस सीरीज के अब तक तीन सीजन आ चुके हैं, जिसके दो सीजन ऑलरेडी मैं अपने दूसरे चैनल जिसका नाम Web Series Explainers है उस पर एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। गाइज अगर अब तक आपने उस चैनल को चेकआउट नहीं किया है तो आप उस चैनल को जरूर चेकआउट करिएगा, जहाँ पे आपको इसके अलावा कई और बहुत सारी सीरीज देखने के लिए मिलेंगी। अब बारी आती है इस सीरीज के आखिरी सीजन के लास्ट एपिसोड की, जहाँ पे सारी बात रॉबिन्सन्स पे आ चुकी थी कि क्या वो इन एलियन रोबोट से इंसानों को बचा पाएंगे या फिर ये एलियन रोबोट्स इस अल्फा सेंटोरी को ही खत्म कर देंगे। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि टोटल तीन टरबाइन खराब होने के कारण सारी इलेक्ट्रिसिटी बंद हो गई है। इसी कारण डिफेंस शील्ड हट गई है और काफी दूर से आते हुए स्पेसशिप को ट्रैक कर लिया गया है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर एट की शुरुआत होती है, जहां पे हम विल को देखते हैं जिसे डॉक्टर कहती है कि आपको नहीं उठना है, लेकिन विल का कहना था कि जरूर रोबोट्स ने अटैक किया होगा। इसी टाइम यहाँ जूडी, पैनी और उसका खुद का रोबोट भी पहुंच जाता है, जो कि बता देते हैं कि कैसे तीनों टरबाइंस खराब हो गए हैं और अब एक नई स्पेसशिप यहाँ पे जल्दी एंटर करने वाली है। हमारे पास कोई भी डिफेंस सिस्टम नहीं है और हमें नहीं पता कि आगे क्या करना है। विल बहुत पैनिक हो जाता है और खड़ा होने वाला था, लेकिन विल को इस समय कोई भी एक्टिविटी करने के लिए मना किया गया था। रोबोट विल के सीने पे हाथ रखता है और उसके दिल को टच करता है। तब विल का कहना था कि अब तुम और मैं दोनों सेम हो गए हैं, क्योंकि हम दोनों के अंदर ही आर्टिफिशियल हार्ट है। इसी के साथ में कंट्रोल रूम के अंदर governor John, Maureen, Don West सारे लोग एक साथ में थे, जो कि अभी कोई नई प्लानिंग करने वाले थे कि इन लोगों को कैसे कोई नई टरबाइन क्रिएट करनी है। इन लोगों के पास में बिलियंस पावर क्रिएट करने का और कोई भी तरीका नहीं था, क्योंकि इतनी जल्दी कोई भी टरबाइन नहीं बनाई जा सकती। तब यहाँ पे मॉरिन और डॉन वेस्ट मिलके एक प्लानिंग बनाते हैं कि कैसे इनके पास में अगर कोई भी घूमने वाली चीज आ जाती है तो उसे कनेक्ट करके ये लोग डिफेंस शील्ड को स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन मॉरिन का कहना था ऐसी घूमने वाली चीज जुपिटर है, जिसका इंजन, स्टार्ट पैनल और लैंड इंजन ये सारे के सारे काम में आएंगे। जब इतने सारे जुपिटर्स को एक साथ में पैनल से कनेक्ट किया जाएगा तो इनसे निकलने वाली पावर डिफेंस शील्ड को एक्टिव कर सकते हैं। लेकिन गवर्नर को इस आइडिया पे जरा सा भी बिलीव नहीं था। गवर्नर का कहना था कि तुम लोगों के पास में अभी भी एक एलियन स्पेसशिप का इंजन बाकी है, हम लोग कोई नया अल्फा सेंटोरी ढूंढ लेंगे और यहाँ से निकल जाएंगे। लेकिन जॉन का कहना था कि उस एलियन स्पेसशिप का कोई लेना देना नहीं है, इस समय वो हमारे काम नहीं आएगा। हम यहाँ से अगर भाग भी गए तो भी ये रोबोट्स हमें कहीं ना कहीं ढूंढ लेंगे। हमें अगर कुछ करना है तो हमें यहीं पे रह के इन्हें जवाब देना पड़ेगा। सारे जुपिटर्स को एक जगह पे इकट्ठा कर लिया जाता है, जिसके बाद में हर कोई जुपिटर को बड़े बड़े केबल्स के साथ में पैनल से कनेक्ट करने लगता है। यहाँ पे हम जॉन को देखते हैं, जिसकी हेल्प करने के लिए ग्रैंड कैली आता है, मानो उसे जॉन से बात करनी हो फैमिली से रिलेटेड। इसी के साथ एक सीन हमें ये भी दिखाया जाता है कि जो स्पेसशिप अल्फा सेंटोरी के अंदर एंटर करने वाली है उसके अंदर एक दो नहीं बल्कि कई सारे रोबोट्स एक साथ में, मानो कि उनकी पूरी आर्मी अल्फा सेंटोरी पे आने वाली है। साथ ही सीन जब डॉक्टर स्मिथ पे शिफ्ट होता है तो वो बड़ी छुपती छुपाती डिटेक्टिव के कमरे में पहुंचने वाली थी, जिसे कि अब अगर अल्फा सेंटोरी में सब कुछ ठीक भी हो जाए तो बस जिंदा रहना है और जेल नहीं जाना है। इसी के कारण वो मॉरिन को कॉल करती है और पूछती है कि तुम जो प्लानिंग कर रही हो उसमें हमारा जिंदा रहना कितने परसेंट तक सही हो सकता है। मॉरिन तो पहले ही डरी हुई थी और स्मिथ के क्वेश्चन का आंसर देने में इंटरेस्टेड नहीं थी, फिर भी बताती है कि हम कोशिश पूरी कर रहे हैं कि हम जिंदा रहें। अब इसके बाद स्मिथ ने सोच लिया था कि उसे डिटेक्टिव को मारना ही है, इसलिए वो एक इंजेक्शन को लेकर आती है और डिटेक्टिव को मारने ही वाली थी, लेकिन ये सीन तब तक रोबोट ने देख लिया था और वो स्मिथ के पास जाता है, उसे रोकता है और कहता है मदद, यानी कि रोबोट को स्मिथ की मदद चाहिए थी। इसी के साथ सीन वापस ही ग्रैंड कैली और जॉन पे शिफ्ट हो जाता है, जो कि जाते हुए बच्चों को देखते हैं और कहते हैं कि ये सारे बच्चे बिल्कुल सेफ रहेंगे क्योंकि इन्हें माइंस में भेजा जा रहा है और इनके साथ में जूडी भी है जो कि सारी चीजें संभाल लेगी। यहाँ विल के साथ में एक डॉक्टर भी थी। पैनी और जूडी भी कंटिन्यूसली विल के बारे में पूछताछ करने लगते हैं कि क्या उसकी तबीयत स्टेबल तो है। यहाँ पे लियम का कहना था कि हमें हमारे पेरेंट्स की मदद करनी चाहिए, ऐसे हमें भागना नहीं चाहिए। लेकिन इस बार पैनी गुस्से में थी और बोलती है कि लास्ट टाइम हमने मदद करने के बारे में अच्छे से सोचा था, लेकिन हम सब फंस गए और उसके कारण ये एलियंस पीछा करते हुए यहाँ तक पहुंच गए। अब तक भी सारे जुपिटर्स कनेक्ट नहीं हुए थे। जितने परसेंट इन्हें कनेक्टिविटी होने के बाद में शील्ड बनने में लगना था, सेम टाइमिंग ये एलियन स्पेसशिप को अल्फा सेंटोरी में एंटर करने के लिए लगने वाला था। इसका मतलब है कि इन्हें जुपिटर को और ज्यादा स्पीड से कनेक्ट करना था। यहाँ पे डॉन वेस्ट आके एक आदमी को बहुत जोर से डांटता है क्योंकि वो एक केबल को आउट में कनेक्ट कर रहा था जो कि इनकी केबल थी। अगर इनकी केबल को आउट में कनेक्ट कर दिया जाएगा तो ये जुपिटर इतने ज्यादा गर्म हो जाएंगे कि अगर इससे कोई भी चीज टच होगी तो वो ब्लास्ट हो जाएगी। आखिर के अंदर सारे जुपिटर्स को कनेक्ट कर दिया जाता है और यहाँ पे सारे लोग मिलकर बस वेट करते हैं कि बस ये डिफेंस शील्ड बन जाए और एलियन स्पेसशिप एंटर ना करे। लेकिन देखा जाता है कि एलियन स्पेसशिप की स्पीड काफी तेजी से बढ़ गई थी और वो अल्फा सेंटोरी की शील्ड बनने से पहले ही एंटर करने वाले थे। यहाँ जैसे ही हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होता है और तभी एक बहुत बड़े ब्लास्ट के साथ में एलियन स्पेसशिप अल्फा सेंटोरी के अंदर एंटर कर जाती है। वो जिस जगह गिरती है ये वही जगह थी जहाँ से बच्चे माइंस की तरफ जा रहे थे, जहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है। सारे के सारे रोबोट्स बाहर आ जाते हैं, आधे रोबोट्स टूट फूट जाते हैं और बच्चे वहीं से चैरियट को खाली करके भागने लगते हैं। विल के चैरियट के अंदर जो डॉक्टर थी वो उसे छोड़ के जाती है और कहती है कि शायद यहाँ पे किसी न किसी को मेरी जरूरत होगी। विल को समझ आ गया था कि बाहर कुछ ना कुछ तो चल रहा है। जब वो जूम करके देखता है तो उसे इधर उधर कई सारे रोबोट्स मिलते हैं और इसी के साथ में एलियन स्पेसशिप का इंजन भी मिलता है, जिसके बाद वो समझ गया था कि आखिर इन सारे रोबोट्स को क्या चाहिए। वो सिर्फ मास्टर को नहीं मारना चाहते बल्कि वो मास्टर के साथ में इस पूरे अल्फा सेंटोरी को उड़ाना चाहते हैं। विल इस बात को कनेक्ट कर चुका था कि जिस प्लेनेट से ये लोग आए थे उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा बर्बाद हो गया था, वो हिस्सा जिसके अंदर इन रोबोट्स को बनाने वाला मालिक यानी कि एलियन रहा करता था। अगर इन रोबोट्स के पास में सारे इंजन आ जाए तो ये किसी भी प्लेनेट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। यही रीजन था कि लास्ट वाला प्लेनेट भी बुरी तरीके से उड़ गया था। विल को पता था कि आसपास में कोई नहीं है, इसी कारण इंजन को वहां से हटाने के लिए उसे खुद जाना पड़ेगा। हालांकि कंप्यूटर अलाउड नहीं कर रहा था कि विल को इस जगह से उठना चाहिए, लेकिन फिर भी विल वहां से उठ के जाता है और आगे बढ़ने लगता है। यहाँ पैनी को भागते भागते याद आता है कि उसका भाई पीछे ही रह गया है, इसी कारण पैनी विल के पास में जाती है। लेकिन विल यहाँ पे पैनी को सब कुछ समझाता है कि कैसे इस समय पैनी को एक बहुत बड़ा काम करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन रोबोट्स के हाथ में उनका इंजन नहीं लगने देना है, नहीं तो वो इस पूरे के पूरे अल्फा सेंटोरी को ही बर्बाद कर देंगे। पैनी कहती है कि मैं ये काम नहीं कर पाऊंगी, मुझे जूडी को बुलाना पड़ेगा। लेकिन विल उसे समझाता है कि तुम असल के अंदर एक हीरो हो और तुम ये काम कर सकती हो। पैनी को बहुत समझाने के बाद पैनी ये बात मान जाती है और विल को वहीं पे रोक के वो इंजन को लेने के लिए आगे बढ़ती है।
पैनी का कहना था कि आज के दिन बस उसने अल्फा सेंटोरी के अंदर एंटर किया ही है और 24 घंटे के अंदर अंदर उसके साथ में बहुत कुछ हो रहा है। वो ऑलमोस्ट इंजन तक पहुंच जाती है और तभी डर के मारे पीछे देखती है तो पीछे जूडी थी। अब पैनी जूडी को बताती है कि हमें यहाँ से इंजन को लेके जाना है। ये दोनों ही इंजन को लेके आगे बढ़ने लगते हैं, लेकिन तभी पैनी को दिखता है कि कोई रोबोट उसे रोक रहा है। पैनी जब उस रोबोट को देखती है तो उसे पता चलता है कि उस रोबोट के ऊपर कई भारी भारी चीजें गिरी हुई है, मानो कि वो पैनी से मदद मांग रहा है। एक बार तो पैनी वहाँ से आगे बढ़ जाती है, लेकिन कुछ ही देर के अंदर लौट के आती है और उस टूटे हुए रोबोट के ऊपर से काफी भारी सामान हटा देती है, यानी कि उसकी मदद करती है। यही चीज पैनी के ऊपर पलट भी सकती थी, यानी कि वो रोबोट ठीक होने के बाद उसे मार सकता था, लेकिन यहाँ पे वही एल्गोरिथम काम करता है जो कि विल के साथ उसके रोबोट ने किया था। विल ने अपने रोबोट की मदद की और आज वो बिल्कुल बदल गया था। सेम टू सेम ऐसा पैनी के साथ में भी होता है। जिस रोबोट को उसने ठीक किया वो रोबोट पूरी तरीके से बदल गया, चेहरा रेड से ब्लू हो गया और मानो कि वो पैनी की बात भी सुन रहा है। पैनी उसका नाम सैली रख देती है। जब यहाँ पे बाकी सारे बच्चे आते हैं तो वो पूछते हैं कि आखिर तुमने इस रोबोट के साथ में क्या किया। तब पैनी बताती है कि ये रोबोट बिल्कुल अकेला है, जैसे हम लोग हैं, इसे किसी न किसी की मदद चाहिए, बल्कि यहाँ पे जितने भी रोबोट्स हैं सबको मदद चाहिए। देखते ही देखते लियम, विक्टर और बाकी सारे बच्चे रोबोट्स को ठीक करने लग जाते हैं और यहाँ पे हर एक बच्चे का अपना एक रोबोट बन जाता है। इस बात को जूडी ने अपनी आंखों से देखा और वो पैनी को पीछे बुलाने के लिए मुड़ ही रही थी, लेकिन तब तक यहाँ पे एक रोबोट पैनी को मारने के लिए आ रहा था। इतनी देर में सारे बच्चे अपने रोबोट्स के साथ वहाँ पहुंच जाते हैं और वही रोबोट वहाँ से भाग जाता है। जब यही बात विल देखता है तो उसे बिलीव नहीं होता कि आखिर जो उसका लॉजिक है कि रोबोट्स को चेंज किया जा सकता है, उनके सिस्टम्स को बदला जा सकता है, ये बिल्कुल सच है, क्योंकि आज यही काम पैनी ने करके दिखाया है। लेकिन ये चीज रोबोट्स को दिखाना जरूरी है। यहाँ पे पैनी जा ही रही थी, इतनी ही देर के अंदर यहाँ विजय पहुंचता है, जो कि बताता है कि मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि तुम एक हीरो हो, तुम सब कुछ कर सकती हो, लेकिन ये बात तुम ही नहीं मानती। जिसके बाद पैनी और विजय काफी क्लोज आ जाते हैं। पैनी अब खुद के रोबोट यानी कि सैली को एक ऑर्डर देती है कि सबसे पहले तो इस इंजन को बंद करो और इसे ऐसी जगह छुपा दो जहाँ पे बाकी सारे रोबोट्स इसे ना ढूंढ पाए। अब सारे अच्छे रोबोट्स मिलके बुरे रोबोट्स के पास में लड़ने के लिए जाते हैं। यहाँ पे देखते ही देखते एक बहुत बड़ी फाइट होने लगी थी। इसी के साथ हम विल को देखते हैं जिसके सामने एक जुपिटर आके खड़ा होता है, जहाँ से रोबोट निकलता है और वो रोबोट को कहता है कि अब हमें एक बहुत ही जरूरी काम करना है। मैंने तुम्हें कहा था ना कि सारे रोबोट्स चेंज हो सकते हैं, वो अपने मुताबिक काम कर सकते हैं, लेकिन रोबोट्स को ये बात दिखाने के लिए उनके पास जाना पड़ेगा। रोबोट अपने साथ में विल को लेके जुपिटर के अंदर आ जाता है, जहाँ पे हम स्मिथ को देखते हैं। स्मिथ ने आज से पहले जुपिटर कभी नहीं उड़ाया था, उसने सिर्फ मैनुअल्स पढ़े थे, उसके बावजूद भी वो जुपिटर को सक्सेसफुली उड़ा लेती है। यहाँ पे विल बाकी सभी लोगों से कनेक्ट करता है, यानी कि पैनी, जूडी और कंट्रोल पैनल के अंदर जहाँ पे उसके पेरेंट्स थे। विल बताता है कि मैं जो करने जा रहा हूँ उससे हो सकता है कि हम सभी लोगों को फायदा हो, लेकिन इससे पहले आप लोगों को बस एलियन इंटेलिजेंस के इंजन को बचा के रखना है। कुछ भी हो जाए रोबोट्स के हाथ में वो इंजन नहीं लगना चाहिए, अगर वो इंजन इनके हाथ लग गया तो हम में से कोई भी नहीं बचेगा। सब पूछते हैं कि विल आखिर जा कहाँ रहा है, लेकिन विल इस बारे में कुछ भी नहीं बताता। बस वो कहता है कि रोबोट के आने का इंतजार करिएगा। जब मॉरिन पूछती है कि आखिर तुम कहाँ जा रहे हो और तुम वापस क्यों नहीं आओगे, तो विल कहता है कि इसका जवाब जल्द ही मिल जाएगा। जिसके बाद में विल आगे की तरफ बढ़ने लगता है और मॉरिन बुरी तरीके से परेशान हो चुकी थी कि आखिर विल क्या करने के लिए जा रहा है, लेकिन जॉन समझाता है कि वो जो भी करने जा रहा है सोच समझ के करने क्या होगा। सारे बच्चे एक तरफ बैठे थे अपने साथ में एलियन इंटेलिजेंस के इंजन को लेकर और पीछे सारे के सारे रोबोट्स लड़ रहे थे, जहाँ पे बुरे रोबोट्स अच्छे रोबोट्स को हराते जा रहे थे। यहाँ पे बच्चों को लेने के लिए डॉन वेस्ट, जॉन, मॉरिन सब लोग निकल गए थे। इसी के साथ हम देखते हैं कि विल ने स्मिथ को कहा था कि इस जुपिटर को सीधा अननोन प्लेनेट पे ले जाए, वो जगह जहाँ पे रोबोट्स रहा करते थे, यानी कि रोबोट्स का घर। विल को नहीं पता था कि आखिर ये रोबोट्स रोबोट की बात मानेंगे या नहीं मानेंगे। जब रोबोट को पता चलता है कि रोबोट को जाके बाकी सारे रोबोट से बात करनी है तो रोबोट विल को देखता है कि विल ने तो ये बात बताई ही नहीं है कि रोबोट को जाके बात करनी थी। रोबोट को ऐसा लगा था कि विल जाके रोबोट्स को समझाएगा, लेकिन विल की हालत बहुत ज्यादा खराब हो रही थी। अब यहाँ पे रॉबिन्सन्स के साथ में ग्रैंड कैली और डॉन वेस्ट जुपिटर के अंदर आ गए थे, जहाँ पे ये देखते हैं रोबोट्स अपने इंजन को ढूंढने के लिए हर एक जुपिटर को चेक कर रहे हैं। इसी के साथ में अब ये लोग अपोजिट थ्योरी को अपनाते हैं, वही थ्योरी कि अगर इन केबल को आउट में जोड़ दिया जाए तो जुपिटर बुरी तरीके से ब्लास्ट करा देगा जो भी उसे टच करेगा। इस काम को करने के लिए डॉन वेस्ट जाता है, लेकिन जैसे ही वो इन केबल को आउट में कनेक्ट करता है तभी वहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिसके कारण डॉन वेस्ट बहुत दूर जाके गिरता है और वहाँ से केबल भी कट जाती है। जल्द ही रोबोट्स इनके जुपिटर पे अटैक करने ही वाले थे और डॉन वेस्ट को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर वो केबल्स को कैसे जोड़े। तभी यहाँ पे उसे बताया जाता है कि अपने पास में रखी टेप का इस्तेमाल करो। डॉन वेस्ट टेप से उसी वायर को वापस से जोड़ देता है और देखते ही देखते जुपिटर एक्टिव हो जाता है, यानी कि जुपिटर के ऊपर अब अगर कोई भी रोबोट आया तो वो बुरी तरीके से जल के नीचे गिर जाएगा। लेकिन ये जुपिटर भी तब तक चलेगा जब तक कि उसमें फ्यूल होगा। अगर फ्यूल खत्म तो जुपिटर की पावर भी खत्म। यहाँ हम देखते हैं कि इस प्लेनेट पे उतरने के बाद अब जैसा कि विल ने कहा था वैसे वैसे रोबोट कर रहा है। सारे रोबोट्स को इकट्ठा करने के बाद समझाने की कोशिश करता है कि कैसे इंसान और रोबोट्स दोस्ती कर सकते हैं। जिस रोबोट को जो करना है वो वैसा कर सकता है। जरूरी नहीं है कि जो एलियन ने प्रोग्रामिंग करी थी वही रोबोट्स फॉलो करे। इंसान अच्छे होते हैं और वो रोबोट्स के साथ में रह सकते हैं। ये सारी चीजें रोबोट दीवार के ऊपर ड्रॉइंग करके बता रहा है। और स्मिथ यहाँ पे विल को उठाने की कोशिश कर रही थी क्योंकि विल की हालत बहुत खराब थी। विल रो रहा था और अपनी आंखों के सामने देख रहा था कि कैसे रोबोट बाकी रोबोट्स को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन सारे रोबोट्स इस रोबोट को इग्नोर करके वहाँ से चले जाते हैं। तब रोबोट वापस से जुपिटर के अंदर आता है। तब यहाँ पे विल रोबोट को कहती है कि अब तुम्हें ही कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। रोबोट तब विल को उठाता है अपनी गोदी के अंदर, जो कि ऑलमोस्ट मरने वाला था। विल को अपने साथ ले जाकर अपने ही घर की एक ऐसी जगह पे रखता है जहाँ पे मानो कि एक ऐसा स्पेस था कि उसमें काफी सारी बिजलियां आती है। इन सारी बिजलियों से हो सकता है कि ये रोबोट्स चार्ज होते हैं और इनके लिए जरूरी था। हमने सेकंड और फर्स्ट सीजन में भी देखा था कि कई ऐसी जगह है जहाँ पे इलेक्ट्रिक शॉक काफी तेजी से आता था। इस इलेक्ट्रिक शॉक से कोई भी मर सकता था, लेकिन आखिर के अंदर हम एक बहुत ही शानदार आइकॉनिक सीन देखते हैं। उस रोबोट्स के अंदर इतनी सारी पावर्स थी, हमने देखी ही नहीं थी कि उसने एक पूरी शील्ड बना ली और विल को पूरी तरीके से कवर कर दिया। विल उस कवर के नीचे था। रोबोट विल के सीने पे हाथ रखता है और उसे बोलता है यकीन। उसी समय काफी तेज थंडर आके रोबोट के शील्ड के ऊपर गिरती है। कुछ ही देर के अंदर मौसम बिल्कुल साफ हो गया था और जब विल की आंखें खुलती है तो उसके सामने रोबोट की बस राख थी जो कि विल के ऊपर पूरी तरीके से गिर गई थी। असल के अंदर विल बिल्कुल ठीक हो गया था और रोबोट ने जो उसके दिल पे हाथ रखा था वो बस उसे ठीक करने के लिए किया गया था। रोबोट अपने आप को पूरी तरीके से विल में ट्रांसफॉर्म कर चुका था ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि विल के पास में आर्टिफिशियल हार्ट था। विल को ठीक करने के लिए रोबोट ने अपनी जान दे दी और इस कारण विल बहुत जोर जोर से रोता है। स्मिथ आती है और विल को कहती है कि शायद अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। ये सारी चीजें दूसरे रोबोट्स भी देख रहे थे। विल जब जुपिटर के अंदर आके खुद को चेक करता है और स्कैन करता है तो उसे पता चलता है कि उसका स्टेटस बिल्कुल नॉर्मल इंसान के जैसे है, लेकिन विल के रोबोट का लॉस होना भी एक बहुत बड़ी बात थी। अभी भी इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अल्फा सेंटोरी पे जो रोबोट्स हैं उनसे वो कैसे लड़ेगा। यहाँ हम जुपिटर के अंदर का सीन देखते हैं जहाँ पे कंप्यूटर बताता है कि कैसे जुपिटर का फ्यूल बिल्कुल खत्म होने वाला है। अगर ये फ्यूल खत्म हो गया तो इस जुपिटर पे लगा हुआ इलेक्ट्रिसिटी शील्ड भी खत्म हो जाएगा। लेकिन इनके पास में एक बैकअप प्लान था। कुछ ही टाइम के अंदर कंप्यूटर इन्फॉर्म करता है कि रिजर्व फ्यूल भी खत्म हो गया है और शील्ड हट गई है। इसी समय ग्रैंड कैली बच्चों को लेके यहाँ से निकल जाता है। जॉन और मॉरिन एक साथ में थे और इनके पास में इंजन भी था। ग्रैंड कैली और जॉन दोनों मिलके एक साथ में चैरिट को तैयार कर रहे थे, जहाँ पे जॉन कहता है कि कैसे तुमने मेरी फैमिली को संभाला, ये एक बहुत बड़ी बात थी। तो जॉन कहता है कि मैं कभी भी तुम्हारी जगह नहीं ले सका, तुम आखिर उस सदी के सबसे महान एस्ट्रोनॉट थे, तुम्हारी बात कौन नहीं जानता था और तुम्हारे बच्चों को तुम्हारे बारे में जानना ये भी जरूरी था। इसी के साथ में रोबोट्स अब जुपिटर टू पे आ चुके थे और वो किसी भी वक्त जुपिटर टू के अंदर एंटर करने वाले थे। दो अलग अलग चैरिट निकलती है, एक के साथ में ग्रैंड कैली और बच्चे बाहर निकल जाते हैं, दूसरी चैरिट के अंदर जॉन और मॉरिन साथ में थे। इन दोनों को इतना ज्यादा डर लग रहा था क्योंकि इन्हें पता था कि कभी भी एलियंस आके इन्हें डिस्ट्रॉय कर देंगे। जॉन और मॉरिन कहते हैं कि अगर हम जिंदा बच गए तो हम दोनों डिनर पे जाएंगे, हम दोनों एक साथ में रहेंगे और बहुत खुश रहेंगे। तभी रोबोट का एक बहुत ही जोरदार अटैक आता है जिसके कारण इनका चैरिट पूरी तरीके से पलट जाता है। जब मॉरिन को होश आता है तो वो बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड हो रखी थी और उसके आसपास में जॉन भी नहीं था। कैसे तैसे करके वो खड़ी होती है और उसे अपने पुराने दिन याद आते हैं कि कैसे वो अपने बच्चों के साथ बहुत खुश थी और चाहती थी कि एक दिन वो स्पेस में जरूर जाए। मॉरिन आखिरकार खड़ी होती है और उसके बाद में जॉन को ढूंढने लगती है जिसके सामने ही इंजन भी था। इतनी देर के अंदर यहाँ पे रोबोट्स पहुंच गए थे, लेकिन अभी भी इनके पास में प्लान्स थे। जैसे ही रोबोट पास आने लगा तभी मॉरिन ने उन रोबोट्स को पूरी तरीके से फ्रीज कर दिया। पीछे से जॉन आता है और स्टिक से बुरी तरीके से उस रोबोट को मारता है। एक रोबोट तो टूट गया लेकिन दूसरा रोबोट नहीं टूटता और वो उल्टा जॉन के ऊपर अटैक करता है और उसे दूर फेंक देता है। इन दोनों के पास अब कोई ऑप्शन नहीं था क्योंकि किसी भी वक्त ये रोबोट इन दोनों को मार सकता था। और इतनी ही देर के अंदर विल का जुपिटर यहाँ पहुंच गया था। विल ने आने से पहले ही इन लोगों को यानी कि अपनी पूरी फैमिली को एक ऑडियो भेजा था जिसपे लिखा हुआ था प्ले मी। यहाँ पर रोबोट विल को देखते ही उसके ऊपर अटैक करने के लिए आने वाला था, लेकिन विल उस साउंड को प्ले करता है जिसके कारण वो रोबोट वहीं पे रुक जाता है। दूसरी तरफ रोबोट मुड़ता है तो जॉन और मॉरिन उस ऑडियो को प्ले करते हैं। देखते ही देखते जहां जहां से भी ये रोबोट बाहर निकलने की कोशिश करते हैं वहां वहां से सारे मेंबर्स आके उसे घेर लेते हैं। ये ऑडियो इस रोबोट को कमजोर कर रहा था, लेकिन ये रोबोट बोलता है कि मालिक को मारना है, यानी कि विल रॉबिन्सन को खत्म करना है। एक ही सेकंड के अंदर विल जैसे उस ऑडियो को रोकता है तभी वो रोबोट आता है और सीधा विल के ऊपर अटैक करता है और उसे सीने के अंदर एक बार फिर से स्टेप करता है। लेकिन इस बार विल को पता था कि विल नहीं मरने वाला। पहला तो कि विल के पास में आर्टिफिशियल हार्ट था, दूसरी चीज कि रोबोट ने मरने से पहले अपना सारा सिस्टम, अपनी सारी मेमोरीज विल के हार्ट में ट्रांसफॉर्म कर दी थी। जैसे ही रोबोट विल को मारता है वैसे ही विल के रोबोट की सारी चीजें इस रोबोट में ट्रांसफॉर्म हो जाती है और ये रोबोट अच्छे रोबोट में बदल जाता है, यानी कि ये रोबोट विल के रोबोट में बदल जाता है। वो सबसे पहले नॉर्मल होता है और उसके बाद में इंजन को ऑफ करता है। तब विल कहता है कि अब मुझे समझ में आया कि आखिर रोबोट ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि रोबोट को पता था कि अगर उसके सामने सार कभी भी आएगा तो सबसे पहले उसके दिल पे वार करेगा। यानी कि अब सारी चीजें नॉर्मल हो गई थी, सब एक दूसरे से मिलते हैं, गले लगते हैं और अब इनके ऊपर एलियंस कभी अटैक नहीं करने वाले। ये सारी चीजें पैनी अपनी बुक में लिखती है और साथ ही साथ कहती है कि कई सारे रोबोट्स इसके बाद में बदल गए, कुछ रोबोट्स इस जगह को छोड़ के चले गए, यानी कि अपनी अलग दुनिया ढूंढने के लिए। बाकी कई सारे रोबोट्स हमारे साथ रहने लगे, हमारी मदद करने लगे। मॉरिन अब स्पेस के अंदर जाके वापस से रेजुलेट को बनाने लगे, क्योंकि अर्थ से अभी भी कई सारे मेंबर्स को लाना बाकी था, जिसमें रोबोट्स उनकी मदद कर रहे हैं। पैनी का रोबोट जिसका नाम सैली था वो उसे छोड़ के चली गई है। जॉन रॉबिन्सन जिसने इतनी बड़ी बड़ी वॉर लड़ी और एलियंस का सामना किया, अब वो काफी शांत हो चुका है। इसी के साथ में हम उस डिटेक्टिव को देखते हैं जो कि अब ठीक हो गया था और उसका सबसे पहला काम था स्मिथ को जेल भेजना, लेकिन इस बार स्मिथ भी पूरी तरीके से चेंज हो गई थी। वो डिटेक्टिव के पास आती है और खुद का सरेंडर नोटिस लेकर आती है, कहती है कि इस बार वो कोई गलत काम नहीं करेगी और चाहो तो उसे जेल भी भेज दो। जिसके बाद अगला सीन यही था कि स्मिथ जेल में है, उससे मिलने के लिए मॉरिन आती है और कहती है कि जेसिका हैरिस कौन है। तब यहाँ पे स्मिथ बताती है कि कैसे जेसिका हैरिस उसकी बहन है और वो यहाँ पे आने वाली थी, लेकिन उसे स्मिथ ने मार दिया था। स्मिथ कहती है कि तुम मुझे नहीं जानती, आखिर मैं कौन हूँ। तब मॉरिन कहती है मैं तुम्हें अच्छे से जानती हूँ क्योंकि हम एक साथ में बहुत टाइम से साथ रहे हैं, तुम यहाँ से जैसे ही बाहर निकलोगी तो मुझसे आके मिलना। मॉरिन अब अपनी फैमिली के साथ बहुत खुश थी। हम यहाँ पे रॉबिन्सन्स को एक साथ में डिनर टेबल पे देखते हैं, जहाँ पे तीन मेंबर और भी थे, यानी कि रोबोट, ग्रैंड कैली और डॉन वेस्ट, सब एक साथ में थे, बहुत खुश थे और एक साथ में डिनर करते हैं। जहाँ पे डिनर टेबल पे विल बताता है कि कैसे वो रोबोट के साथ में एक जगह पे जाने वाला है, यानी कि अब वो एक्सप्लोर करेगा दूसरी प्लैनेट्स को जाके, बस शर्त यह है कि उसे जल्दी आना पड़ेगा। पैनी द एंड तो लिखती है, लेकिन उसके बाद में क्वेश्चन मार्क लगा के लिख देती है चैप्टर वन दी एंड, यानी कि इसके बाद में हो सकता है कि जरूर कोई और भी नया सीजन आए। इसी के साथ हमें आखिरी सीन दिखाया जाता है जहां विल रोबोट के साथ में एक नया पूरा प्लैनेट एक्सप्लोर करता है, जहां की दुनिया बिल्कुल अलग है, पानी, पेड़, जानवर भी अलग तरीके के। और इसी के साथ गाइस ये शानदार सीरीज यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप लोगों को ये सीरीज कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। अगर अब तक भी आपने इसका सीजन वन और टू नहीं देखा है तो आप प्लीज हमारे दूसरे चैनल यानी कि Web Series Explainers को जरूर चेक करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली किसी मूवी में, तब तक के लिए टाटा।